पुरेश मिश्र जी के परिवार से सभी लोगों की और से आप सभी लोगों का मैं यहां पर सागत करता हूँ कल के प्रिधम दिवस के कारिकरम में आप सभी के उपस्तिती रही और मिश्री रूप से हमारा उटसा वर्दन होता है आज भी मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे सभी साथ की यहाँ पर जुड़ेंगे और जो different sessions में speakers यहाँ पर अपनी बात कहने वाले हैं उसको enjoy करेंगे और सुरेश मिश्य जी को याद करेंगे सुरेश मिश्य जी के परिवार के सभी सदस्य तीनों बेटियां दामाद हमारे साथ कल भी जुड़े थे और आज भी जुड़ेंगे और उनकी उपस्तिती भी हमारे लिए संबल परदान करने वाली हैं कुछ लोग प्रत्यक्ष रूप से screen पर दिखाई दे रहे थे कल और कुछ लोग नहीं दिखाई दे रहे थे बड़ी बेटी मनीशा जी पूरे दिन वहां मौजूद थे लेकिन screen पर नहीं थी श्याम दुबे जी भी सुभए ग्लाटन सत्र में मौजूद थे बाद में भी उन्होंने जोइन किया था और पूरे समय वह हमारे साथ रहे मैं सभी का हर्दिक आभार व्यक्व करता हूं आज जो राष्टिय वेबिनार में आज का जो हमारा कारिक्रम है उस कारिक्रम में एक मिनट का समय दूंगा मैं तीन तकनीकी सत्र है जो कि 11 बज़े से स्टार्ट हो रहे हैं और दो ट्रिब्यूट सेशन होंगे एक ट्रिब्यूट सेशन प्रवेसर सुरेश मिष्टी जी पर केंदरित रहेगा और दूसरा जो ट्रिब्यूट सेशन है वो हमारे जो प्रमिनेंट हिस्टोरियंस है जो मतिवर्दिश से रिलेटेड है या CIEHRF से जिनका संबंद रहा है ऐसे हिस्टोरियंस की डेव एपरेल मंत में कोरोना की वज़े से हुई गी उनको हम याद करेंगे यह हमारा सेकेंड ट्रिब्यूट सेशन होगा और उसके बाद बेले डिप्री का सेशन रखा गया है तो इस तरह से आज का यह प्रोग्राम हमें करना है और जकन परितर के सेखेंड से संचालन कोरें क्योंदन आज के प्रिटम करें रेंट में आप्र में रखा थैर इंटर्क्षन देंगे हैं so basically good morning and namashkar to one and all on this Sunday morning I am Dr. Maithu Vajir today we have madam your your voice is not clear am I audible now? you are audible but okay is it clear now now it is clear I am sorry for that technical glitch alright so today we have gathered together to celebrate a life a life of a great man and a great scholar Professor Suresh Mishra Mishra's contribution to the the academic world has been recounted by many esteemed speakers since yesterday personally Mishra sir has been like a mentor to me over the years he had encouraged many budding researchers and motivated them to write with integrity and also with courage he not only encouraged them with his words but also with his actions I had the opportunity to review one of his books on goals which he had written with Gadre sir this book was extensively referenced and highlighted the importance of many aspects of history it moved away from the colonial paradigm and showcased how micro level studies can be revised and can also be lead to the rhetoric of old school it would offer as a challenge to the older schools of thought to me he was a perennial student and often did not back down from any challenge like many present here his passing is a personal loss to me however as someone said we never truly get over a loss but we can move forward and evolve from it before I move on I would like to thank Professor Sanjay Swankar for giving me this opportunity to be able to present my thoughts before this August 40 now I take great pleasure in inviting our honourable guest of honour for this session Professor Debeendr Chaube Professor Debeendr Chaube एक चर्चित लेखग तता शिक्षविद हैं आपने राची विश्वर्द्याले से पर्थम शेरी में पर्थम स्थान से एमे करने के बाद जवाहरलाल नहरु विश्वर्द्याले से 1991 में एमप्टिल और वर्ष 1966 को डॉक्टरीट की उपाधी को प्राप्त किया है वर्तमान में आप जवाहरलाल नहरू विश्विद्याले से के भारतिय भाषा केंद्र में प्रफेसर के पद पर कारे रथ है आपने वर्ष 2000 में संस्कृती मंत्राले भारत सरकार द्वारा लेखोकों को दी जाने वाली राष्ट्रिय फेलोशिप, नाशनल फेलोशिप को प्राप्त किया है आपने विजिटिंग स्कॉलर के रूप में वर्ष 2010 में महात्मा गांधी संस्थान, मरिश्यस की यात्रा और अध्यापन कार्य 2015 में सार्क कल्चर सेंटर कोलंबो द्वारा आयोजित सम्मेलन ने एक लेख़क के रूप में काम किया है ताशकंत राज़ प्राव्यष विद्या संस्थान ताशकंत की विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में 2018 में अध्यापन किया है रशनात्मक लेखन, इतिहास, अलोचना, समकालीन सहित्य और दलिद सहित्य में आपकी गहरी दिल्चस्पी है आपके द्वारा लिखी गए एवं संपादित अनेक पुस्तके प्रकाशित हैं जिन में कहानी संग्रत कुछ समय बाद, नाटक, सूरज और इतिहास, एवं अलोचना की पुस्तकों में अध्युनिक भारत के इतिहास लेखन के कुछ सहित्यक स्तोत्र, समकालीन कहानी का अलोचना का जनतंत्र, आधुनिक सहित्यमे दलित विमर्ष, 1857 भारत का पहला मुक्ति संगर्ष अधी प्रमुख हैं। शायद हम लोग भी 10-15 मिट बातचीत करेंगे। और मैं भी कोशिज करूँगा कि 10-15 मिट की बीच अपनी बात समाब करूँ। और फिर उसके बाद हम लोग प्रफ्टर सलील मिस्र को सुनेंगे। सलील जी बहुत बड़े इतिहासकार हैं। और उनको सुनना बहुत ही सुखद हमेशा होता है। जहरे कि मैं सबसे पहले डॉक्टर संजे सवनकार जी को बढ़ाई देना चाहूंगा। कि इतिहासकार सुरेश मिस्र के बहाने एक तरह से इतने सारे इतिहासकार लेकों और पथेताओं को ने ने इकठा किया। और एक मौका प्रदान किया है कि हम लोग सुरेश मिसर पर भी बात करें और उनके बहानी इतिहास पर भी कुछ विचार करें। मुझे कल भी मैं बात मारे नहीं हुपाई लेकिन इस्पिर्च लगातार हम लोग बातचीत करते रहें। मैंने उनके निधन पर एक Facebook पर पोस्ट भी लिखी थी। और मेरा मानना है कि वो हिंदी में लिखने वाले एक महतकोन भारती इतिहास कार हैं। कि अपने जभान में इतिहास लिखना बहुत बड़ी बात होती है। अपने जवान में जाहिर रिके हमारे देश के जवान आप आपका इतिहास पहुच रहा है। और इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगा कि जब भी प्रफसर सुरेश मिस्र के कार्टम होते थे, जाहरे कि मैं बहुत बार नहीं गया, भुपाल एक बार गया, छांसी एक बार गया, ग्वालियो भी गया, तो मुझे अच्छा लगा उनके साथ बहुत सारे संदर्भू पर बात्चित करने का मौका मिला, अगोर करेंगे कि संदर्भा जी न जो विसे रखा था पूरे कॉन्फरेंस का रिमेंबरिंग एमिनेंट हिस्टोरियन प्रफसर सुरेश मिस्रा, इति हास-खास सुरेश मिस्र को याद करते हुए, और जो दूसरी पंती दी थी, ठीवरी, प् प्यास और दस्तावेजी करण, जाहर है कि इस रिक्स तक के पीछे कुछ लॉजिक होगा संजे सुवनकार जी का, और मुझे अच्छा लगा कि अगर आप बहुत बारिकी से ध्यान से देखें, तो बार बार मुझे लगता है कि सुरेश मिस्र जी बहुत बारिकी के साथ एक कर ऐसे कुछी चुजों का दस्तावी जी करण करते हैं, और यह बहुत अच्छी बात है कि कल भी हमारे जो बहुत सारे वक्ता थे, खासकर प्रोसर इसे ना रिजजी साहब थे, कुमार रतनन भी थे, संजी जी ने खुद ही उनके पूरे आप्टोबेग्राफिक को हमारे सा आपड़ोमें रखा. ऐक जो इतिहासकार का पक्छ है और दूसरा जो एक दरेंसे मनुष से का पक्छ होता है। तहु那麼 kiss बड़ी बात को एक मनुष से होना भी बहुत ज़रूरी होता है। जो आदमी जीतना अच्छा मनुष से होता हो उतना ही अच्छा लेक़त पुरम सहिगल जी ने दिवया कुमार जी ने भीतना ही अच्छा इतिहास कार भी होता है और इसाइर है चा भीतुई नियुकर से दुब सुरेतल के बारिके से याद कर रहे से थे की बात मुझे इसले लिपन के तारीफ पर रहूँगा सब्सक्राइब बाते की संजेक अनली उट्रा करनके रहने वाले और हर सेमिनार अते रहें घिरा ही तंदर प्रवसह को बटते रहें और बहत बारीकी के सात्थ अपनी बाते करते हैं बहुत दम्फिता के साथ वाहतों को रखते है इसारी चीज़े मिला करकि या हिसाए था मिस्रें इतिहासकार सूर्फ मिसर इतने तने बारीकी के साथ एक इक चीजों की भखजान करते थे जियसे का रस्पी कह रहे थी दिद का ंसानि करना उसका को बुलाना उनको वहीं सम्मान देना जो इक बड़े इतिहासकार को दिया जाता है ःब जह लहानी करते थे यह बगुट वड़ी बात है किसी भी रेक्पी के लिए और हमारे प्रोफसे सलील मेसर जी भी ऐसे ही हैं यह भी कोई फरक नहीं करते हैं कौन बड़ा इतिहास कार है, कौन सोटा इतिहास कार है कौन समाने आदमी है, कौन विस्स्ट आदमी है कि जोब ही इनके सात आता है सबके सात ही आराम से और बारिकी से बात euros करते हैं और इतला है और यह जब कल मैं इसे सारी बात सुन रहा था और जहरी कि सुरेश पूष्श है छिस बारे में हम से इतिहास पर काम करते हैं जो सेसंस के बीज जो गुटगू होती थी जाहर है कि बहुत काईट तरीके से सारे मत्तब सत्रों का संचालन करते थे बीच में किसी बाहर निकलने के बुझाइस नहीं होती थी लेकिन जो गैप होता था कैप में जो चोटी-छोटी टिपडिया करते थे आपके वक्तक बेकूल लेकर के आपके फत्रों को लेकर के बहुत मत्तब मारके की होती थी और मुझे याद है कि वालियर में जब संचे जिने कारिकम किया था मुझे समय याद नहीं आ रहा है 2010 में मैं गया था या 12 में गया लेकि उसी में हम लोंने बात करते करते कहा कि जन साहित में इतिहास पर एक बड़ा कारिकम हम लोग को करना चाहिए और सुरेश मिस्ची ने कहा कि हाँ इस पर मैं बहुत ही से सोच रहा हूं हम लोग जल्दे ही इस पर कोई बड़ा कारिकम करेंगे और यह बहुत अच्छी बा बात कर रहे थे जेनु की चर्चा जेनु सिर्फ एकी नहीं है या सिर्फ यह में और M.Phil PhD की डिगरी नहीं मिलती है बलकि यहां पर जितने पाथे क्रम हैं हर पाथे क्रम के चात्रों को प्रारम्भ से ही अपने अपने सेंटर के बाहर जा करके एक कुर्स करना पड़ता था अ बात करते हैं कि कैसे इस दवात कुद्पती हुई इस हो क्या है कैसे क्या होता है तो कहीं न कहीं जो यह सारी बाते हैं इस बात की तरफ इसारा करते है कि सुरेश मिस्र जहां रह रहे थे मत्रप्रदेश में मत्यप्रदेश बहुत की संवरिध मतलब छेत रहे इतिहास के दृष्टि से भी साहिति के दृष्टि से भी और जो रिसोर्सेस है मत्यप्रदेश के पास जो संसाधन है बहुत बड़ी संख्या में है वहाँ पर काम करने की इतनी गुंजाय से जिसके आप रिकलपना नहीं कर सकते हैं और सुरेश मिसर ने उसका उप्योग किया मतलब जितना कर सकते थे उन अपने संसाधनों का उन्हों ने उप्योग किया और बारीकी के साथ एक एक चीजों के चानविन करते रहे उसके करीब जाते रहे उनको समझने की कोशिस करते रहे और इसलिए मुझे बार बा कर रहे थे प्रैक्टिस कर रहे थे जैसे प्रैक्टिस में मुखे तर दो चीजे बहुत बड़ी होती है अब कई बार हम लोग प्रैक्टिस ठीक से नहीं करते हैं और इसलिए हम अच्छा इतिहास नहीं लिख पाते हैं इतिहास को नहीं समझ पाते हैं हम जानते हैं कि इतिहास जाते हैं, कभी आपका विशिए उसे साब से सामगरी का चैन करते हैं। यह पहला बहुत ज़रुरी काम होता है। अगर आपने सामगरी का ठीक से चैन नहीं किया तो पता चला कि आपका आप जिस इतिहास को लिखने जा रहे हैं वो इतिहास हमेसा अधूरा रहेगा और सुरेश मिस्र बहुत बारीकी के साथ सामगरी का चैन करते हैं या किसी भी इतिहासकार की पहली सर्थ होती है आप इसे जो लोभी इतिहास में काम करना चाहते हैं, बहतर सामगरी का चैन करना बहुत जरूरी है. आप सुरेश मिस्र की पूरी किताब की जब लिस्टिंग देखेंगे, जिस तरीके से वे काम करते हैं, जिस सुधारन के लिए, गढ़ा के गोड राजे का उत्थान और पतन, गोड प उन किताबों के लिस्टिंग देखेंगे तो बहुत अधिक लिस्टिंग हैं, जो गोड एक तरह से समराज या गोड राजी की बात करते हैं. या फिर जैसे अकबर के बारे मुनहन लिखा, राणी दुर्गावती पर काम किया, मध्यपरदेश के गोड राजी पर काम किया, या फिर 1867, मंडला जीले का दस्तावेज, या फिर 1867, रामगड की रानी अवंती बाई, या फिर 1867, मत्रपरदेश के रान बांकुरे, भगवाम दाजी इसमें उनके साथ सहयोगी लिखतर के रूप में थे, 1867, सहाज़ादा फिरोसा, इतिहास के पन्नों से, और फिर कंपनी राजपरूं की दो किताबे मुझे दिखाई पड़ी, 1842 के विदो, वीरापूर के हिर्दे साह, और दूसरा भारत का इतिहास, 1740 से लेकरके 1867 तक है, और फिर अंग्रेजी में फिर ट्राइबल एसेंसी प भूछ और बहुत अच्छा काम किया हूए, मध्य-पड्रेश का इतिहास लिखा और उसमें मध्य-काल और मरात्ठा काल पर फोकस किया, या बुरी पर अच्छा काम है, बुरहान पूर पर जोक्मेंटे सेंसर किया बुरहान पूर को लेकरके, इसमें लिखा भी टैटिल में अग्यात इतिहास, इमारतें और समाज, इसके बाद गतिया रियासत के दस्तावेज या पश्चिमोतर सिमान तिनीती, गटी 39 से 9047 तर या फिर गौालिया रियासत में 18 से सिंताव का महा सल्गा, ये सारी कितावों के लिस्टिंग आप देखते हैं, बहुत सारी कितावे लिखी उन्होंने, करीब 35-36 कास्तास लिखी, तो ये कितावे देखकर मुझे बार बार लग रहा था कि वो इतिहास का लगतार सतत अभ्यास कर रहे थे, और अभ्यास करना बहुत बड़ी चीज होता है, जब आप सामगरी का सैंचेन करते हैं, तो सैंचेन के बाद दूसरा बारी काम होता है इतिहास कार का, कि आप उसको एरेंज कैसे करते हैं, आपने अगर सामगरी का सैंचेन कर लिया, उसका असगस्त रखा, तो कभी भी ठीक्ठा की तिहास नहीं होगा, उन्हें सामगरियों का एरेंज करना बहुत जरूरी होता है कि कहां पर किस सामगरी का उपयोग करना है, और इसलिए कई बार मुझे लगता है, सुरेश मिस्तर के जो बहुत सारी किताबे हैं, जब उन्हें लगा कि एक किताब में सामगरी का ठीक्ठा उपयोग नहीं कर पाएं, तो इसकी का नितिता था है कि अगली किताब लिखते थे, फिर अगली किताब लिखते थे, और कई बार आप देखेंगे एक गोण कम्मिट्री पर तो लगतार किताबे लिखते रहें, मुझे बार-बार लगता है कि आकर इसके पीछे रिजन्स क्या होगा, और क्या कारण हो सकता है, इस पर मैं थोड़ी देर बात बात करूंगा दू-ती मिनट के बार, लेकिन मैं जो बात आपसे कहना चाह रहा थे, कि सुरेश में से बहुत बारिकी के साथ एक तरह से जो प्रैक्टिस का मामला है, उसमें दो चीज़े बहुत जरूरी होता है, एक तरह से एक होता है इतिहास को जानना, इतिहास के विशे क्या क्या हो सकते हैं, हर कुछ इतिहास का विशे नहीं होता है, और ठिक उसी तरह से कि हर विशे कहानी का विशे नहीं होता है, नाटक का विशे नहीं होता है, उप्यास का विशे नहीं होता है, और यह बहुत जरूरी है, हम सारे इतिहास का ध्यापक हैं या साहित्य का ध्यापक हैं आपके लिए जाना बहुत जरूरी कौन सा विसे एक तरह से बात करने के लिए होता है किस विसे पर बात हो सकती है किस विसे पर नहीं हो सकती है हर चीज बात करने का विसे यह चीज नहीं होती है सुरे समिस्टर का स से हिस्ट्री को जानने की कोशिज भी करते थे और हिस्ट्री को अंडर्स्टेंड भी करने की कोशिज करते हैं कि अंडर्स्टेंडिंग हिस्ट्री कई बार हम लग बहुत सारी किताबे पढ़ जाते हैं हमारी समझ में नहीं आती है और इसलिए समझ में नहीं आते हैं हम उसको अंडेस्टेंड नहीं करते हैं उनकी उनको समझ करना बहुत ज़रूर के इसलिए जब प्रैक्टिस की बात में देख रहा है नहीं लिए ताइट से किदैने से बाब लगता है कि दू चीजые बहुत कर लेते हैं, collections कर लेते हैं, इसके बाद आप arrange करते हैं, तीसरा काम होता है, जो भी आपने data arrange किया है, उसका बारिकी के साथ analysis करिए, और बिना analysis के कुछ नहीं होना है, कई लोग होते हैं, जो सामगरी का sanction कर लेते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते हैं, second phase में आते हैं, वो arrange भी कर उसके बाद अगर आपको analysis करते हैं, लिखने का काम करते हैं, यह बड़ा काम होता है, यह तीसरी जो प्रकरिया होती है, आपको इतिहासकार बनाना सुरू कर देती है, और आप देखेंगे कि सुरेश मिस्टर सिर्फ मत्तवा सिर्फ सामगरी का संचेन नहीं करते हैं, उनको समझते नहीं, वल्कुन को लिखने का काम भी करते हैं, इसका analysis करते हैं, उसका analysis करने के बाद हर चीजों पर focus करते हैं, ध्यान देते हैं, कहां क्या चीज़ चूट रही है, और कहा जाता है कई बार इतिहास में बहुत सारे कोने ऐसे होते हैं, अगर आपने ध्यान से नहीं दिया, तो चीज़े आपके हाँ से निकल जाएगे, अगर एक बार आपके हाँ से चीज़े निकल गई, तो जो भी आप फाइनल इतिहास लिखेंगे, जिसको कहते हैं कि इतिहास लिखन का जो चौथा और अंतिम बख्ष होता है, जो आपने analysis किया, वहां से कुछ निसकर्स भी निकलने चाहिए, अगर कुछ फाइंडिक्स आपने नहीं निकाला, जिसको हमने सुसोत में इसकर्स करते हैं, अगर वो फाइंडिक्स नहीं आई, तो फिर मान के चले कि आखिर मतलब पाठाय का जंदा क्या लेकर के जाएगी वहां से, क्या मतलब गारी किताब पढ़न जिसके पास एक दृष्टी होती है, एक पत्ति होती है, और इसलिए मैं जो तीसरी बात को फोकस करना चाह रहा था, कि जब हम आज याद करें सुरेश समिसर को, तो तीसरा जो काम करते हैं सुरेश समिसर की उन चीजों के प्रती एक खास, मैं कह रहा था है, बीना नजरिये बीना दृष्टी के आप चीजों को ये सारा काम नहीं कर सकता, आपके पास दृष्टी होगे, विजन होगा, तभी आप सामगरी का डाटा कलेक्टन भी करेंगे, डाटा का अनलाइसीज भी करेंगे, अब दिक्कत है कि सुरेश समिसर पर जितनी बाते होती है, पहली बार इसके पहले शायद हमने कल बात नहीं किया, आखिर उनके दृष्टी क्या है, मतलब किस तरह के दृष्टी है, क्या वो माक्षवादी इतिहास का रहें, किस तरह की इतिहास का रहें, सुरेश मिसरे, ये सारी किताबों जब मैं नाम ले रहा था, उसके पीशे मेरे दिनान जो जहन जो बाते काम कर रही थी, कि मैं यहीं चाने की कोसिस कर रहा था, कि आकर इन किताबों से किस तरह का दृष्टी कोण निर्मीत होता है, या सुरेश मिसरे बजाए, मतलब पूरा दृष्टी कोण बनाकर के ही इतिहास में प्रवेस करते हैं, कि इतिहास पर इतिहास में गहरी दिल्चस्पी है, जो दूसरा चीज मुझे लगा, उनकी अप्निवेस्टिक या पॉलॉनियल इंडिया में भी गहरी दिल्चस्पी है, जो कंपनी राजवला समय है, तीसरा मुझे लगा कि जो ब्रिटिस राज है, जो अठारत से संताउन के बाद का भार है उसके भी बहुत सारे घटनाओं पर इघटनाओं का बहुत बढ़ियां से करते हैं और जाहर एक इसी बहाने चोथा जो लगता है कि आद्गुनिक भारत की इतिहास लिखन में वह बहुत बारिकी के साथ अब्जार्व करते हैं आप कहसे हैं कि मुगल सल्तनत के स्थापना स सामराज के आने के बाद भारती इतिहास के मध्धकाल उत्तर मध्धकाल और अग्भुनी काल पर जो गहरा असर पड़ता है उसको बारिकी से उसको देखने की कोसिस करते हैं उनकी सारी जो किताबे या जब लिस्टिंग देखेंगे तो देखेंगे कि माराथा या मुगल य कंपनी इस सारी बाते दिखाई देती है कई बार हम लोग इस बात के चर्शा करते हैं कि बहुत सारे हमारे जो इतिहासकार होते हैं और इसमें भी गोर करेंगे आप से मैंने जो बात कही आप से इसमें भी गोन समराज या गोन राज के बहुत चर्शा करते हैं आदिवासी स मुھτε बार बार लगता है कि भारती इतिहास लीःगन की जो मुख्यधारा है और ज़ुड़ी वह हैया हितेंदर पड़िल भी जुड़े हुए हैं और संजेकुमार जी दिखाई दे रहे हैं उसे बार्वा लगता है कि इतिहासकार कर न Continue के सवाल को ले कर सुरेश्मिस्र की सब्सक्राइब करते हैं घलीतों की तरफ संधर संदरब्दय Canadian सुरेश्मिस्र की जो 4 उसके से वोल आ Ek zrobić अधिवासियिए सब मैं टीश्रा करेंगे उसको करेंगे करके मैं अपनी बात समाव तो रूंगा दो-ती मिनट के अंदर कि सुरेश मिसर की द्रिष्टी मुझे दो तरह की दिखाई पड़ते एक तो उनके द्रिष्टी राष्टवादी द्रिष्टी है इतिहासकारों के जो राष्टवादी धारा है उस द्रिष्टी से वह काम करते ह अहाल के वर्ष्टो में माक्षवाद के तरीब और नहीं जाते हैं उसको थोड़ा फ़लांगते हैं और जो सवल्टन हिस्टोरियंस हैं जो निनवर्गी इतिहासकार जो हमारे हैं जिससे रंजित भुआ हैं पार्टो चटरजी हैं गौतम बद्र हैं यह सब है हितेन जी भी करीब की द्रिश्टी है अब गौर करेंगे कि राष्टवादी इतिहासकार क्या काम करता है अब गएखेंगे कि जो मुख धारा के राष्टवादी इतिहासकार है वो दू चीज़े पर बहुत फोकस करते हैं एक तो पॉलिटिकल हिस्टी पर बहुत फोकस करते हैं और दू नहीं दोनों चीजों के इतिहास लेखन का आधार बनाएं लेकिन इसी राष्टवादी धारा में कुछ और चीजे भी है जिस पर विचार करने के जोद पड़ती है और सुरेश में से उन चीजों को पकड़ते हैं जैसे राष्ट असमीता के सवाल को लेकर के कि हमारे नसल संताओन के हैं वो केंद्री फक्ष है और इसलिए उनके पूरे इतिहास लेखन में 18 संताओन बहुत कहिए कि प्रमुक्यता के साथ दिखाई पड़ता है तीसरा मुझे लगता था कि उपनिमेसवाद और समराजवाद के चरित्र का जो देशिये संदर्ब के साथ जो टकराह कि जो राश्टवाद उसकी दर्स संकीट करते हैं वह भी दिखाई पड़ता सुरेस मिसर कहिये की मतब उनके चरीत्र को पहचान करके जो अपनिमेसीद करित्र था जो सामराजवादी चरीतर था उसकी पहचान करके करस में बहुत वारिकि से विश्न सब्शलशन करते हैं औ मुझे बार-बार लगता है कि सुरेश मिसर पर आगे हम जब्दी बात करें उनकी इन पद्दतियों को खास करके पद्दति के लबल पर मुझे बार-बार लगता है कि इतिहासी पर समासास्ति दो पद्दतिया उनकी बहुत बिज़र पद्दति है जो मेट्रोलोजी उनकी है कि समाज सास्तिरी पद्धिती का समाज का सरवे करना और समाज जो मैं ... जो भी उसको पकड़ते हैं उसको समाज के अनलाइसिस करने का समाज की इतिहास को समझने का आधार बनाते हैं। इस प्रक्रिया के आदमी दोनों धराओं पर बारिकी से काम करता है। और कहा जाता है कि जो सवल्टन हिस्टोरियान से वो बारबार जो सासित है, जो अप्रिस्ट कलास है, उस पर फोकस करने कोसिस करते हैं कि एक कौमन आदमी पर क्या फरक बड़ा। उस पूरे ऑप्नियोसिक सासन का या पूरे उस मतलब कहिए कि पूरे समराजवादी सासन का या जो भी सोसन के उत्मिडन के जो भी सोते हैं, उसका एक आम आदमी पर कैसा असर करा है। जिसके तरह रंजीत गवाद चंद्रा की मौत जैसे लेखो मी इसारा करते हैं। एक समानी इस्त्री के जरी पूरे बंगाल के इस्त्री समाज के इतिहास हमारे सामने रख लेते हैं। तो यहां पर उनके जो हीरो हैं सुरेश मिसर के वो बड़े-बड़े मतलब राजा हैं या रूलर्स अधिक हैं। यह मेरी बात मतलब हो सकता है कि मतलब इस पर आगे भी हम बातशित करेंगे। मैंने कहा कि यहीं उनकी विसेष्टा भी है यहीं उनकी सीमा भी है। तो पुना आप सबके प्रतियाभार और पुना सबके प्रतिधन्यवाद की मतलब हम लोग इतिहास का सुरेश मिसर के बहाने अब भारत के इतिहास पर कुछ हमें बातशित करने का मौपा मिलना है। पुना आपके प्रतियाभार और धन्यादाब लगलेवाद सर, आपका बहुत-बहुत धन्याद, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है, जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं, तो सुरेश मश्र जी का एक बहुत ही इंपॉर्टन्ट इंस्ट्रॉक्शन रहता था, कि आपको students को हमेशा वो contextualization of history की तरफ सोर्स करते थे, इशारा करते थे, और जहां कहीं गल्की हो जाती थी, तो वहां पर डाटते भी थे, और आपके जो आपने जो अभी speech दी आपका लेक्टर था उसमेस, I'm sure there'll be many takeaways for youngsters at least, और जुसरी बिल्कुल आपकी बात सही है, कि subolterns, इनकी जो जो उनका तिल था, it was towards suboltern studies, लेकिन जैसे आपने, लास्ट में आपने कहा थी, वह उसकी सीमा भी बन जाती है, लेकिन जब हम इतिहास का, जब हम देखते हैं कि historical, जब हम नारेटिव देखने की कोशिश करते हैं, तो अकसर यह होता है कि सबसे पहले आपको एक रूलर की आ आपको एक पहलू यह भी है कि जब जो historians, tribal history, subolterns के साथ में उनका सबसे बड़ा जो drawback, जो मेरी समझ के आता है, I'm sure that I am bound to corrections, लेकिन वो यह है कि काफी बार जब हम उनके बारे में लिखना चाहते हैं, तो there are absences of records, उनके पहलू से, उनके बिष्टिकों से देखने वाली records ह जो हमें नहीं नहीं है, तो yes, आपकी बात बिलकुल सही है, धन्यवाद सर, आपका बहुत बहुत अभार कि आपने ये बहुत ही इंपोर्टन पहलू जो है वो हमारे सामने रखे, about his writings, and about the trend that indicated that he belonged to this school of God. Now I would like to, thank you sir, and now I would like to invite our honourable chairperson, Professor Salil Mishra, basically I think we have heard him speak to, speak a little earlier and all of us were quite interested in the way he was talking and the way he was discussing things, so I believe a brief introduction is required. So Professor Mishra acquired his master's degree in modern Indian history from the Center of Historical Studies, Jawaharlal Nehru University, from where he went on to do a PhD on communal politics in UP, 1937-39, under the supervision of Professor Bipin Chandra. His publications include a monograph on a narrative of communal politics in UP, 1937-39, and also a small booklet in Hindi on Swaraj Party, which was brought out by the National Book Trust. This booklet was a part of the NVT's mission to popularize the Indian national movement among the rural audiences through a series of small booklets written in Indian languages. He has also published articles on themes related to communal politics, language questions, Hindi and Urdu, partition of India, social science teaching, and identity politics. He has been invited by the UP History Congress, Punjab History Congress, and the Andhra Pradesh History Congress as a sectional president for their sessions. He was the general president of the UP History Congress for the year 2019. He has been nominated as the president of the modern India section of the forthcoming Indian History Congress. Professor Mishra has taught history at Jamia Milia Islamia, New Delhi, from 1984 to 1987. During from 1988 to 2010, he was a faculty member at the Indira Gandhi National Open University in New Delhi. Professor Mishra was also involved in the collection of documents for the research project Towards Freedom for the year 1952, which was sponsored by ICHR. As member of the editorial team, along with Professor Bipin Chandra and Dr. Hussalakshi Menon. This volume has recently been published. He was a, in 2009, he was a visiting researcher at the Center for History of Emotions in Berlin. And currently, he is a professor at History, of History at the Ambedkar University, Delhi. May I now request, sir, to please enlighten us with your words? Professor Salih. Dr. Kyi Lanzara, thank you very much, Dr. Bohato, Mr. Bishra. She is a very good one. Thank you very much, Dr. Hussalakshi, Mr. Bipin Chandra. And please be inspired by Mr. Mohr, Mr. underbushka. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Mishra. Thank you very much. Thank you, Mr. Mishra. Thank you very much. I and Mr. Honakshi. Mr. Mohr, Mr. Mishra. Mr. Mohr, Mr. Mohr, Mr. Mohr, Mr. Mohr, Mr. K rated. लेकिन बहुती बारीकी के साथ भी, कुछ उनके इतिहास लेखन के ऐसे पहलू हमको बताए, जिन पर हमारा उस तरह से ध्यान नहीं गया था, जिसे यही कि इतिहास को एक खास तरह से समाजशास्तρ के साथ जोड के उन्होंने देखा, और इस तरह से जो हमारी mainstream इतिहास लेखन में थोड़ी बहुत silences रही हैं, थोड़ी बहुत खामोशियां रही हैं, उसको दूर करने की कोशिश की. मैं बहुत मिश्राजी से एक संबन था, बहुत नजदीक का संबन था, यह तो मैं नहीं कहूंगा, ऐसा मेरा स्वाब भागय नहीं था, लेकिन फिर भी जब जब भी उनके साथ संपर्क मिला तब तब इतिहास को लेके और मिथेडालोजी को लेके कोई नए कोई नई बात जबूर पता लगी और साथ ही साथ जिस तरह से हम लोग पले बढ़े हैं जो हमारी एक खास तरह की मिथेडालोजिकल अप ब्रिंगिंग उसमें क्या समस्या हो सकती है उसको कैसे बहतर किया जा सकता है इस पर बहुत सारी सामग्री मिलती थी मैंने जो मेरा एक इतिहास के चात्र का जो मेरा जीवन था उसके पहले कई बरसों तक 10-15 बरसों तक प्रोफेसर मिश्रा की तरफ उनके इतिहास लेखन की तरफ और उनका जो आउटपुट है उसकी तरफ बहुत ध्यान हम लोगों का नहीं गया और उसकी कुछ खास वजहें जो कि एक जो मेंस्ट्रीम ट्रेडिशन जिसके बारे में देविंद्र जी ने बताया जो उसकी तरफ भी इशारा करती है पहला तो हम सब लोगों को यह लगता था कि यह प्लाएंज कि हमारे नीगी है कि हमारे बहतर कर यह लोगेंद्र सी में रहटी हुदप कर दो लगता भी अट कता है कि हमारे उपर टॉप के जो हमारे बहयतरी बड़े बड़े का सभाशय की पॉल लेकिन वह लग्रेशन पर को वे या समाज को देखते हैं, उनकी दुनिया एक अंग्रेजी के फलक से, अंग्रेजी से आती है, वो उनकी कमजोरी भी है, वो उनकी मजबूती भी है, वो एक मजबूती तो इस माइने में है कि खास तरह का उनिवर्सलिस्ट, सार्व भॉमिक एक दर्शन मिलता है सोच समझ मिलती है लेकिन कमजोरी यह होती है कि आपकी जड़ें कमजोर पड़ जाती है एक global connectivity तो हो जाती है लेकिन जो local rootedness है जो एक बहतर social science produce करने के लिए बहुत ज़रूरी है पैर आपके कहां पर है वो कमजोर होते हैं और वो हमारी mainstream इतिहास लेखन में एक समस्या थी और हम लोग भी उसका हिस्सा थे और इसी वज़े से काफी समय तक पर प्रोफेसर मिश्रा के इतिहास लेखन की तरफ हमारा ध्यान नहीं गया दूसरी एक वज़े यह भी थी उनका अपना अलग-अलग इतिहास है और वो इतिहास जो है वो उसको राश्ट्री इतिहास के बरक्स देखने की जरूरत नहीं है लेकिन उसकी एक अपनी autonomy भी है और वो देश की इतिहास को देश पर जो हमारी समझ बनेगी देश की totality पर उसको मजबूत करता है उसको समर्द करता है enrich करता है लेकिन regions पर focus करना बहुत जरूरी है और सारे हमारे regions ऐसे हैं नहीं जिनकों की अपने अच्छे इतिहास कार मिले जिस तरह इसे की अखिल भारतिय इतिहास को पढ़िया इतिहास कार मिले सारे regions को अपने इतिहास कार उस तरह के नहीं भी मिले कुछ regions को मिले और मिश्रा जी का योगदान बहुत महत्तोपून है तो उस वजह से भी प्रोफेसर मिश्रा के इतिहास लेखन की तरफ हमारा ध्यान नहीं गिया इसलिए कि हमारा ध्यान communities, Samudai, regions, cultures, languages इन पर जादा नहीं गिया कहीं न कहीं पर जो हमारा इतिहासिक अनुभाव था उन्नीस्वी और बीस्वी सदी का उसमें हमको लग रहा था कि बहुत सारी चीजें हमारे देश को, राष्ट्रिय, समझ को, राष्ट्रिय, फलक को कहीं कमजोर न कर देए, एक अलग तरह का, एक खास तरह है का, डर था, जो कि वो भी दर भी हमारे अपने इतिहास की ही उपज था, जिस तरह कि हमारे अनुभाव थे बीस्वी सदी के, उससे हमको लगता था कि रीजन भी कहीं भाशा और धर्म की तहार, छेत्र भी एक ऐसी चीज़ नहीं जाए जो कि कहीं न कहीं पे हमारे जो पैन इंडिया है उसको कमप्रमाइज कर दे, उसको कमजो如何 नहीं गया. और तीसरे, इसलिए Cuban नहीं गया कि कहीं न कहीं पे हमको यह भी लगता था और हमारी सब की समझ थी कि एक अच्छा इतिहास लिखने के लिए बेहतर इतिहास लिखने के लिए एक कॉस्मोपॉलिटन दृष्टी पैरडाइम बहुत जरूरी है और वो पैरडाइम्स जो कॉस्मोपॉलिटन नहीं है जो रूटिड है वो पैरोकियल होंगे उनकी अपनी सीमाय तो एक खास तरह का पूर्वाग्रह भी हम लोगों में बना हुआ था जिसकी वजह से बहुत ही जटल मसलों को हम नहीं देख पाए और इस वजह से यह हुआ कि काफी समय तक जिस तरह का योगदान प्रफेसर मिश्टा करा उस पर वो समझ वो नजर हमारी नहीं पहुंच प प्रफेसर मिश्टा के इतिहास लेखन के और जो उनकी द्रिश्टी थी और जो उनका द्रिश्टी कोण और जो अप्रोच थी उसके हैं वो जो मैं अभी आप लोगों को संक्षेप में बता देना चाहूंगा पहला तुम इस चित रूप से छेत्री इतिहास बहुत ही महतु रीजन्स का अपना इतिहास लिखा जाना हर वीजन का बहुत महतु है उसको पैन इंडिया इतिहास के बरक्स करने जरूरत नहीं है पैन इंडिया जो हमारी द्रिश्टी है उसको और मजबूत करेगा उसको समृद्र करेगा उसको एंरिच करेगा अगर अलग अलग शेत्रो भी होंगे तो ये एक उन्होंने एक बहुत महत्वपूर योगदान उन्होंने ये दिया कि उन्होंने ना सिर्फ छेत्री इतिहास लेखा बलकि हमें ये भी बताया तिक छेत्री इतिहास पैन इंडिया नितिहास के बरक्स नहीं है बलकि उसको मजबूत करेगा वरना तो पैन इंडियन इतिहास को जो सबस्टेंस आएगा वो तो रीजन से ही आएगा तो इस तरह से उन्होंने रीजिनल इतिहास लेक्टिये बहुत ही एक महत्वूर काम की और एक महत्वूर जरूरत की तरफ भी हमारा ध्यान आकर शित किया दूसरा उन्होंने ये भी बताया अपने इत शक्ति से भी इतिहास लिख लेते हैं अपने व्यक्तिकत अनुभवों से भी इतिहास लिख लेते हैं या पिरे खास स्वार्थों के साथ या खास दौर के एक मोटिव के साथ में वो मोटिव मोटिव हो सकते हैं कम्यूनिटी की मोटिव हो सकते हैं पुलिटिकल मोटिव हो स इसकी तरफ इशारा किया भी इन सबसे अलग एक ऐसा इतिहास लिखना जो जिसमें डेटा तो बहुत महत्वपूर्ण है डेटा के बगयर नहीं लिख सकते डेटा इस दा किंग यह कहते हैं कि अपने सुरोतों के से बाहर जाके तो हम इतिहास नहीं लेकिन सिर्फ सुरोतों को करके लिखनेना इतिहास नहीं है उसमें से हमें क्लैसिफाइ करना होगा कैटलोग करना होगा खास निशकर्श निकालने होगे और इस निशकर्श को निकालने में हमको अकसर बूटल भी होना होता है फ्रैंक भी होना होता है हमारी अपनी हमारी अपनी कल्चर होती है हम अप ग्रूप लॉयल्टी, इंडिविज्वल लॉयल्टी और हमारे निशकर्षों के बीच में आती है, तब हम क्या करते हैं। तो ऐसे में लगता है कि काफी क्लियर था डॉक्टर मिश्रा का कि वो जो कुछ भी है, लेकिन इस तरह कि आपका डेटा से जो आपके निशकर्ष निकल रहे हैं, जो आप बड़ी बात रख रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टन है। वेकिन अग्रा जो उनका योगदान था वो निश्रतूप ये सोशल साइंस को उन्होंने एक नई भाषा देनी की कोशिश की। बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहतरी नितिहास लिखने वाले लोग हैं, लेकिन बाकी देश के काफी हिस्सों में जो है, सोशल साइंस की भाषा अभी भी अंग्रेजी ही है, जिसकी एड़ांटेज भी हैं लेकिन जिसकी अपनी सीमाएं भी हैं, और उ लिमिटेशन्स की तरफ हमारा ध्यान डॉक्टर मिश्टरा ने, प्रॉफेसर मिश्टरा ने काफी आकरिश्टा किया, तो एक सोशल साइंस को एक अपनी भाषा की जरूरत है, ये खास बात है, दूसरा अगला यही कि एकनॉमिक और पॉलिटिकल हिस्ट्री का जो एक बात है, वो सुराज अपने इस संस्था में भी राष्ट्रिय आंदोलन पर और तमाम चीजों पर सेमिनार और्गिनाइज करते थे, तो पॉलिटिकल एकनॉमिक हिस्ट्री के महत्यों को मानते हुए भी उसको डेविलप किया जाएगा, सोशल हिस्ट्री की बात उन्होंने क अलग अलग संस्कृतियों की, अलग अलग समुदायों की बात थी, लेकिन वो उसी इतिहास में से निकल रही थी, वो उस इतिहास के उसको बरक्स नहीं रख रहे थे, तो वो पॉलिटिकल एकनॉमिक वर्सिस सोशल वाली डिबेट में वो जाधा नहीं पढ़ रहे थे, ले उनकी कल्चर्स को देखना है, उनके पूर्वाग्रहों को देखना है, ये बहुती सम्रग रिच फील्ड है, इंक्वाइरी की, जो कि हमें बताने है, जो कि एक अच्छे सोशियोलोजिस्ट का काम होता है, अक्सर इतिहास लेखन में एक बहुत बड़ा चैलेंज आता है, र संतोश होता है, एक खास तरह का राडिकलिस्म प्रिडियो सहोता है, और वो रिचेक्शन करने में प्रायारिपन अक्सर शार्र्ज करने पर आधारित होता है, और जब खौरा और अच्छा दोनों कर बाइखन को एख बॉर्जेक्शन हम कर बैढते हैं, और वो जो एक राड परिकल परस्पेक्टिव को बहतर बनाने का तरीका यही है कि हम उसमें सब कुछ करतेने वाला नहीं है कुछ तो ऐसा है जिसको कि हम conserve करें, कुछ तो ऐसा है जिसको हम बचा के रखें, जिसको हम nurture करें, जिसको हम develop करें. तो अगर in bulk, omnibus, unselective नहीं करना है, तो in bulk, unselective तरीके से हमको सारा कुछ खारेज भी नहीं कर देना है. तो ये जो combination है, ये सिरफ आपके इतिहास लेखन में नहीं आता है, ये आपके वेक्वितों में भी होना चाहिए, आपकी personality में, आपकी जीवन में, आपकी culture में भी होना चाहिए. जब ये combination, radicalism के साथ साथ ये खास तरह का conservatism, जब वो आता है, फिर वो आपके historical output को, आपकी research को में भी परिलक्षित होता है, और फिर उसको मजबूख भी करता है. तो मुझे लगता है कि ये उनके वेक्टितों में भी और उनके culture में भी और उनके इतिहास लेकिन में भी खास बात थी. एक in mass bulk rejection का वो नहीं था. या दुनिया के साथ इतना disenchantment नहीं था, जो हमारे ultra left के लोगों का अकसर हो जाता है, कि फिर वो सब को दुनिया का सभी कुछ उनको बुरा लगने लगता है. तो उसमें हम बहुत कुछ अच्छा, अपनी परमपराओं से भी बहुत कुछ worth keeping, worth preserving, worth nurturing, worth developing जो होता है, उसको नहीं हम खारिज कर बैठते हैं और जनता से ही कट जाते हैं, common लोगों से ही कट जाते हैं, इसलिए कि फिर उनके साथ जोड़ाओं का कोई हमारे पास, साधन नहीं रहता है. जब हम इस दुनिया को ही हमने reject कर दिया, तो पिस दुनिया के लोगों के साथ मारा जोड़ाओं यह अगला जैसा मैं उसको शैओ जड़ा नहीं करता है। ये कोई काम आसान नहीं होता है, इसकी अपनी चुनातिया होती है, समाज शास्त्रियों को इस समाज hedge इतिहासकारों के लिए आसान होता है अतीव का अधियन करना समाज शास्त्रियों के लिए हुता है कि हमें अपना अध्यन करना है हमारे अपनी सत्राइब परकीजैन क्यों ना पसंद है हमें इस दुनिया को अपने समाज को बेहतर तरीके से समझने के लिए इस दुनिया समाज से बाहर खड़ा होना पड़ता है इसको कहते है social exile या दुनिया के लिए cosmic exile भी तो एक अच्छे समाज शास्त्री को social exile भी करना होता है लेकिन इस social exile के साथ उस दुनिया के साथ यग जुडाओ भी बनाना होता है कि दुनिया के बेंगे लेकिन हम एस दुनिया के already कैसे करेंगे इसका हिस्सा बन जाएंगे तो हमें थोड़ा सा उससे बाहर भी रहना है तो वो एक विभाजन रेखा तो तलाश कर पाना और वहां पर रहना वो किसी भी समाज शास्त्री के लिए बहुत बड़ा बड़ी एक चुनौती होती है और चूंकि प्रोफेसर मिश्रा ने अपने इतिहास लेखन को समाज शास्तर के साथ भी जोड़ा इस चुनौती को उन्होंने स्विकार किया और लगातार उस इल्यूसिव डिवाइडिंग लाइन की तलाश में रहे और वो उन्हें मिली भी जिसमें कि आप अंदर और बाहर दोनों के होते हैं आप थोड़ से हम देखते हैं तो रिस्क ही रहता है कि हम अलूफ हो जाते हैं हम इंडिफरेंट हो जाते हैं अलगाओ हो जाता है वह अलगाओ किये बगैर हमें एक मॉरल डिटैच्मेंट के साथ में लेकिन इंट्रेस्ट के साथ में तो मॉरल डिटैच्मेंट भी रहे लेकिन एक इंट तो इस तरीके से एक बहुत इतिहास लेखन का एक बहुत बहुत अच्छा उन्होंने हमारे सामने मॉडल रखा और मुझे लगता है कि लोग तो आते हैं, लोग चले जाते हैं, लेकिन ऐसे लोग जो अपने लेखन से अपने विचार, अपने लेखन काफी छोड़ते जाते है तो वो कई इत माइने में फिर हमारे साथ रहते भी हैं, उनका लेखन रहता है, उनकी पध्धतियां रहती हैं, उनके तोर तरीके रहते हैं और इस तरीके से ये चीज़ें, ये परंपरा, ये टरैक्शन, ये डायलॉग लगातार आगे बढ़ता रहता है और वही हमारे ने दो दिन के वेबिनार ने किया, इसके लिए मैं संजेजी का और बाकी और अरगनाइसर का बहुत बहुत शुकुर गुजारू, बहुत बहुत धन्यवादा Thank you so much sir, it was enlightening and basically as expected your lecture left is thinking and as Socrates says about a teacher, I cannot teach anybody anything, I can only make them think. So I think you have made us think a lot and we are really grateful for your words. Thank you very much again sir. Now I invite Professor Sanjay Kumar whom we had heard yesterday to please give us a vote of thanks. Professor Sanjay Kumar Hello, is my voice going? Yes sir. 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 Good morning everyone. So everyone, even 24, Dr. Saif Khalil, was very special and impressive. सब्सक्राइब दिविंद्र स्वावी जी और सुरेश्मिस्र में एक समानता क्या थी? और इतिहास दोनों में उनकी हती है साहित में इतिहास और इतिहास में मानवी संवेदनाय ढून लेते थी इतिहास की बहुत खासियत थी दिविंद्र चौवेश जी ने उनकी रचना स्मिशार और उनके इतिहासिक लेख की जो अंदर भूत तत्थे उसको बहुत ही बारीकी से और बहुत ही संतुरिक धंक से उभारा और उनके इतिहास लेखन की जो सीमाएं थी और उनके इतिहास लेखन का जो एक अस्पेस्टिक ट्रेट्स था दोनों को ही बहुत ही अच्छे धंसे उने उभागा और राश्तवादी थिहास लेखन बनाम खेत्रवादी तिहास लेखन जो है छेत्रिय थिहास लेखन की जो एक वहरते हुए जो ने आयान है को कि हमाई इस्ट्रस्टिक को रीच कर रहे हैं उसको एक बहुत ही अच्छे धंसे उन्होंने डिखाया कि दोनों में पोई डाइकोटमी नहीं है, बलकि दोनों में एक प्रकार का एक कन्वर्शेशन है, एक इंट्रेक्शन है, एक सम्भाद है. मैं थोड़ी सी सरप्मियों से बात को सब यह जोड़ना चाहूँगा, कि कि दॉट्टर स्रेश्मिस्ट साहिट से वी काफिक करीव हो रहे थे, उनके घेर सारे लेक साहिट से जुड़े हुए थे, और इतिहास को भी हो एक शाहिट के लवरेज में, इतिहास के पातार कामें का सब्सक्राइब मैंस रीडिंग की फीगर देना है, और उनके जो हिस्ट् को से प्रकासित हुए हैं, कि दपी की उस है इतिहास का इतिम तो उसमें साहिट भरपूर मात्पा में उपलबत है, जब भी मकान मालिक चाहे तो उसको किरायदार को हटा सकता है, उनसे पूछा गया तो क्या इसी सोच से आप क्या शले आया एक चुकिनाताथ और इतिहात में आयँ थे तो उनों ने कहा था कि नहीं, मैं जब साहिट में आता हूँ तो मकान मालिक बन जाता हूँ और जेवितिहास में जाता हूँ तो मैं एक फिर्दार बन जाता हूँ, तो दोनों ही छेतना का मुझे अनभफ होता है, यान साहित और इती हाथ के बीच का जो इंट्रेक्शन है उसके अपने आपको में लोकेट कर बाता हूँ और पॉप्सर स्वाइड में एक बात इंपोर्टेंट कही इस सोशल साइन्स का जो विमर्थ है वो दुरुभादी बस कहें या संजोग बस कहें या इसकी अच्छाईयों को कि अच्छाई नहीं है बलकि सोध और अनुसंद्धान की भाषा और विमर्थ ग्रूप में हमारी जो जो पॉप्सर थी उस भाषा को रिएक्ट किया गया और मैं एक छोड़ा सोदाहन देना क्या होगा कि सरी के वर सोशल साइंस और हमेनिक्श की बात नहीं कही जाए हिंद वर्थवाल बाबुराम सेना और थी तीनों की खिशिए इंग्लिश की गई है और ने विए चिशिस समीटी बहुत प्रियास किया कि मैं हिंदी में लिखने जा रहा हूं हिंदी का लिशह है निरुगन स्कूल अब अब मुझे अंग्रेज्जी में लिखना पर रहा है और य यानि हमारी जो अपनिवेशिक इथिहास लेखन की जो मनो गन्तियां थी कि विमर्ष, सोध और अनुसंधान की जो भाषा थी वो मूल रूप से अंग्रेजी हो गया तो इससे तो एक तो हुआ की ग्लोबल हो गया लेकिन धेर साले जो लोकल तक उते जो रिंगों तक उते उससे मेरा पाला नहीं पड़ा, इस्थानी अभासा, इस्थानी संस्कृति का जो उक सरोकार था, उससे मेरा पाला नहीं पड़ा, उसके ज्ञान समचूते रहने यानि अपनिवेशिक ज्ञान मिमानसा की जो एक प्रक्रिया थी, उसकी जो एक संस्कृति थी, उसने हमारे पीजिए बोली दीटी घिवार्व परंपरा जिसको संग्रह करने के लिए इतिहासकार को अर्खाइबर सोर्सीज और लाइबर के चोर्च को आर्व और सी छोर करेंगे उसको एक नुम्दी की स्कॉलर्ष को से विश्टाहूं की अधिजिन की कामिल करते हैं लिविग पूरी जानकारी दिलेखा गारों में उसके लिए उनको इस दाहुल सांसी चैन की तरह ना पड़ रहा था कि एक अस्वेश्टिक निचेश्टाज तरह पूरी जारी देगा और मैं अन्त में आप दुनों बक्ताओं पर धिलबा देता हूं और बहुत ही एक कि इस जारी जारी आप दूस्टाज करने के लिए अन्त में बनेशन में चैनके लिए आपके श्रमीश को भी बहुत-बहुत धनवार थाइए थाइप धान्क यू शुट थाइए थाए थाइए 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 थाइख इस अगर सब्सक्पाशन को जो लिए जाए कर दिए प्रफम तक्निकी सत्र का संचालन बहुती सुंदर अंसे किया थे और इस तक्निकी सत्र में कल जो संजय कुमार जी ने बात शुरू की थी उस बात को और आगे ले जाते हुए डेवन चोबे सर ने आज त्योरी प्रैक्टिस और डॉक्मेंटेशन को विस्तार से बहुत ही गह रही से हमारे बीच रख्या और सम्मानिय सलिल मिश्रा जी ने भी काफी बारिकी से अगले तक्री के लिए यहां पर मुझूद है और उन्हें सुनने के लिए उस सपर का संचालन करने के लिए मैं आमंत्रित करता हूँ अपार्णा शर्मा को अपार्णा शर्मा नोइडा में है मैं आमंत्रित करता हूँ कि वे अगले सत्र का संचाला है धन्यवाद सर्थ सभी विद्वज जनों को मेरा पर नाम आशा है मेरी आवाज आप तक पहुच नहीं होगी सब्सक्राइब करता हुच नहीं है इसके कारण आवाज थोड़ी को हो रही है सब्सक्राइब को तो को नहीं है कि तो अब महुत है पॉसम hearing सब्सक्राइब करण थे विद्स में अचल्च उट्ख मैं तो श्क्राइब को यहीं है लुद्स केुच गारे में सब्सक्राइब करता है के दो प्रूब। जान अब आ जाद आजे लिए लुगन आजन वी तर लिए तरे मिश्ट कि स्ट लूफ लुट खान टाहिं आजनी हुडरीजी कुछे नचाहिए सूरीष मिश्रा अज्ट तरेयर प्रूमने को तो जा मेद की खुड़िए गिस्ट ऑज़ बिएस्ट अजिए what to say but it's yes uh when I remember my very small journey with Mishra sir I met him only thrice and in that journey the type of attraction uh related to the motivational factor that he is which is actually very very essential for a teacher especially in higher education because there we deal people with a different perspective and it's not I mean he had not stopped about his after his retirement all these things he continued I mean if I say that he mentored me within three meetings so it is not I'm I'm not doing justice even in that I uh when I can say this that when I am remembering three meetings with him only and then I am that much fascinated I can uh always say that you people are blessed those who are very close to him like soren karsar and many of the people those who have been I mean constantly getting certain things from him remembering such a personality in itself I mean it gives you goosebumps because not many people they have different types of experiences and it's a very good platform to share and I give the whole credit to swankar sir and his whole team that uh he has made it possible anyways I'm not just uh taking much time of you people because uh it's just like we need to proceed with the uh formal program as well so I welcome all of you in the second technical session of today's uh seminar day in which we have uh as in chairperson professor ashod kumar singh uh as in guest of honor professor as in reporter I am having miss martina chakrabarti from kolkata sir I welcome all of you I greet all of now to proceed our guest of honor of today's session is I'm not a new face not a new one definitely I have met sir also I'm a hidden patel sir not too much but in those brief encounters that I had during the time of seminars I can say that yes he is also having a versatile personality and not that way I am not saying it because uh he will take time he will take maturity that way of like Suresh Mishra sir but yes definitely I am glad to feel and glad to say that yes there are various people and he's one of them those who are trying to follow the footsteps of sir professor Hidendra Patel is a professor of modern India at Raveen Ribarty University Kolkata he's serving department of history over there he has done his PhD from GNU he authored five books so far and many of them they must have been there in his mind and on his table as well and I'm sure uh nearly 50 research articles in Hindi English and Bengali I mean this is again a special type of talent that is rarely seen Hindi and English they are known to many people but then Bengali he's in having an expertise in that also he is uh what appeals to many people uh in majority what I feel like that uh number of research students he's guiding n number of research students also and not only stopping over here but he is uh not uh serving the history or the academics in terms of in the field of history but in the field of literature also though I mean as in uh I have not read his novels yet but his two novels they are there in the market and they are there in uh for the fiction lovers as well as I said that he is um having a versatile personality he's a product of JNU I am nothing more to say about him because uh it's just like uh the words they will fell short so I request Hidendra Patel sir uh to come and to speak up his words regarding uh Mishra sir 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 I welcome you over to you sir thank you Parno ji aapko bhoot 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 thank you Parno ji hi all our work I'm here to uh thank you Parno ji aapko komar singh अध्यक्ष के रूप में मौजूद हैं, उनकी उपस्तिती से मैं थोड़ा भैभीज भी हूँ, और हमारे जो अन्य साथी हैं, अभी अभी दो बहुत शांदार वक्तव हमने सुनें, और मैं सोच रहा था कि मुझे जोड़ने के लिए कुछ इसम मिलेगा, क्योंकि लगभग वो बात है, मैं धुराता ही अगर धहराता ही जाओंगा, क्योंकि प्रफेसर देविन चौबे और प्रफेसर सलील मिष्रा दोनों ने, इतने सुन्दर तरीके से, ना सिर्फ मिष्रा जी को याद किया, बलकि कुछ बुनियादी प्रश्न जो है, इतिहास से संबंधित, उसक वो भी प्रफेसर संजय ने कवर कर दिया, तो मेरे लिए काम थोड़ा मुश्किल हो गया, मैं सबसे पहले धन्यवाद दो, कौनगार जी का मित्र हैं, और एक अर्थ में एक यूनिक काम कर रहे हैं, और ये यूनिक काम ये है कि जो मेरी स्क्रीम के इतिहासकार जिनको कहा ज और जो ठिहासकार हैं, उनके वीच मैं सम्वाद के लिए ये जो फ्लेटफॉर्म मॉश्रा जी का था, उसको संभालने की कोशिश कर रहे हैं, उस परंपरा को आगे बढाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐनी कर रिये मिश्क 선 जी का इक बढ़ा पोरा परिवार था, मैं अकडमिक परिवार की बात करना हूं, वो परिवार इस स्वपन के साथ जुड़ा रह सकेगा, ऐसी मेरी आशा है, आकांख्षा दिए, मैं सबसे पहले, अलकि मैं दोराता जाओंगा, देवन जी की बात को और चले जी की बात को, लेकिन अपने तरीके से मैंने इसमे सोचा है, तो मुझ हो चुके है, एक ऐसा समय है जब हमें न्य प्रकार के इतिहासकार की जरूरत है, और ये न्य प्रकार का इतिहासकार जो है पुराने इतिहासकार जैसा बिलकुल नहीं रह सकता है समय की जरूरत है कि इतिहासकार का चहरा उसका चरित्र और उसकी कारेपध्धती का विस्तार हो नहीं तो वो ऐसा व्यक्ति होगा जो अतीद की ऐसी ऐसी बातें करता रहेगा जिसको समाज मानने को तयार नहीं होगा और उसको मान जाएगा कि बाहरी आजमी है जो बाहरी और जारों से हमारे अतीत को समझने की कोशिश कर रहा है इतिहासकार एक तरह से कुछले कुछ समय से कुछ समय में एलियनेटेड हुआ है और यह बहुत स्ट्रॉंग बात मैं कह रहा हूं इसके कई कारण है अभी इस इंजली चर्चा क कर रहे थे एंगेों सेक्षण चरीशन की इतिहास और सोशल साइंस की इसकी तरफ बहुत सुंदर तरिके से सलीज भिश्रा ने भी बात की तो मैं कहना चाहता हूं कि जो नए किसम का इतिहासकार होगा, वैसा इतिहासकार होगा, जिस औरStart हमारे सुरेश मिश्र जी बढ़ रहे रहे लीडेle और यह जो इस नए किस्म के इतिहास के निर्मान की जो तीन stages तो हम लोग जो इतिहासकार अब तक के रहे हैं, वो लोग तीन तरह की कहानियों को, हम लोग कहानियों को तीन हिस्से में बाट सकते हैं, एक ऐसी कहानी जो घट रही है बर्तवान में, और ऐसी कहानी जो घट गी भविश्य में उसकी एक कल्पना, इस तीन कहानियों के बीच में अब तक इतिहासकार जो है, वो क्या कर रहा था और अब क्या कर सकता है, इसी बात तो मैं अपने पूरी बात को और अपनी जी कोशिश को दोगा हुआ है Documentation is not enough यह बात हम लोग धुराते रहे हैं लेकिन इसका मर्म हम लोग नहीं समझभाते हैं Documentation is not enough का मतलब यह नहीं है कि Documentation काम-important है या Documentation के बिना इतिहास हो सकता है Documentation तो है ही लेकिन various kinds of documentation होते हैं समाज का और उस various documentation में कुछ documentation जो है इतिहासकारों के लिए सुवित्यारी होते हैं और कुछ documentation जो है या जो समाज की स्मृती होती है उसके प्रती हम थोड़े उदासीन हो जाते हैं और यह कि यह वर्तमान में दिख रहा है उसके ट्रेसेस जो हैं पास्ट में किस रूप में कहां कहां है इसकी परताल के लिए हम लोगों को खुला होना होगा हम लोग को understanding the past के प्रोजेक्ट पर चलना पड़ेगा documentation, analysis, Vernon और visualization से काम नहीं चलेगा हम लोगों को आगे बढ़ना होगा हम लोगों को कैसे ये काम करना करने की जरूरत है इस पर मैं एक दो बाते जोड़ना चाहूँगा ये जो दृष्टी होती है ये जो दृष्टी होती है ये इस दृष्टी का निर्मान कैसे होता है मैं दोरा रहा हूं सलील मिश्रा जी की बातों वो कहते हैं कि हमारे कुछ group interests भी होते हैं उनके साथ हम कैसे negotiate करते हैं हम जिस group से होते हैं बुनकर मतलब यहां कोई historical group नहीं है हम कैसे देखना होता है एक Dutch historian है जिसकी चर्चा कम होती है हमारे यहां यह कार की बहुत चर्चा होती है हम लोग analysis करने के बाद जिस निश्कर्च पर पहुंचते हैं वह हमारा अपना निश्कर्च होता है क्या यह हमको जाजने के जरुवत है हम sources की तरफ जाते हुए लगातार मैं यह कह सकता हूं और यह बात कहने के पीछे मेरे अपने तर्ग है कि दरसल इतिहासकार एक खास किस्म की दुरिष्टी लेकर खास तरह के निश्कर्शों की ओर बढ़ता है और इसी कारण से उसकी understanding जो होती है वो fellow historians के लिए तो ठीक होती है एकदम सुसंबद होती है लेकि समाज के लिए नाकाफी होती है और इसी लिए historian की तुल्णा में आजकल जो देख रहे हैं लोग बहुत सारे ऐसे historians पैदा हो गया है इनकों आप fake कहें नकली कहें लेकिन मैं कहता हूं कि वो प्रभावी होते जा रहे हैं और धीरे धीरे इतिहासकारों की दुल्णा में इस तरह के अन्य इतिहासकारों की शक्ती जो है बढ़ती जा रही है यह एक सच्चाई है जिस सच्चाई की तरफ सोचना पड़ेगा यही पर मुझे लगता है कि सुवेश बिश्रा का बहुत बहुत पूर्ण एक सहयोग हम लोग ले सकते हैं मैं देखता था उनसे मैं ज्यादा नहीं मिला पड़ना जी की तरह मेरी भी मुलाकात उनकी बस तीन बार की मुलाकात तो मैंने चार बार किया मैं एक बार जादा मिला हूं उसे बिलासपूर में एक लंदी हमारे उनकी बात्ची की हमारे मित्र ने आमंत्रन दिया था तो उसमें मैं गया था उससान पहुत उससे घनिश्टता मेरी जब से हुई मुझे रश्मी चौधरी जी ने सबसे पहले उनके बारे में दिस्तार से बताया था और कहा था कि वह बहुत बहुत अच्छे आदमी है तो इतिहासकार भी इतने अच्छे आदमी होते हैं इसको मुझे विश्वास कम होता है लेकिन जब मैं उससे मिला तो मुझे लगा कि इतिहासकारों में इतिहासकारों में ये गुण होना चाहेंगे कि जो समाज में हो रहा है जो नए लोग सोच रहें अच्छा बुरा जैसा भी सोच रहें उनके प्रती द्रिष्टि रखना अभी उस किता चल्चा हो रही है जिसको क्लासीक कहा जारा विश्रस्तरिय कहार? उस किताब के प्रकाशन में एक मिठाई की दुकान के आद्वी का कितना बड़ा योगदान है इसकी चर्चा वो बहुत करते थे इतिहासकार जो है वो अपनी किताब उनका जो सबसे बड़ा मतलब कहना चाहिए सबसे बहत्तिकून कामों में से एक काम है जो वो काम उन्होंने किस तरह से एक दुकानदार की बड़त से किया इस बात को वो मन्च से दूराते रहते थे और उनके जब कल मैं सुन रहा था वो सब्सक्राइब बता रहे थे उनके जीवन में तो मैं देख रहा था कि कितने विवित तरह के अनुभवों के बाद उनके इतिहासकार रूप की निर्मिती होती है और अंत में जाकरके जानते जानते एक प्रशन का प्रिशा करते हैं दूसरी प्रशन कर जाते जाते अथा सब्तावन पर आ गये थे और अब वह लोगर क्लास हिस्ट्री की तरफ बढ़ रहे थी पिछली बार जब मेरी मुलाकाच होई थी तो उनके इंट्रेस्ट को देख्टे मैंने बद्रियर इतिहास कैसे आता है और अपने उनका जो सम्मान किया गया था उनके परिवार उनके मित्रों की बढ़ रहा है तो ये जो अंडिस्टेंडिंग ऑफ हिस्ट्री की तरफ बढ़ते हुए मुझे लगता है कि सुरेश मिश्रा के पास बहुत सारी प्लूज और मैं यह मानूंगा कि वह एक उस तरह से जिसको कहते हैं कि में स्ट्रीन हिस्टॉरियम्स के जो टूल्स होते हैं उस तरह के ट्रेंड वैक्ती नहीं थी और उनके इतियास लेखन में की कुछ सीमाएं हो सकती है जहां तक मेठोडलोजी का सवार मैंने उनकी किताब को रिव्यू करते हैं कि कई ऐसी चीजें जिसके बा के एक चीजें के उसद्री आपते हैं सची डिश्टी से समझने दिरिश्टी से एक जगा से ज़ мощ़ें तीसी से यात्रा करें रहाएं और इसी कारण से मुझे लगता है कि वो understanding की तरफ बहने वाले जैसे अंडरस्टेंडिंग जैसे वो बात करते थे उनसे बात करना हर किसी को बहुत प्यारा लगता था मुझे याद है जब भी लोग बात करते थे तो वो लगता कभी लगता था historian बोल रहा है कभी लगता था और अदित्र रहा है को फिन अभाति थे तो यह संभिर का आदमी बोल रहा है कभी लगता था कि एक बहुत ही स्वादेटी निया लागता है कि वहां हो एक बहुत ही अच्छा मॉडल वनाता है आगे बढ़ने के पहले मैं जो मेरा मूल विशय होना चाहिए था वही मैं कह रहा हूं कि यहां पर स्मृति इतिहास का प्रशन आता है जो मैं पहले भी कह रहा था कि फैक्ट्स जो होते हैं वह फैक्ट्स बिविन रूपों में बिविन समुदायों के पास होते हैं और अगर हम यह आगरा रखेंगे कि हमारे हिस्टॉरियं के हिसाब से आएं तो फिर हम बहुत साथे द्रेस्ट ऑस नम्बार इक मैं हैं इसलिए हमारे चुनने का आधार है वह थोड़ा वाकि होना जाया हिया यह एक बात मैं जरूर कहना चाहँए और यह स्मृति है इस स्मृति को पढ़ने की और समझने की दृष्टी भी हमारी व्यापक होने चाहिए कोई अगर किसी प्रैक्टिस को वो कहते थे कि किसी इलाके में जब मैं जाता हूँ तो मैं देखता हूँ कि कौन-कौन सी चीज इस इलाके में प्रचलित है और उसके प्रचलित होने के कुछ आधार भी होते हैं स्मृति को संजित करने की का एक प्रोसेस है जिसको हमको समझना चाहिए और दूसरी बात है कि जब कोई व्यक्ति बोलता है तो उसकी एक भाशा होती है और वो जो भाशा है वो हमारे समाज विज्ञान की भाशा से धिन्य भाशा है मुझे अच्छा लगा कि सली जी ने इस बात की तरव इशारा किया कि एक क्राइसिस है हमारे यहां जो समाज विज्ञान की एक भाशा होने चाहिए थी वो भाशा लेकिन हमारी वैसी नहीं है और सिर्फ ये कहना इसमें पर्याप शायद नहीं होगा कि हम चुकि हमारा खास विचारधारा के जर्दहत हमने इन विजिनल वाशेस को अनसुना किया ना सिर्फ अनसुना किया बलकि हमने उनकी भाशा को समझने के लिए समाज विज्ञान की भाशा का निर्मान नहीं किया मैं कल सुन रहा था तो उन्हों ने जब संजे सरंकार जी ने उन लेख किया कि जब वो विशा की तलाश में थे तो रगवीर सिंग रगवीर सिंग हमारे हमारे अध्यक्ष महोदय ने बहुत सुंदर किताब लिखी है जो साहित एकाड़मी से संभावत प्रताशित हुई है आप लोग सभी लोग उस किताब को जरूर पढ़ें रगवीर सिंग जो थे वो हमारे जुदुनात सरकार के साथ उन्होंने मिलके कितना काम किया है और इत्यास मंदर क्या जोगतार है यह बात हम लोगों को बहुत पता नहीं है पता होती तो शाहिए हम लोगों उसी तरह से देखते हैं वैराल उन्होंने उनको सुझाव दिया कि इस इलाके में जिस इलाके में आप हो वहां प्राचीन काल से अठारवी शकावती तक कर समय है उसका इतिहास है यह दृष्टी है भारती इतिहासकार की दृष्टी भी है और अगर आप पीछे मतलब प्रश्चिन की तरफ जाना चाहें तो अगर जो है जहां प्रांस में एक स्कूल आफ थाठ है जहां 400-500-600 सालों का इतिहास लोग लिखते हैं और वहां पर जो रिचुल्स की हिस्ट्री है वहां पर जो ज्ञानी तरह की हिस्ट्री जो लिखने की कोशिश करते हैं वह बहुत अलग और समाज को समग्रता में देखना उसकी सुर्तियों का संचेन करना करना उसको उसके हिसाब से देखना और इस माध्यम से अतीत में प्रविष्ट होना एक जागरूख और इच्छुप वैक्ति की तरह है ना कि एक कोई ideological baggage के साथ जाना और यहीं पर मुझे लगता है हमारी सबसे बड़ी सीमा है mainstream historians की सीमा है कि वो एक ऐसी training ले करके अपने अतीत में जाने की कोशिश करते हैं जिस training से कुछ चीजों को समझा जा सकता है बहुत सारी चीज़े छूट जाते हैं इसलिए हम लोगों को जब क कोई जब मिचले तरइपके के इतिहास की तरफ ले जाता है तो अंकमफेpt वन हो जाते हैं तो अंकमफेवल हो जाते हैं लेकिन जोड इसलिए नहीं है जिन समाजों ने इतना व्यापक इतना बड़ा समाल दिखा ही नहीं है वहां के इतिहासकारों को यह समझ में नहीं आएगा इस तरह का इतिहास कैसे लिखा जा जहां इतनी सारी चीज़ हैं इस तरह से और गेनिकली लिंक्ट है इसलिए हिस्टॉरियंस की मृत्यू है और इतिहासकार का उदय होने का समय हो गया है और यह बात जब मैं कह रहा हूं तो मेरे स्ट्रेस पर ध्यान दिजिएगा कि वो जो हिस्टॉरियंस था जो एक खास तरीके से ट्रेंड था उस तरह के इतिहासकार को सुनने वाले लोग कम से और कम होते जाएंगे और अगर हम लोग नहीं चेते हैं हमारा इतिहास कोई सुनने वाला नहीं है माफ किजेगा हमारा इतिहास तभी सुना जा सकेगा जब हम अपने समाज में अपने को कल्चिरली भी लोकेट करें भाशिक स्तर पर भी लोकेट करें और देखें कि हमारे अपने लोग अपने धार्मिक सां हैं किस तरह के सम्रतिया हम कैं시는 के नायक कौन है उनके लिए कग स्क। की के लिए धाय कारन है उनके एक्स। यह किरी के लिखाइडिकों DR. 8 As a historian, हम लोग co-learner हों और एक देखे कि हमारे इतिहास लेखन की वो जो, के जो gaps है जिसकी चर्चा हो रही थी, उन जो gaps क्या है? अब उससे important बात यह है कि वो gaps क्यों आए? और यह gaps इसलिए भी आए कि हमारे देश के बौधिकों में अपने देश के सांस्कृतिक विरासत को समझ कर अपने भाशिक इतिहास की गहन, जो जो गहन इतिहास है, उसके भीतर जाकर अपने tools को ठीक से बनाया नहीं. मैं यह नहीं कहता हूँ कि windows closed होने चाहिए, प्रश्चिन के जो इतिहास कार हैं उसे हम ना सीखें, लेकिन सीख कर अपने इतिहास के शोतों की तरफ अपने तरीके से ही जाएं. और यहीं मेरी अंतिन बात होगी, मैंने पिछले दो साल उच अध्यान संस्थान शिम्ला में क जब दूसे बात ही थी तुनों में कहा था कि मैं भी थोड़े समय के लिए आना चाहूंगा शिम्ला को कि वहां प्राद उनको लगता था कि उनके मित्र भी वहां पहुंच गयते, सुबू जी, एक साल वहां रहे हमनों के साथ, तो मिश्रा जी जैसे लोगों के लिए भी व वह बहुत उर्वर है और ज्यादा खुला हुआ है और उसमें बहुत ऐसा मट्लियल है जिसमें की राजनेतिक इतिहास को लिखने की गुंजाईश पैदा होती है और इसलिए मेरा पूरा काम जो है दो साल का जो रहा उसमें यही कोशिश की कि यह देखने की कोशिश की प्रवाओं से यह कहना कि यह कमिल था, यह ऐसा हुआ, यह बढ़िया था, यह तराब था, यह ने हम लोगों ने हम लोगों को देखना चाहिए कि हम लोग कैसे समझें और क्या क्या चीज़ें चल रही थी, सही गलत जो भी हो, लक्षिम भाई के बारे में क्या सोचा जा रहा हाँ, लक्षिम भाई का इतिहास एक जगह है, लक्षिम भाई के बारे में लोग की सुर्थियां किस तरह की हैं? आदी आदी, तो मेरा कहने का मतलब यह हुआ, कि हम लोग अपने सोटों का विस्तार करें, अपनी दृष्टी का विस्तार करें, और अब तब जाकर के हम तक पहुचेगी और उनकी उनके भीतर का जो स्मृतियां है वो हमारी इतिहासिक दृष्टी के उसमें आ सके उसमें साहित्य का एक बहुत बड़ा योगदान हो सकता ऐसा मुझे अभी तो लग रहा है और मैं यह नहीं कहूंगा कि साहित्य का आदमी होते हुए मैं मुकान का म आदमी के साहित्य को इसे जादा सम्रिद है मैं ने कुछ पन्यासों पर सोचा है कि मैं काम करूं जब जब मैं इस तरह का काम करूंगा मुझे सुरेश मिश्रा यादा है कुछ भी बात होती थी मैं उनसे जब डिस्कस करता था यह तो बहुत इंट्रिस्टिंग बात है जब भी मैं याद करूंगा तो मुझे लगेगा कि हमारे घर का एक ऐसा आदमी जो हम सब की सुनता था ऐसे सुनता था जैसे हम अपनी बात को सुनते हैं ऐसे व्यक्ति के बारे मैं याद करते ही मतलब मैं भावुक हो उठाओंगा मैं भावुक होने के पहले अपनी बात को इतिहासकार बने और अपने समाज में के जुड़ने की कोशिश करें, अपनी साहित्तिक और सांस्कोथिक परमकराओं से अपने ओजार को माझें, अपनी भाषा विक्सित करें, और 5 साल के बाद ये ना कहें किślę साइन्स जो है। जाता है पुरानी बात है जो एते हैं कि कोई कहीं जाता नहीं है वो अपने जानने वालों के बीच में बट जाता है तो हम सब के भीता जो छोटा-छोटा अंश है सुरेश मिश्रा जी का उन सब को हम जोड़े रखें और अपने को संवरिद करते रहें किसी आशा के साथ मैं सब को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ और स्वर्णाजी को विशेश रूप से मुझे एक मौका जबाए बहुत-बहुत धन्यवाद साली ऑगस्टिस ग्यावरिंग की तरफ से आपकी आभारी हूँ कि आपने ऐसा इतने अच्छी बाते हमें हमें डिफ्रेंट आंगिल्स के साथ में किजाई एक शायर ने कहा है मुझे याद आगिया कि बहुत-कम लोग हैं जो मुझे पसंद आते हैं और उसमें से भी बहु समझ पाते हैं तो आपने जैसे बुला कि to read between the lines what I have quoted and what I can gather from your perspective, कि वास्तर में हम लोग इतिहास में, facts, figures, authenticity इसमें बहुत उलच गए हैं और शायर मिश्वा सायर का एक बहुत ही अलग परस्पेक्टिव उसमें रहा है जैसे आपने कहा है मैंने भी महसूस किया जब उन्हों पर एक बार गांधी पर एक स्वयाद संस्थान बे समिनार था तो मैंने सर को पूछा कि सर गे out of the track है जो मैं बोलना चाहती हूं ये बिलकुल एक विपरीच चीज है गांधी के बारे मैं ऐसी राय शायद लोगों को पुरी लगे तो उन्होंने कहा तो क्या हुआ तो क्या ह बिलकुल रिटें वर लॉगर ताइम वर लोगों को प्रोच साहिब करना जैसे अगर मैं ये कह पा रही हूं कि मैं सिर्फ तीन मात्र बार उन्से मिली हूं और मैंने उन्हे अपनी एक पुस्तक भेजी थी उसकी जो उन्होंने समीक्षा करी सर ने लिखा तो ये था कि वैसे अपड़ना मैं इतिहास कार हूं और पोईट्री वगरा में मेरा कोई इंट्रेस्ट नहीं है पर अगर कभी मैं आप लोगों सी किसी से भी सामने मिल पाई तो मैं आपको सुनाओंगी कि सर ने क्या लिखा है क्या ही कोई साहितिकार उस पर टिपनी करेगा जो उन्ह मैं अब उन्हा उक्ता ये कोई जल रख वर सिय तो मैं गले कोई सेरी आप पर ये उन्हाल को नएक्षर के बास तब एक इतिहास मों सारी जीजे जो कि चर्चा में आई ही नहिं नहीं उनको लाया जा सकता और उन्होंने यह करने वालों को भी प्रमोट किया और उन्होंने यह कहा कि अगर कोई विचार है इसका मतलब कहीं कुछ नगुछ जरूर है तो उस पर क्यों ना काम किया जाए जैसे मतलब ये बहुत सारे ऐसे experiences हैं समय की थोड़ा पावंदी है तो मैं स्वंडगार सर्ग का भी डंदे का ध्यान डखते हुए ऐसा सोच जोई हूँ कि मुझे आगे नहीं बढ़ना चाहिए मैं अब सत्र को आगे बढ़ाते हुए आप सब लोगों को थोड़ा सा ध्यान आगरशित करने चाहूंगी आज के हमारे चेर पर संट की तरह नमश्कार सर प्रफेसर डॉक्टर अशोग कुमार सिंग हमारे इस सत्र के अभ्यक्ट है चेर पर संट है he is a retired H.O.D. from the Department of History Mahasma Gandhi Kashi Vidyafeet Varanasi he is having 34 years of teaching experience or if I am not wrong I mean whatever information it had been delivered to me it counts that he has guided more than 14 PhD scholars 14 PhDs they have been already awarded so I have 10 books to his credit N number of book reviews 50 more than 50 research publications many edited books many edited works many edited papers and his contribution to the field of academics and to the field of history it is I mean I cannot speak up I mean when I saw his series which has been forwarded to me I felt mesmerized that what to speak and what not to speak but anyways I mean he presented or he represented the perspective of a historian verbally also in more than 60 national and international conferences worldwide so probably I mean for many of us it's not a new name and many of the people they must have got this chance to meet him in person also I am not that way that was lucky sir with all this brief introduction of yours and he has various awards also to his credit with this brief introduction of sir I just invite you sir to continue with your blessings and with your words to carry on the sequence of seminars or the second technical session uh Ashok sir yes sir over to you yeah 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 परश्र सलील मिष्र ने और हमारे मित्र इतेंद्रकी पटेल ने बहुती बारीक जंग से सब को बताया मेरा जो परश्र मिष्र से दसको पुराना संबन्ध है आरामभिक दसको में तो मैं उनकी पुस्तक से उनका परचेप हुआ था मेरा इमये के दोराद मैंने इस्टी अदिक खलजीज का हिंदी अनवाद पढ़ा था और अगबर पर उनका जो मोनोग्राफ था उसको मैंने पढ़ा कालंतर में हिंदी में किताब रानी दुर्गावती पर आई उसको भी मैंने पढ़ा और कालंतर से सीता मोर सिंडखनागर सोथ सांस्तान में 2006 में मेरा रूबरू परचे हुआ परचे भी बहुत खास था मैं सेमिजार में पिपर पढ़ रहा था और पॉप्सर मिर्च ने मुझसे दो तीन सवाव दागा उसमें और वह प्रस्न था जफर नामा सर्फ उद्दीन यली अजदी की जफर नामा को उनको रूपरी की मैं पूरी तरह से बताया कहां से छपा किस खंडर में और उसके सगेंड वालों में तैमूर का क्मर जब मैं मन से उतरकाया तो मिस्टर जी ने मुझसे बंधाई दी उसके ब मदभायत के जंजाती इतिहास लेखन पर सुर्वाती दनों में महराज कुमार के संपर्क में आये और उनकी निदेशन में उन्होंने शोध प्रारूप जमा किया उज्यान पिश्पी दाले में महावत पर लेकिन वह एक बड़े इतिहासकार के अरंगा डालने के वज़े से वह उसोधर प्रारूप वह सुखी नहीं दुखाया कालंतर में मंदभा में जब प्रासपर होते हैं तो वह फिर अपने ही चेतर पर रिसस करने की का कार श्रू करते हैं मैं इसे कहता हूं नियत उन्हें खीच रही थी वास्तों में जन जाती इतिहास के तरफ और फिर वह का ठीवन का परमुख हिस्सा बहुत जन जाती इतिहास पर लगाजन दे हैं और बिस्टेश का मद्भारत में गोण राजाओं दरा सासित जो चार बड़े राज्य हैं उसपर उनका सौत परमादान अस्तर का चार किताब्य आती हैं और बाद में मध भारत के गोण राजियों पर भी अलग-अलग ध्याय में वह पुस्तत लिखते हैं, काफी बड़ा अबिस्त पूंका है, और मैं कहसता हूं कि वह भारत के जंजाती थिहास लिखन के प्रमुक्तस पाच्छर है, और मत पदेश, बड़े बिशाल भूखंड में, वह सबसे बड़े थिहास दा एक सच्छी कहाने का मैं जिक्र यहां करना चाहता हूं, पिछले साल सिंदक नागर सूध सर्थान में जंजाती और उनकी परमपरा इत्यादी पर एक सूध संगोष्टी 21-23 फरोरी को आयो जी था, मैं परवांचल पिश्मिद्याला जोंपूर में जा रहा था, गाड़ी मे जी था, तभी मिश्र जी का एक फोन आया, कहो तो क्या कर रहो हूं, जामों में आपकी बारे पे ही लिखना, लेकिन साहियों की बात है कि आपका मेरे पास जल जाती से सम्मझद कोई बुस्तक नहीं है, बात आये गई, एक हप्ते बाद मेरे घर में पोश्ट में ने बढ़ जा सबंगा हूं, तो कि वा झाली से सम्मझद कुछ एक जूंद कर रहो हूं, तो कि इन्हों से से सम्मझद की बास जाती से सम्मझद को और बुस्तक बासे जाता का मेरे गभा जबुस्तक घईल से Sir, I feel there is some technical glitch on the side of Achok, sir. I feel there is some technical glitch on the side of Achok, sir. I feel there is some technical glitch on the side of Achok, sir. I feel there is some technical glitch on the side of Achok, sir. I feel there is some technical glitch on the side of Achok, sir. मैं यह नहीं जान पाया कि मिस्पिक पठक्री थी और लेकिन सायद संजय सौनकार को बताये होंगे कालन संजय सौनकार ने मुझे फोल किया उस लेक की बिमार्ड की तो मैं सोचता हूँ कि वह लेक सायद हुं वो पसंद आया होगा इस तरह बहुत से अनभूतियां ब्यक्तिक अब भी मेरे पास है और मैं सोचता हूँ कि विजिनल ही हिस्टोरियम के रूप में उनका अस्थान बहुत कुछ सुनिश्चित है यह तब कि मत अखारत का इतिहास इस्टी में डाप्टर रगवीर सिंग के शोद परबंद मालवा इंट्रांजिसन से सुरू होता है उस इतिहास लिखा करते थे तो रगवीर सिंग ने मुगलों के अधीन मालवा पर शोद परबंद लिखा और शोद परबंद के शपने के दो साल बाद ही उनका शोद परबंद हिंदी में आया और उस पर मंगल अपर साथ पातोशिक मिला कालंतर में मत परदेश के जितने भी इतिहास कार वे यूएंडे से लेकर आपका सकते हैं कि संजय स्वनकार तक सभी लोग महराज कुमार से कहीं न कहीं प्रभावित थे एक तो जो उन्होंने रिजिनल हिस्टी की शुरुवात की थी उसी कदम पर सब लोग आज तक चल ला है नमर दो महराज कुमार हिंदी साहित के भी बहुत बड़े हस्ताक्चा थे और उनका काम जब हिंदी में चपा तब से लेकर मत परदेश में लगभग हार इतिहास कार हिंदी में लिखने की कोशिस कर रहा है मिस्ट जी ने कुछ किताबें अंगरेजी में जरूर लिखी लेकिन तब काल उसका हिंदी में अनुबाद कर दिया और आगे एक गंथ और है उन्नीश्वी शताबदी में आधिवासी बिद्रो जो पूरे भारत की परिछेत को कभर करता है तो इतनी बाते चुकि इसके पहले बहुत लोगों ने कहा तो मैं इतनी बाते मिस्ट जी के बारे में कहना चाहता हूँ अध्यची संबोधन में यक्तिकत रूप से बहुत अच्छे आत्मी थे मैं हमेशा कहता हूँ बारा में वह दोहलाड बारा में वह पनारा साय तो मुझसे मिल लें इज्जापिर के तिहास डिपार्टमेंट में अपी आये पत्नी भी उनकी साथ में थी और मेरे बगल में परिशा इसकी आवाश पगे गए और बराबर वर फोन से यह पूछा करते थे आप लोग क्या कर रह हैं तुम क्या कर रहे हो तुम मैं कभी कभी करता था सर मेरे पात है मेरे बहुत सब्सक्राइब और मैंने कहां कि मुझे जीवन में बहुत कुछ रहना स्रेश मिस्ट से मिली और आई में निरंतर काम करते रहना यह बहुत बड़ी बात है उस उम्र में रिटायर्मेंट के लगभग दो दसक बात तक उन्हों जो कित्रियां की हैं अभी उनका मुल्हांकन होना स्यस है मैंने भी उनके आदिवासी इतिहास लेखन का एक मुल्हांकन उनके समझ प्रस्तुत किया था निश्यत रूप से वह मुल्हांकन भी जल्दी में किया गया होगा फविश में मिस्ट जी पर बहुत कुछ लिखा जाना सेस है मैं सोचता हूं यह मैं संजय स्वड़कार को उत्तरदायत देता हूं कम से कम उन पर सो पेज का एक मुनोग्राफ प्रकाशित करें ताकि आम लोग जो लोग अभी तक सुरेश मिस्ट को भली भात नहीं जाने हैं नाम से सुना है एक दो किताब से जाना है वह उनके व्यक्तित और प्यक्तित से परचित हो जाएं तो अधिक से अधिक लोगों को परचित के मानस पुत्र संजेश्वणकार को देता हूं मैंने फोन पे चर्चा की थी कि सुरेश मिस्ट को मत पदेश के असनात कोतर के पाठकरम में पदेश के अग्रगणी इतिहास लेखन में पढ़ाया जाना चाहिए जैसा कि महराज कुमार के दिवंगत होने के बाद मैंने 1992 में तो लोगों के बीच में कम सकम असनाथ को तर अस्तर पर यदि आप उसमें किवल उनकी पाठ पुस्तर पर स्काइब कर देते हैं तो लड़का आज काल पाठ पुस्तर पढ़ की जगह पर कोई सतही या की पढ़कर रह जाएगा लेकिन उनको उसी पाठ करम में एक चैप्टर की रूप में पढ़ा जाए तो मैं सोचता हूँ अधिक से अधिक लड़के असनाथ को तर अस्तर पर भी लड़के उनसे परचित हो सकेंगे और उनका कंट्रिगूशन जन जन तक पहुचेगा मैंने कहा कहने के लिए मुझे बहुत कुछ है लेकिन समय की मर्यादा है उस मर्यादा को ध्धान में रखते हुए मैं अपना अधच्ची भासर समाप करता हूँ और आप सभी लोगों को मैं आभार प्रगट करता हूँ इस तत्रक को ध्यान प्रबग सुनने के लिए धने बाद अशोक कुमार जी सुन रहे हैं आज जी सर्क पाध्या जी नमस्कार आपका नाव ही लिए आप भी मत प्रगट कर दिर नहीं इतिहासकारों में हैं हम तो पहली लाइन में भी नहीं खड़े अभी जी सर्क प्रगट के बाद जो दो इतिहासकार आते हैं आपका भी मालवापक काम है अच्छी तरह से आपके बहुत क्या सर्क प्रगट के साथ और हम उम्र हैं और अभी मैं सेमिनार के बाद चर्चा करूंगा कि आपने शूत प्रबंध जमां किया है उम्र प्रदेश के अगरगड़ इतिहासकार उसके बारे मैं इस सेमिनार के बाद आपसे चर्चा करूंगा चलिए सब अच्छा लगा आपको सुनकर और मद्य प्रदेश के लोगों को शियाद रखते हो एक तो महराज कुमार सिम्गी जो धरववर आपके पास है उस धरवर को आपने आगे बढ़ाया बहुत अच्छी बात लगी और एक शेत्री इतिहास के उपर जो हम लोग विरं सुरेश मिश्णा ने जो एक बात कहीं कि लोकल हिस्टी को पकड़ो अरे जब तक लोकल हिस्टी पर नहीं आओगे लोकल हिस्टी के इसमलतियां कैसे चलेगी इसके पहले जो मिश्णा जी बोले मुझे बड़ा अच्छा लगा कि सुरेश मिश्णा हर बार मुझसे भी कहते तो मैंने कई सारा इंदोर के लोगों के उपर काम कराया और अभी बहुत सारे काम चल रहा है मैं सोचना हूँ कि इस काम की कोई कमी ने पर सुरेश मिश्रा का जो एक अगरनी सुजाओ रहा उसको आगे बढ़ाने के लिए आप लोगों का सब का सायोग रहा बहुत अच्छी बात एक सब्सक्राइब दुरगटना थी मनोर सिंग रानावत का जाना और सुरेश मिश्रा का कि आपने अपनी बात कही इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अच्छा लगा आप से बात करके अच्छा अच्छा अध्यक्षिय वक्त वेह में दिया कि यसमें आपने बताया कि कैसे मिश्रा सर ने कि अधिवासियों पे कांग किया अगर मैं बात करूं तो लोकल लेवल पर जो आपने कहा कि वो इतिहास को लोकल लेवल वहां से उठा के लोकल लेवल से उठा के और तब प्रोजेक्ट करने का उनका एक सोच ती एक विजिन था यह बिल्कुल सही है सर, क्योंकि मैंने उनको एक समिनार में, जब मैं पर्स टाइम सरसमेली थी, तो मैंने सिर्फ एक उनको सुना कहते हुए कि कैसे तालागों को जीवत रखा जा सकता है। तो यह इस सोच को बहुत जादा आगे अग्रणी रख करके काम करते थे कि बहुत सारी ऐसी चीजे होती हैं जो हम उची उची इमारतों में चुटी इमारतों की यह बेसिक नीद की बेसिक चीज को भूल जाते हैं। कि कितनी वनजिला इमारत उस पर बना सकते हैं। आप बेहतरी के लिए सदा प्रयत्न रत्र रह सकते हैं। सर मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। अब मैं फॉमली सेशन को आगे बढ़ाते हुए। मनीशा शर्मा जी जो गोपाल से हैं। उनसे निवेदन करती हूँ। कि वह फॉमल वोट अफ थाइंक्स के साथ इस सत्र को आपके। मनीशा जी, over to you. मनीशा शर्मा जी आप मुझे सुन पा रहे हैं। नमस्कार। आप सभी को मेरा नमस्कार। Central India Historical Research Foundation बारा हमारे परम्ज प्रोफेसर मिश्रदी की स्मृती में जो यरश्टी बेजिनाज हुआ है। उसके तीसरे तकनी की सत्र मैं। मुझे आभर प्रदर्शन के लिए संजय जी ने बोला। और उसके साथ मिश्रा सर और उनकी इतनी संब्रज दिरासत से मुझे जोडने का अफसर दियत के लिए मैं उनकी आखारी हूँ। अब हर्दर्शन के पहले मैं एक मिनिट अपनी शब व्यक्त करना चाहूंगी। कि आदर्शन ने मधिभारत में विशेशू से सुदेश में इतिहास के शेतर में अनुसंधान असमत लेखन के लिए सुद्रण नीव रखने का काम किया। और जैसे देविन चाहूँ जी ने कहा कि उन्होंने अपनी भाशा में लिखा ये बड़ी बात है। हम सब उनकी सुद्रपी में इतना बड़ा आयजन कर रहे हैं। ये अपने आप में इस बात का प्रतीक है कि इंसान के रूप में उन्होंने एक बड़ी छाथ छोड़ी थी। और सरकी जो मेरे लिए यादे हैं वो मैं कहूंगी कि प्रणा, प्रोगसाहन और प्रशंसा से लवालब हैं। नाचाहने कितने मौकाँ पर उन्होंने सिर्दह से मेरा मार्डशन किया और मेरे जीवन मन माने जगए बनाई। उन्होंने एक बार मुझे सिंधी समाज जो हुपाल में हैं उसके पिहास पर काफी गाइड किया था और कहा था कि ये अभी अच्छूता विशय है। स्वतंता के बाद ये लोग शर्नाथी के रूप में यहां आये थे और एक शोट के लिए बहुत सारा शेत्र खुला हुआ है। किसी तरह से उसके काम नहीं हो पाया है लेकर मुझे अभी भी याद आता है कि उन्हाना कितनों सारे ऐसे शेत्र बताएं को जहां पर शोट हो सकता है। और जैसा कि सलोई मिश्रा जी ने कहा कि छेपरे इतिहास लेखन पर उन्हों ने जो काम किया वो पैन इंडिया इतिहास की लेखन को मजबूत करेगा, ये बात मैं भी कहना चाहूंगी। और इस सत्र के लिए मैं सबसे पहले आभार व्यक्त करूंगी। जो गेस्ट ऑफ आउनर हमारे प्रफेसर हितेन पटेव थी थी। उनको मैं सुन रही थी। उन्होंने सुरेश मिश्टाजी की हिस्टोरिग्राफी को लेके इतनी सुक्षिंता से और अशुक सिंग करने व्यक्तिया कि बहुत बारी की ते उन्होंने जो हम सब के सामने उनकी बातें लाई हैं। वह बहुत ही इंफॉर्मेटिव रहा बहुत जीफुल लगाऊ सेशन सुनने लाई था। इस बात के लिए उनके सेशन के लिए पूरे हमसर्सा की तरफ से आपका आभार व्यक्त करते हैं। चेर परसंट प्रफेस अशुकुमार्थीम भीकर में धन्यवास करते हैं। प्रकाशिप किया सर के दिंजातिया लिखन पर और सबसे बड़ी बात जो आगे तक जाएगी मुझे की उमीद है। कि सर ने तो सुझाओ दिया मोनोगाफ का और पाथिकरम में सर के ऊपर शामिल करने का वो शायद हम लोगों के लिए एक आगे का मिशन है जो सौनकाशन को सौपार। सर आपने इस जाईटिको नेभाया इस बेगनार को गरिमा प्रदाम की अशुक तरका में बहुत भनेबाद देती हूँ और मादेना चेटुबट की हमारे साच जोडिय ही है रिपोर्टियर की रूसमें और डॉक्टर अपरना शर्मा अमेटे इनिवर्सिती से आपने इस का इस तत्र को मद्रूसा प्रदान की ऐसा मुझे लगता है बहुत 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 थहने बाद है थैंक यू अ थैंक यू अपना मैं और मनेशा मैं आधि की सब्सक्री दिए कि मनेशा मैं आप माइक में बेड़े है इस आज के दूसरे सत्र में निशित रुपसे इतेन पटेल जी ने इस सलिल मिश्रा जी और देवें चोबी जी के दौरा जो कुछ भी यहां पर अपने उद्वोधन के दौरान विचार रखे गए थे उन पर आधारित अपनी बात कही और कुछ नए विचार हमारे सामने प्रस्तुत किये अश्व कुमार जी नटनागट शो संस्थान से बहुत गहरे से जुड़े हुए थे और एक पेनी निखा रखते हैं मदेकाली नित्यास के उपर आपने भी सुरेश मिश्री जी पर बहुत अच्छा दोधन यहां पर प्रस् अगले सप्रकार संचालन करें रश्मी स्रिवास्तुत नवाद सर चारफ की तरफ से इस वेबिनार में आप सभी का स्वागत है मैं आप सभी को नहीं से नमस्कार करती हूं और सबसे ज़्यादा धन्यवाद देती हूं डॉक्टर संजे सर को क्योंकि उन्होंने हमें इस रा संजे सर को हम मैं बहुत-बहुत साधुआ देती हूं कि उनके अथक प्रयास से हम आज उस महान विबूती को याद करें हैं मिलकर याद करें हैं निसंदे मिश्रा सर ने संजे सर के रूप में अपनी परचाई हमारे पास रख छोड़ी है कि हम उस परचाई के साथ-साथ ब जैसा कि कल मैं देख रही थी बहुत सारी बेटियां हैं उनकी और उन ही बेटियों में से एक बेटी मैं भी हूँ यकीनल सर के जाने के पाद हैं सिर्फ मैं बलकि असंखे लोग फुद को सरकाव जो बहुत करीबी मानते थे उनको बहुत जादा दुद पहुचा है इतना विशाल हर्दर था उनका परंतु बहुती सरन और सहज वेक्षती थी नेरे लिए सर एक पितल तुल्ले पर प्रदर्शक थे और बहुत समय हर मौके पर मैं उनसे सरा लिया करती थी चाहे वो वेबिनार में पेपर लिखना हो और मैं चोटी-चोटी कवे ताइम भी ल पाता है कि रश्वी तुम लिखो और मैं इसको प्रकार्शन कराने में तुमारी मदद करूंगा तो वो हम सब के बीच आज नहीं है पर उनकी अच्छाईयां हम सब के बीच हैं और उनहीं के साथ उनहीं की वजह से हम सब आज एकटा हुए है आज के इस वेबिनार के इस सत में हमाई चेयर परसन है को रावा वा झी ़ूप में है परफेसर अरुन होगे लजी को हम aller या णिया परसन के रूप में है प्रोफेसर केजी व्यासर, हमारे गेस्ट रूप में है प्रोफेसर अरोन वागेला जी एंड रिपोरटर के रूप में है डॉक्टर इश्वर जहां जो की बूपाल से हैं सबसे पहले मैं आम अत्रित करती हूं प्रोफेसर अरोन वागेला जी को जो कि आप गुजरात उनिरस्टी में एचोडी हैं तियास विभागत में आपकी लगबग 10 किताबें 25 रिस्टर्च आर्टिकल्स परकाशित हो चुके हैं गुजरात हिस्ट्री कॉंग्रेस की तरफ से आपको सम्मानिती किया जा चुका है आपकी रुची के विशे हैं ट्रैबल स्ट्रडीज आपको ट्रैबल स्ट्रडीज में बहुत जादा रुची है और इसके अतरिक इंडियन फ्रीडम इस्ट्रगल और गुजरात की मॉडन हिस्ट्री में भी आपके विशेश रुची है पुज्राद के दिफ्यभास का नामक अगबार में अजोनु इतिहास नामक देरी कॉलम आपकी लेखनी से ही शिशोबित हो रहा है। अरुन वागिला जी अब इस ब्लॉग के माध्यम से हमें आम जनता को ये सुचना दे रहे हैं कि इतिहास के बारे में बहुत कुछ बता रहे हैं। और नमस्कार मेडम मेरे आवाज आ रहे हैं। जी सर्थ ओके रिस्पेक्टेड चेहरपस्टन इस सेमिनार के सयोजक्त और हमारे मित्र डॉक्टर संजेश स्वानकार और डॉक्टर सुरेश मिषर जी को चाहने वाले हम सब। सबसे पहले को मैं डॉक्टर सुरेश मिषर जी, डॉक्टर मनोहर सिरानावाद, डॉक्टर रह्मान अली, युवा इतियास का रामकुमार अहिरवाल, और हमारी युवा साथी डॉक्टर जिब्राइल को गुजरात इनुष्टी की और से, डिपार्टमेंट विष्टी की औ सब्सक्राइल की और से, मिष्रदान जली देना चाहता हूं, डॉक्टर सुरेश मिष्रा जी, दो दिन से उनके बारे में काखी बाते, जानी-अंजानी बाते हम सब कर रहे हैं, मेरा उनकी सार्थ सबन्थ 12 से रहा है, जो की डॉक्टर सुरेश मिष्रा जी की एक अनूपम कुरूती थी, वहाँ पहली दफार उनको मिलना हुआ, और वो सिलसिला दो जार अठारा तक चलता रहा, डॉक्टर सुरेश मिष्रा एक कुसल हितिहास का रही नहीं थे, वो एक उत्तम आयोजप्त थे, और मैं तो उससे भी आगे जाके कहूंगा, डॉक्टर मिष्रा वाज हिंसेल्फ ए इंस्टूजिशन, वो एक संस्ता के समान थे, और हमने सब ने देखा है, कि सुराज संस्त में जो समिनार होते थे, वो उनकी ये पूरी जो काबिलियत थी, उसी के वज़े से सब होता था, हम सब जानते थे कि सुराज संस्तान में हर साल एक समिनार होता था, और खास तोर से फिड़म मोमेंट पे समिनार होते थे, 20-25 लोग से ज़्याजा लोगने होते थे वहाँ, और पूरे पस्सिम भारत से, पूरे नौर्थ भारत से, लोग वहाँ आने के लिए तलस्ते थे, हम देखते थे, और सुरेश मिस्रा जी ऐसे व्यक्ति थे, कि जो अपना प्रोफेशनल लाइफ और अपना पर्शनल पर आपकी पास क्वालेटी है, तो ही आपके लिए सुराज संस्तान में आपके लिए जगा है, वो डॉक्तर सुरेश मिस्राजी की पॉलिसी रही थी, और मैं खास याद है, कि जब भी सेमिनार का न्योता मिलता था, तो वो पहले को एफ्ट्रेक मंगाते थे, और एफ्ट् सुरेश मिस्राजी की जाती थी, मुझे लगता है कि सेमिनार के आयोजन के बारे में डॉक्टर सुरेश मिस्राबीन हरी थे, उनका कोई भुकाबला नहीं, मैं आज उनको बंदन करता हूँ, और चाहता हूँ कि उनके ये जो सद्गुन है, थोड़े मेरे में भी आए। पहले में हमारी गुजराती में दो काव्यपंक्ती है, उसका अर्थ स्वयम्सप्ष्ट है, कवी ने कहा है कि मारी हस्ती, मारी हस्ती, मारी पाचण एरिते विश्राए गई, जड़ मा की आंगली निकली और जगिया पूराई गई, इसका मतलब है कि मेरी आपकी सब्ती हस्त उसका अर्स्तित्तों कैसा है कि जल में डूबी उंगली की तरह है जल में इसे उंगली बाहर दिखिती है और वहां जगा नहीं देती है उंगली अपनी जगा मा छोड़ती नहीं है वह सब के लिए एक उनिफोर्मालीटी है पर सुरेश मिस्रजी के लिए मैं एक और बात कहना चाहूंगा मनुष्य जिवननों साचे साच पड़गो एछे के मनुष्य जिवननों साचे साच पड़गो एछे के व्यक्ति हाजर ना होए और यहनू नाम बोलाया करे मनुष्य जिवननों साचे साच पड़गो एछे के मनुष्य हाजर ना होए और यहनू नाम बोलाया कर मेंस यक्ति हजीर ने हो और उसका नाम सालों तक, दसकों तक, सदियों तक बुला था, लोग बोलते रहे, सुर्यस मिश्रजी, वन अब देम, कि ऐसे लोगों में डॉक्टर सुर्यस मिश्रजी को हम रख सकते हैं. जैसे कि आगे काफी स्वानकार ने मुझे सुचित किया था, उसके हिसाब से मैं डॉक्टर सुर्यस मिश्रजी की किताब 19 सदी में भारत में अधिवसी विद्रो उसके बारे में चंद बाते आपके साथ सेर करना चाहूंगा, उनकी जो किताब है, उनकुताग को खुलने कमें थोड़ा सा प्रयक्त में करूँगा, डॉक्टर सुर्यस मिश्र एक सैंसिटी परसन, और अधिवसी हम जानते हैं कि हमारा जो सामाजिक पीराबेड़ है, एक हिंदु समाज योश्ता, भारती समाज योश्ता, उसमें सबसे पिछड़ा हुआ एक तब का वो भारत का अधिवसी समाज का जो इतियास और संस्कृती उसको लिखने का दर्साने का प्रफिसर मिस्र ने इस किताब में प्रयक्त में किया है, एक किताब 2008 में उनको स्वराज संस्तान ने जो फेलोशिक दी थी, वो फेलोशिक मताबिब उन्होंने एक काम किया था, मेरा एक नीजी तोर पर मानना है कि हम इस्टी में अब्जेक्टिविटी की लाख बाते करें, पर इस्टी और इतियास का लिखन वो संसंविदन बात है, आप जो अप्रेड फेल लिखने के ऒलिए 취raph की करें, मुझे याद है कि उनको हमने 2011 और 12 में गुजरात में उनको बुलाया था संद्रामपुर नामकित जगा निश्कन सेमिनार किया था ट्राइबल स्ट्री के और डॉक्तर सुरिस मिस्रा वहां के नोट स्पिकर के तौर पे आया थे मुझे आज भी याद है कि उनका पहला सेंटेंज है कि यहां मैं एक इतियास कर के तौर पे नहीं आया हूँ मैं आदिवासियों के प्रवक्ता के रूप में आया हूँ मैं इतियास कर के रूप में नहीं आया हूँ मैं आदिवासियों के प्रवक्ता के रूप में आया हूँ और यही बात उन्होंने अपनी किताब यह 19 सदी में भारत में आदिवासि विद्रो उसमें भी प्रस्तावन वाम उन्होंने दर्ज की है उन्होंने लिखा है कि मैं आ अधिवासी इतियास को जो नदर्द अंदाज किया जाता था तो उनको ठोड़क उसकी खिलाब थे और उन्होंने लिखा है कि में ये आधिवासी इतियास लिखन को एक सुन्यता है एक सुन्यता है जिनोनेस जो है यां इंडियन फिडम मोमेंट में उसको भरने का मैं प्रयास करने जा रहा हूँ तो ये तिन जो उद्देश है और उद्देश के साथ डॉक्टर सुरेश मिस्रा की किताब लिखते है और भी उनको गॉन्ट किग्डम जो अभी अगले सत्र में एक महनुपाव ने बताया वहां भी उन्होंने एसी सोदखारिया उन्हों लिखिया था एक बात बार बार उनसकी साथ चर्चा होती थी तो एक कैथरीन गॉफ और उनकी एक चोटा सा एक आर्टिकल है पिजन अप्राइसिंग इन इंडिया उसके बारे में चर्चा होती थी वह 1974 में EPW उतनुमें पोलिटिकल विकली में यह आर्टिकल छपा था और उसमें वह एक ब्रिटिस विदूhew कहती है कि बारत में जितने भी विद्रो होए है और खास को एक किसान हो के और किसानों में भी रूटिवासी विद्र के विद्रो विद्रोव के लिए यह पाप Например होते थे तो एसी काभी जो बात buddha कि बात पीpin में उसका विस्तार है उसमें गुजरात को छोड़के मुझे मैंने उनके सामने एक नाराजगी विक्त की दे के सराई गुजरात के एक भी आदिवासी विद्रों को क्यों अपने इसमें नहीं लिया और बाकी पूरा हिंदुस्तान इसमें आप नौर्थ इस्ट से लिज़ के उडिसा, मध्यपदेश, राजस्तान, महाराष्ट्रा, आंधरपदेश के रंपा विद्रों और अन्नामान निकोबार तक के आदिवासी विद्रों किये उसके बारे में रॉक्त सुरेश मिस्तर ने बहुत अच्छी तरह से उन्होंने एक अधिवासी के इतियास में, और अभी भी सुन्य तासिप भड़ा हुआ है, पर इस किताब इसमें अपभाड है, डॉक्तर सुरिष मिस्रने, वेद, उपनिशद, महाबारत, रामायंश, मुर्पिया, और पूरा प्राचिन बारत और बद्यकालिन बारत में आधिवासीयों का क्या रोल था, वो छोटे-छोटे एक दो चेप्टर में उन्होंने रखके एक पूरा अपना बैक्ग्डराउंड बनाया है, जैसे मकान बनाने से पहले उसकी नीव डाली जाती है, इसको नीव पे उसक तरह से किया है. या कि क्यों एक सब्द नहीं हो, तो इतियास लेकरन की कोई सक्टिता या पॉसिबिलिटी रहती नहीं है. या उन्होंने पील, खासी, भूमेज, गारो, नागा, संथाल, गौन, मुंडा, ये आदिवासी ने पूरी मुमेंट की, सब्द आदिवासियों के विद्रहूर की पुरुष्ट बमी और उसकी अंदुलन की सिखे. और एक बात खास तोर से मैं आपको कहना चाहूंगा, कि उनकी पूरे जो चेप्ता से उसमें एक इनुफॉर्मालिटी मिलती है. कि अभी पहला पोर्शन एक ट्राइबर मोमिंट में ये आया गया, दूसरा ये आया गया, तूसरा ये आया गया, उसका लिदर्शिप आएगी, उसकी कार्यकरम आएगी, उसकी इन्पेक आएगी, उस सिल्षिलां बंद आपको देखने को मिलतागा. ऐसे वेर विखेर तरिके से डॉक्टर सुरेश मिस्रन नहीं रखते है, एक इनिफॉर्मालिटी में पूरी किताब आपको पढ़ने को मिलेगी. तो ये पूरे भारत की आदिवासी को बारे मुलने ने लिखा है. इसमें उत्तर पुर्वसर लेके छोटा उदेपूर, उडि वासी विद्रोव में, एक खास बात वो हमको नजर के सामने आती है, और वो है लिडर्शिप. तो लिडर्शिप में भी उन्होंने एक अंदोलन की पूरी पुरिष्ट बमी में, एक लिडर्शिप कैसे क्रेट होती है, अंदोलन के दोरान जिस तरह से लिडर्शिप डेवल अंदोलन के लिडर्शिप कैसे होती है, और उसके उद्वारन के तौर पर उन्होंने भी मान आयक जो खान देश का, जो गुजरारत, मध्यपरदेश और महराष्ट के सता हुआ इरिया है, वहां का भी मान आयक है, बहुत बढ़ा केरेक्ट है, उसमें फुल फ्लेज मुझे लगता है, डॉक्टर सुरेश मिस्टो को पढ़ने के बाद में कह सकता हुदावे के साथ, कि वहां एक पीएच लिवल के संसुद निमान आयक पे हो सकती है, इसी तरह खासी विद्रों का तिरस सीं, गंगा नारान सीं, महदेव कोली, कोली आज आदिवासी में नहीं आते है पर ब्रिटिस काल में कोली वादिवासी में थे और उनको कल्चर्ड बिल कहा जाता था, मैं सुद्रे हुए बिल, और आज वादिवासी की कहता है जरी में कमसे गुजरात में तो नहीं है वो, संधाल विद्रों के सिद्धों और कानों, पगिरितमान जी और ग्रेट बिश् मुंडा ऐसी जो आदिवासी लेता है, उनके पूरा चरित्र चित्रन लेता है, उनको इक बायोग्राफ के स्केच बढ़िया, कि उनकी लाइफ कैसे सुरू हुई और उसका एक्सपंसन कैसा हुआ, और क्लाइमेक्स पर कैसे पहुँचे, वो सब बारितिसी दोरा डॉक्टर सुरिस मिस्र है, हमको यहां देते हैं, हलाकि एक रेफरेंस बूक्ताइब की किताब है, तो डॉक्टर सुरिस मिस्र ने यह जो आदिवासी अंदलोने की पुरी पुरुष्ट भुमी है, उसको मानचित्रों के द्वारा दर्साया गया है, तो मानचित्र इंडिया का रख के पूरे भारत में कहां कहां के हुए, उसका उन्होंने इंडिकेशन दिया है, और बाद में जिसी सित्रम तर एक जम्पल रंपा है, आंदामान है या निवाड है, तो सब के मैं जो इस्टी में कापी जरूरी हो, क्योंकि हम बानते हैं कि इस्टी और जग्रों की वो मनुष् खतम करूँगा, उन्होंने बताया थे कि डॉक्टर सुरिस मिस्रा, उनके सुर्वाती इतियास लेखन में वो माक्षवात से प्रभावित से, मैं वो हो सकता है, पर मैं एक दावे से साथ के सकता हूं, उनकी एक सहर गुरहनपूर, उनकी एक किताब है, उनका जो अकबर वा बारी के से देखे, तो मुझे एक थोड़ा सा उनका एक सबल्टन एप्रोच, जो रंजित गुहा की पूरी इस्टेरियोग्राफी है, उनका जो फ्रॉट स्कूल ऑफ फ्रॉट है, उसमें डॉक्टर सुरिस मिस्रा बिरास्तिहुनों ने दिखाई देते हैं, उसकी वजाए आधिवासी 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 जहांगीर की समय में भी छिटपूट अंदोलन अदिवासियू ने किया थे तो आमकोस्त इतियासकार एक बेटिस में उसको फिस्ट कर देते हैं द्टर सुरिस मिस्रा ने उससे उपर उठके उन्होंने ए दिखाने का प्रहत्मी किया था आदिवासियू की जो गुलामी है वो सिर्फ अंगरेज़ की गुलामी नहीं थी तो बहरत में आप देखो तो अजादी जब हमको में उसको बिली में उन्टिस सो से तालेज में तब तीन लाग से ज़्यादा अंगरेज नहीं थे तो चालीस करोड लोगों ने चालीस करोड के देश पर कैसे राज किया एक समझने की ज़रूरत है अंग्रेज तीन लाग थे पर उन्होंने लेयर्स ऑफ द पावर सत्ता की स्कोर्य से तयार किये थे कि उपर अंग्रेज ते बाद राजा राजवाड जमीनदार ते जागिजदार ते और गाहों के पटवारी थे तो यह पूरा जो एक एड्मिनिस्ट्रिटी जो किराबिग था वो उपर से लेके नीचे तक आता था तो यह बात को डोक्टर सुरेश मिस्ट्रा ने इस किठाब में उन्होंने पकड़ने का प्रहत्न किया है और इस तरह से उन्होंने जो लुक्वल सहुकार थे जो जमीनदार थे जागिजदार थे गाहों का पटवारी था उससे भी आदिवासी कैसे सुसीत होते थे और यह अधिवास्य आंदुलन के निमित बने उसके कोज बने कारण बने वो डॉक्टर सुरिस मिस्रा नहीं यहां बताने का पुरा प्रहत्नी किया है समय की पाबंदी है वरना मैं ज्यादा बोलना चाह रहा हुथा अधिवास्य आधार के प्रमान के बिदा कुछ लिखना नहीं चाहिए अभी डॉक्टर इतन पटेल को मैं सुन रहा हुथा तो उन्होंने काफी एडवांस तरीके से बात महिती स्रोथ सोर्स ओप इंफलमिस्य की बात उन्होंने बताई डॉक्टर सुरिष मिस्रा ने इस किताब को लिखने के लिए अर्कावल सुर्सिस का उप्योद किया है कंटम्परी बोक्स आज कल जो जो जर आठ भी लिखते थे तब जो उनको अवेलेबल थी वो भी आवडिनरी किताब नहीं है अगे मैंने जो बताया के ट्राइबल इस्ट्री या सवल्टन जो स्टडीज है वो सिर्फ भद्रवरगी और अर्कावल सोर्सिस से मेंस्ट्रीम सोर्सिस से नहीं लिखा जाता है तो कि इसमें जो आदिवासी जो आवाज है वो आवाज आपको मिसिंग लगता है तो आदिवासी मिसिंग जो वोईस है उसको आपको पकड़ना हो तो क्या करेंगे तो आधिवासी तो उस जमाने में निरख सर्थे, वो लिखना नहीं जानते थे, वो लिखना जानते थे, उनका कुछ रैकोर्ड नहीं होता था, तो एक पुरा फोक लिटरेचर उनका होता है, उनके गाने होते है, उनके बजंस होते है, उनकी जो पिवजंतिया होती है, लिज जो प्रचली थे वा पर्टिकलर दीमा लायक और निभार जो उनका मन पसंद छित्र रहा है वहां से एक फोक सहीतिय में कैसे अधिवासी अंदुलन अधिफलेक होता है वो डॉक्टर सूरसमिस्र ने बचाने का प्रहितना किया है अन्त में मैं इतना कहूंगा कि उनकी तरी किताब है और उन्होंने यह पुरा जो संदर्व गरंत उन्होंने लिखा है उसके बाद मैं कहना चाहूंगा कि मध्यपरदेश और इस्तर भारत की जो राजियों उसमें तो आधिवासी इतियास वो काफी लिखा जाता है अभी जारिश करूंगा कि उन्होंने यह जो जो जलाई है आधिवासी इतियास लिखने की वो बुझनी नहीं चाहिए वो सतक चलती रहने चाहिए कल एक विद्वान ने काफी अच्छी बात कही थी उन्होंने लिखा कि कहा था कि डॉक्टर सुरेश बिश्रा के इतियास लिखन पर कुछ काम होना चाहिए तो उनकी इतनी सारी किताब है तो मैं खास एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि बद्देश से भी कोई भी करका है वो डॉक्टर सुरेश बिश्रा की इतियास लिखन पर वो पीजरी कर सकता है और अभी हमारे दोस्ट डॉक्टर संजी सवनकार सर आपको मैं वन्नन करता हूँ आपको कोई इंसाइट में गई या कुछ एडवांस आपको पता चल गया आपने एक साल पहले डॉक्ट कि उनकी हजरी में उन्होंने इस्तीन किदाब अपने रखके डॉक्टर सुरेश मिस्रा का पीतर और बाहिए जगत के असाइटा वो अपने खुलने का और हिंदुस्तान का दिखाने का एक स्तुत्य प्रयत्ना किया है अब बाग्टर सुरेश मिस्रा जी को जो हमारे आधरनी रहे है अभी बब दिखता हूँ तो पोपाल में हमारे लिए सुनिया हुका से हमारे लिए पोपाल मतलब डॉक्टर सुरेश मिस्रा जी होते से उनको पुनास रदान जली देता हूँ अब बाग्टर सुरेश मिस्रा जी की बुस्तत भारत में आधिवासी वित्रों का जिस तरह से यहां पर प्रस्तुत की करण किया है उससे हम सभी लाफाद मित्मे हैं निसंदे डॉक्टर हमारे सर का नाम सालों तक लिया जाता रहेगा आधिवासी वित्रों आधिवासियों पे लिखना आधिवासियों पे चल्चा करना या उनके इतिहास को समाज में लाना निसंतेल, हमारे शुरेश मिश्रा सरका प्रिये विशे रहा है, जैसा कि आपने बताया कि इंडियन फ्रीडम मुव्मेंट में आदिवासी विद्रों की जो रिक्तिता थी, वो उन्होंने दूर की और उन्होंने अनीक आदिवासी विद्रों पर काम किया है। सर ने बहुत काम किया और इस कुस्तक में उन्होंने उसको एक चैप्टल के रूप में यहाँ पर इंडिया है। कि प्रोफेसर अरून पागेला सर आपने जिस तरह से जितनी खुपसूर्टी से एक एक बात यहाँ पर उद्रित की है, इस कुस्तक की ऐसा लग रहा है, मानो हमने पूरी किताबी पढ़ दी है। या तक कि जो रिफ्रेंसेज हैं उनका भी आपने दिक्र कर दिया है, सर ने आर्काइज ले दिया, जो किताबे होती हैं उनका सहारा लिया था, तो ऐसा लग रहा है कि वो पूरी कुस्तक हमारे सामने खुल के आ गई है। तो हम सभी इध्यासकार इससे लाखानमेत हुए हैं। निसंदे, आपका ये जो कहना है कि उनके द्वारा दिखाई गई जो जोती है वो निरंतर चलती रहे, ऐसा हम सभी की कोशिश रहेगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब। इसके अलावा मैं एक बात और कहना चाहूंगी, कि कल हमने देखा कि लगभग सभी लोग, चाहे वो सर के बड़े दामाद हैं, शाम उबे जी, या फिर कोई भी हो, मैं मुझे लग रहा था सुबे से शाम तक एक ऐसा सिल्सिला बना, कि भावनाओं के जो अतिरेक हो रहा थ वो आसू के रूप में बह निकलाता, और निसंदे में भी उससे अच्छूती नहीं रही थी, सर्व का जाना मेरे लिए व्यक्तिकर तोर पे भी बहुत ही कश्प्रत रहा, 22 तारीक को जब मुझे खबर मेली, उसी दिन मुझे कोरोना का भी पता चला कि मुझे हो गया है, औ मैं बहुत रोई की, सुभावी की तरीकिस, तो मैंने कुछ पंतियां सर के लिए लिखी हैं कल का जो हमारा वेबिना हुआ और जिस तरह से लोग दुखी हुए, उसे मैंने कुछ अपनी स्वरचित पंतियां हैं, एक-एक आंसू मिले, एक-एक आंसू मिले, सहलाब बनते च चले गए, हैं अकेले वो गए, हैं अकेले हो गए, सब को अकेला कर गए, सब के मन का एक पूना बस वो खालु कर जो, उनका जाना हम सभी के लिए अपनी अच्छती है तर तो वो हर हमारे अपने suggestions के रूप में अपने बातों के रूप में अपनी किताबों के रूप में हमारे साथ हमेशा रहेंगे अब मैं बॉलाना चाहूँगी हमारे आज के च्छेया परसं प्रोफेसर के व्यास जी को जो की रेटार्ट प्रोफेसर हैं वो पासे हैं प्रोफेसर के जी व्यास संज्य सर्ड ऑव व्यास जोड़े हुए हैं जब तक सर जोड़ रहे हैं तब तक मैं कल के हमारे जो पहले वक्ता थे शाम दूबे जी सर के सबसे बड़े दामाद उनके बारे उन्होंने जो सर के बारे में लिखा सर के बारे में जो अभिवक्त किया बहुत सारी संग्याएं थी कि जैसे वो पहुत उनको युकुरिश की संग्यादी भीश्पतामे की संग्यादी गुरु और सखा कहा उन्होंने जो इक बात कहीं कि वो सूरे के समान थे उनका नाम का अर्थी सर के नाम का अर्थी सूरे था तो सूर्य के समान के निसंदे मैं मानती हो कि निसंदे हम सभी के हिर्दे के आस्मान में हम सभी के हिर्दे के आस्मान में सर सूर्य जैसा एक चमकता हुआ सितारा है सर ऐसा चमकता हुआ सितारा है इसका प्रकाश कभी भी कम नहीं होगा सार जोड़ गए हैं व्यारती आवाज आरी है जी सर आरी है सब्सक्राइब के बाड़े में कुछ कहने के पहले मैं आप से चंद चीजें शेयर करना चाहूंगा सुरेश की और मेरी मिश्चता रख बार 25 साल पुराणी है वो नेमदा कॉलेज में पढ़ाती थे और में ट्यूमेल कंस्ट्रक्शन में चार जिनों का काम देखता था हमारी रूचियां समान होने के कायनम दीरे दीरे मित्र होते गए और वो मित्रता अभी तक लगाता बनी रही स्वनकार जी को पता है कि उनका घर और मेरा घर मुश्किल से 50 कदम पर था है हमारे बीच में इतिहास को छोड़कर सारे विश्यों पर बात होती थी और अक्सर वो मेरे विश्यों और मैं उनके विश्यों में कि आपके विश्यों में ये खामी है इसमें ये जोड़ा जाना चाहिए इसका उधार्ण दूमें इतिहास में जब उनके पास में बैठ करके कभी मैं किताबें पर जाता था तो मैं उनको बोलता था कि देखिए इसमें आपने जो विवरंट दिया है, महलों का विवरंट दिया है, किले का विवरंट दिया है, जल शोतों का विवरंट दिया है, रक्षा के तौर तरीकों का विवरंट दिया है, इसे और अधिक द्यापक बना जाने की आउशकता है, कि वो किसी चीज को इग्नोर नहीं करते थे उसको सूचते थे और अगर उसमें उसकी उप्योगिता है तो उसे वो पकड़ने की कोशिस करते थे एक चोटा सा किस्ता आपके साथ में शेयर करूंगा अभी कुछ दिन पहले तक वो विदिशा जिले के उदयपूर नामकिस्थान के बारे में काम पर काम कर रहे थे वहां के के बारे में उनके साथ मैं बद्यप्रदेश के सुचना आयुक्त से विजय महुंतिवारी भी साथ स यह लोग लगातार उसको विजिट कर रहे थे सुरेश ने एक दिन मुझे कहा कि वहां पर एक बहुत पुराना एंशेंट टेंक है और वो टेंक लगबग एक हजार साल पर रहना है तो सुरेश चाहते थे कि उस टेंक का साइंटिफिक अध्यन मैं करूं और यह जानने की को करूं कि एक हजार साथ तक वो टालाव क्यों बचा हुआ है उसमें क्यों पानी रहता है क्यों उसमें सिल्ड जमा नहीं होती है इन सब चीजों की उपर इसकी पीछे कारण यह है कि सुरेश की कहने पर मैंने जबलपुर में जो बावन तालाव जिनकी चर्चा अक्सर वेज संग्राम सागर के बारे में लोग बताती हैं दुर्गावती के बारे में बताती है अधार सिंग जो उनके आप उनके काडियाले में थे उनके बारे में बताती है तो सुरेश का यह कहना था कि क्यों ना तुम इसको पहली अध्यन करके देखो तो मैंने जबलपुर के जो ब सुनूं किया, तो मुझे लगए कि हमके इनका जो विज्जान है वो आधिनिर की विज्जान से अलग है। दोनों विज्ञान अगले, भारती विज्ञान अलग है और जो पास्चायद विज्ञान हम आज के इंजिलिंग कॉलिजेज में या आईएटी में पढ़ती है वो अलग है इस पे मेरा एक छोड़ा सा प्रेजेंटेशन जहुरूपर में किसी कारण बस हुआ उसमें इंटेक क मनु बठनागर आए हुए थे मनु बठनागर ने उस लेक्शर को सुनने के बाद में ड़क्टर केकर शर्मा के प्रोव मुझे कहलवाया कि क्या मैं इसमें जो वनों की वाटर विज्डम है इस पर एक मोनोग्राफ लिख सकता हूं यह मोनोग्राफ मैंने लिखा और इंटे जो आजाना चाहिए और अभी भी जब हम किसी राजवण्ष के बारे में उसकी उप्रब्दियों के बारे में जो जड़ाइएं रढ़ी उसका साशनकाल कैसा था इन सब के साथ साथ में जो फर्स्ट आर्विट में आने वाली चीजें हैं जल पानी के सोथ हैं वास्तू का क है इसके इंजिनिंग पक्ष के ऊपर भी हमको काम करना चाहिए और बताना चाहिए तो सुरेश की जो सब्सेस्ता थी वो बिशेस्ता है शैद स्वानकार जी को भी नहीं मालूम होगा सुरेश ने 1953 में मैट्रिक पास किया था और वो विग्यान के विज्यार्टी थी और उन को विज्यान के सारे विशियों में डिस्टिंशन मिलाता यह अलग बात है कि वो साइंस की पढ़ाई या इन की पढ़ाई नहीं कर पाए या वो प्रसाचनिक सेवा में नहीं गए लेकिन इतना मैं विश्वात से कह सकता हूं भी अगर उने साइंस पहा होता तो बहुत अच अगर नहीं प्रसाचनिक सेवा में जाने का नहीं लिया होता है को बहुत अच्छे प्रसाचनिक बनती क्योंकि जो सबसे बड़ी खूबी सुरेश्टी थी वो यह थी कि उसके लिए असंभो नाम का कोई शब्द नहीं था आप उसे कोई भी विशे पकड़ा दीजेगा वो इस पर उसके चुटी सी किताब है जो में ने यह जब मैंने उसको पुछा कि पुर्द पर तुमने करते हैं तो उसके जो सवस्थ है ऐसल दुबे वो वो तीएफोंचे उनके साथ बैठ करके इसने जम्री के बारे में सामेघ्जरी कि खोशिस की कानहा नेशनल पार्क में वो साइंटिस्ट के रूप में काम किये हुए हैं और राजीव गांधी का वहां दौरा हुआ था तो राजीव गांधी के साथ में मद्यूदेश आशन का कोई हदिकारी कि सास खड़े होने की हिम्मत नी जुटा पा रहा था उस समय सुरेश ने उनके साथ में और शीला ने उनके साथ में तीन दिन बुजा रहे थे उसकी उपर बहुत बढ़िया अर्टिकल था जो धर्मयुग में चापा था तो सुरेश की जो सबसे बड़ी बात थी जो सबसे ब परख्षिना हो जिसमें समन्वे नहीं मिल गए तब तक सुरेश ने चैन नहीं लिया दस्तावेजी प्रमान किसी भी भाशा में हो उसका वो ट्रांसलेशन कर लेते थे इस पर पूरा समय लगाते थे तो ऐसे वेक्षी के समान में आप सब आज आज के खटे हुए हैं तो मै मैं सोचता हूं कि हमें कुछ संदेश लेकर की दी जाना चाहिए तो मुझे जो संदेश उनके साथ रहने के कारण मिला जो चैलीस साल कर मेरा सुरेश के साथ में मितुता का समंग रहा हुए मैं प्रोफेसर अपनी नौकरी की सुरुवात में जलू था लेकिन मैंने मौकमा बदल दिया था, मैं सचाई वराग में काम करता ह्था, फिर भादने गामेर व्कास वराँ में काम करता है, मेरा फील बिल्कुल बदल गिया था, लेकिन स्वेश्स के साथ रहकर के मुझे ये समझ में आया कि आप सब कुछ पासकते हैं, सltक्राइस sürंके था जो आपको लोग नहीं जानेंगे, लोग आपको सम्मान नहीं करेंगे. मैं सुचता हूँ कि इस तरह के काईकम संजय जी ने जो आयजित किये हैं, इससे एक मेसेज ये भी निकल कर जाना चाहिए, कि हमें सरेस की उन प्लेक्टीज को अपने जीवन में उतारने के कोशिशिश करनी चाहिए, कि हम अमारे लिए कुछ भी असंभाव नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि ये साइंस का या ये रिंग का मामला है, सब कुछ बहुत सरल है, बहुत सहे सिखा जा सकता है, समझा जा सकता है. मैं संज्र जी का बहुत आवारी हूं, कि उनोंने मुझे आवसर दिया है, कि मैं आपते साथ में कुछ विचार श्रेर कर सकूं। बहुत-бहुत धन्यवाद, थैंक युवे. प्रिश्रा सर के बहु आयमी वेक्षित की और इशारा किया जिसकी चर्चाहां कल से कर रहे हैं कि वो सर्फ इतिहास कार भी नहीं थे बहुत बड़े परयापर अबिश्च पी थे उन्हें हरतरे की जानकारी थी वो बासुई बजाते थे कविता भी समझ चाते थे तो उनके इस पहु आयमी फ्यक्षित का हम अगर एक भी उन ले सकें तो यह हमारे लिए बहुत ही खर्श की बाता होगी आप निसंदेर मिश्रा सर्थ से बहुत नसीकी से चुड़े रहे और आप उनके माम पहलों को बहुत करीबी से जानते हैं और आपने हमारे समक्ष उनके इसके लिए हम सबी बहुत बहुत आभारी है सर्थ आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर्थ किसी का माइक खुला हुआ सर्थ संजर सर्थ ने अपने हाथ में एक मशाल ले रखी थी जिससे उन्होंने ना हमें सिर्फ इतिहास शोद दृष्टी हमारी दौशन की बलकि अन्हेरे रास्तों में उन्होंने हमारा हाथ की चौँए हमें आगे बढ़ाया और मुझे उमीद है कि हम सभी उनके दिखाय हुए रास्ते पर चलेंगे सरका व्यक्तिक अन्हें गुणों से भरबूर था यदि उनका एक भी गुण हम अपने जीवन में इतार सकें तो हमारा जीवन साहर हो जाए अथा साकर साहर दे था मोतियों से वो भरा था एक भी मोती जो हम बुनते उनके जैसा कुछ तो बनते कि इन्हीं भावनाओं के साथ मैं आज बुलाना चाहूंगी हमारी अगरणी हमारी सीरियर डॉप्टर अनुरादा माकर जी को जो कि आज के स्टेशन में धन्यवाद प्रस्ताव देंगी धन्यवाद देंगी डॉप्टर अनुरादा माकर अलभर सिक सब को नमस्कार आज मुझे इस सेशन में वोट ऑफ थैंक्स के लिए चुना गया है अज सुबह से बहुत अच्छा सुनने को मिला और सुरेश मिश्र जी के बहुत सारे आस्पेक्ट्स लेखन के आस्पेक्ट्स के बारे में भी जानने को मिला मैं इस सेशन में आरून वागेला जी ने और के जी व्याज जी ने जो आज अभी अपने अभी भाशन में कहा वो बहुत कुछ चीजे मुझे लगता है कि बिल्कुल सही जैसा कि आरून जी ने कहा कि सुराज संस्तान में आने से पहले हमारा प्री वैल्वेशन होता था कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम लोग अपना अप्स्ट्रेक्ट दिये बिना वहां चले गए और उस अप्स्ट्रेक्ट को सर ने जब तब नहीं देखा और उसको फाइनल नहीं करा हम आगे नहीं बढ़ा और शायद यही कारण था कि इतना बढ़िया प्रेजेंटेशन हमारे को वहां देखने को मलते थे कि हम सभी यह जाने के लिए हमेशा उट्सुख रहते हैं अभी भी सर अप्रिल में में एक सेशन करने जा रहे थे जो इंशिंट इंडिया के था अगर आपके एंशिंट इंडिया का हूँ जो प्रेजेंटेशन देना चाहता हो तो उनके नम मेरे क को आप अवर्ट करें तो उनके थीक है सर मैं बिल्कुल करूंगी पर मैं आपसे एक रिक्वेस करूंगी कि मैं भी आना चाहूंगी तो उन्हों ने का कि नहीं देखो यह एंशिंट इंडिया का है मॉडर्ण का नहीं इसलिए तुम्हे बुलाओंगा नहीं बुलाओंगा आपको मैं एजा ओडियंस वहां पर शामिल होना चाहती हूं मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए बस मुझे परमीशन चाहिए कि मैं वहां एंटर कर सको हूँ और मैं सुन सकते हैं कि उनकी वेबिनार या सेमिनार कितनी उच पोटी की हुआ करती थी जो अब हम मिस कर रहे है पर उन्हों ने मेरे जल और समाज पर जब मैं कुछ कार्रे कर रही थी और मैंने अपना एक आर्टिकल डॉक्टर जिब्राईल के साथ में शेयर करा है तब मुझे पानी पर काम करने के लिए मैं सर से कुछ डिस्कुशन कर रही थी तो सर ने मुझे आपका रेफरेंस दिया था और तब आपकी बुक्स उन्होंने मेरे को सारी भेजी उन्होंने का अनुरादा पहले हर आस्पेक्ट को पढ़ो और लिखना शुग कर और मैंने माइनर रिसर्स प्रोजेक्ट भी जल पे ही करा जो अलवर्ग में वाटर मैनेजमेंट था उस पर मैंने अपना कारे प्रस्तुत किया है तो मेरे लिए आपकी वो किताबें बहुत जादा यूसकुल रही और उनसे पढ़ करके मैंने बहुत कुछ यहां पे खोज ने काला त के कारणों से में अच्छी प्रभावत और अपने कारणे को अच्छा बना है हम सुरेश मिश्र जी की बात करें तो ही वाज वर्सिटाइल परस्नालेट उन्होंने अपने लेखन को एति हास से ही नहीं जोड़ा वरन समाज के उन सभी पक्षों से जोड़ा जो एक समाज को स सब्सक्राइब करने के लिए हमें इतिहास का एक समकर अध्यान करना हो और वो उनके लेखन में हम बिल्कुल इस पश्ट देखते हैं आज उनकी लेखन को एक नए इंटर्प्रेटेशन के साथ में देविंदर जी ने, सलिल जी ने, हितेंदर जी ने प्रस्क्रिप्टिया और उन्होंने यह बताया कि उनका गहन अध्यान, दलत, आदिवासी और इस्त्री चरित्र अध्यान पर ही केंद्रित रहा पर मैं यहां पर एक चीज और जोड़ना चाहूंगी, कि उन्होंने अपने लेखन में परिवार के इतिहास को भी जोड़ा, उन्होंने गाओं के इतिहास को भी जोड़ा, उनका लेखन सिरफ चंद विशों से या चंद पक्षों से ही सेमेत नहीं रहा और उन्होंने इस चीज पर जोड़ दिया कि इतिहास को अब आगे पढ़ना चाहिए, हमारे को इतिहास अब लेखन में परिवार और गाओं के इतिहास वहीं से ही प्रारम होता है, वे जब भी एतिहासिक भ्रमन पर या कहीं भी हम लोगों के साथ में गुनने के लिए भी तो मैंने देखा वे अवलोकन किया करते हैं, जैसे कि हम धूमने जाते हैं तो अन्वादर में, यार अलवेज गेटिंग लेग, ओके सर, ठीक है, मैं अपने आपको यहीं के विराम देती हूँ, तो सर ने अपने इतिहास लेखन को जिस तरह से विशद बनाया, विराट बन इतिहास के सभी पक्षों से अपने को जोडते हुए, इतिहास लेखन के काड़े को आगे बढ़ाना चाहिए, एक अच्छे वेक्ति, एक अच्छे इतिहास कार और उनकी इस्मृतियों को आगे बढ़ाना ही, अब हमारा धेव होना चाहिए, और उसी को लेकर हम आगे प्रकाशित करता है और हम सब वो छोटे-चोटे तारे हैं जो उस महाल सूर के तेज से हमेशा प्रकाशित होते रहेंगे इनी शब्तों के साथ मैं डॉक्टर प्रोफिसर संजर सर को फिर से मंद्रित रहती हूं कि आप मज़ सम्हाले सर थन्यवाद आप सभी लोगों का बहुत बहुत आभाव दिनों ने इस तकनी की सप्र को सुसजित किया और चूंकि हम अपने निर्धारित समय से काफी लेट हो रहे हैं और इस समय हमारे साथ लगवग सतर साथ ही जुड़े हुए हैं चुकि लगवग सभी जुड़े हुए हैं तो मैं आप सभी लोगों से करवद अन्रोज भी करना चाहते हूं कि जो हमारा अगला सेशन है जो हम तीन बजे स्टार्ट करने वाले थे उसको हम पंद्रा मिनट पहले शुरू करना चाहते हैं और आप लोगों से अन्रोज करना पेंटालिस पर शुरू होने वाला जो सेशन है उसके लिए दो चालिस तक आप सभी हमारे साथ जोड़ जाएं ताकि क्योंकि जो अगला सेशन है वो ट्रिवीट सेशन है सेकेंड ट्रिवीट सेशन है सुरेश मिशेजी के उपर और हमारी पूरी कोशिश यह रहेगी कि उस सेशन को काईली हम और करें क्योंकि उसके बाद भी काफी टाइट शेडियूल है हमारा फर्ट ट्रिवीट सेशन रहेगा और उसके बाद वेले डिफ्टी सेशन भी रहेगा तो हमें समय सीवा में अपने कारिकरम संपादित करना है आप सभी लोगों से मैं विनम्र पोगा झाओ कर लाम झाल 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 सवी को प्रनाम सर कुंधन सर अभिसर का पुना आगे विनिका एड़ी मेठा हूँ झाल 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 व्यास अंकल नमशकार व्यास अंकल नमशकार अमित आप बोल रहा हूं आपकी आवाज हमें जुनाई नहीं दे रही हैं आप श्याद म्यूट है आप श्याद म्यूट है इड़ो याद म्यूट है उत्याद्ष साब्चड़ाँ से ऑ उत्याद White Cool झाल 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 आप सभी साथियों का अविवादन करते हुए जैसा कि पूर में मैंने सभी से अंदोद किया था कि अगला से अगला सेशन तीन बज़े से चार बज़े के बीच में होना कार्ट सेकंड ट्रिब्यूट सेशन वो काफी टाइट है और उसमें कई लोग मिश्र जी के प्रती शिर्दा सुमन वाचिक शिर्दा सुमन अप्रिद करने वाले हैं उनके व्यक्तित्तों के विभिन आ तो अभी हमारे सेशन में अध्यक्ष की आसंदी डॉक्टर केके चत्रवेदी जी संभालेंगे वह अभिशाय जुड़ नहीं पाएं हैं गेस्ट अपनर के रूप में विजय बहादूर्द सिंग जी विरेंदर मिश्रा जी जो की प्रफेसर सुरेश मिश्र जी के सबसे छो प्रफेसर जी यह तीनों हमारे विश्रेश रतिती हैं और इस सत्र का संचालन पीकानेर से डक्टर मैगना शर्मा जी के द्वारा किया जाना है मैं बिल्कुल समय को बचाते हुए सीधे सीधे डक्टर मैगना शर्मा जी से अन्रोद करना चाहूंगा कि वे सत्र को प्रारम करें और चूंकि अध्यक्ष महोदे बीच में कभी भी जोड़ सकते हैं तो जी बहुत बहुत आबार हारतिक अभी मंदन आप सभी विद्वत जनों का हम सुबह से साथ हैं तो मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा भूमी का बनाने की विश्य पर आवशक्ता नहीं है और नहीं मैं आवशक्ता समझती हूँ चुकि अतितियों के नाम भी प्रोफ़सर जोड़े हूँ है तो सर सबसे पहले आप ही से मेरा भी नम्र निवेदन रहेगा कि अपने बात कहकर सुरेश मिश्य जी की पती सच्छे अर्थों में शुद्धांजली अद्वित्तर है डॉक्टर प्रद्यम नुखट मंसौर से जी स्वागतन अभी नंबर शुदे डॉक् मिश्य साहब अधरनिया डॉक्टर मेकना जी संचालन कर रही हैं बहुत स्वागत है आपका और हमारे सुत्रधार भारती इतियाच अनुसंदान और रिसेच से जुड़े अधरनिया डॉक्टर संजै सुनकार जी जो इसके समस्थ कारिकर्मों के सुत्रधार हैं आप सबको बंदन करता हूं प्रणाम करता हैं और डॉक्टर सुरेश मिश्य के समस्थ में अपने जीवन से जुड़े वे कुछ प्रेरत पसंग जो मुझे प्रवावित किया है उन्हें मैं इन शब्दों में अपनी नए आंजरी अर्पित करता हैं सभी विदत जनों को साधर प्रणाम भारती इतिहास के प्रकर्तम दिवे नक्षत्र पुजवर प्रोफेसर सुरेश जी मिश्य साब के वहु आया मी व्यक्तित्व क्रसित्व और उनके इतिहास विश्यक विशिट आउधान पर केंद्रित दो दिवसिय पावन स्मस्य यग् प्रोफेसर सुरेश जी मिश्य के पावन स्मस्यों को वंदन करता हूँ बहु आयामी वेक्तित स्के में वो बाद में नपनागर सोच सत्थान के आयोजनू में उनका पावन सानित्री मिलता रहा है पत्राचार वो खोन पर चर्चाएं होती रही एक इतिहासकार के रूप में एक परियावन विज्ञानी के रूप में वने जीवन सौरक्षक के रूप में उनके आउदान को यद उस्ट नहरा कर उच्छ अधियन के लिए परिशितियों के साथ समनवाई कर या यह कहें कि परिशितियों को अपने अनकूल बनाकर कुशल अधियता एक दख्ष व्यक्सित विजब प्राध्यापक होकर के शोध किक्षेतर में होतरे तब समाजिक पारिवारिक आर्थिक जी ने हार मान ली लेकिन पुरभी सर मिश्र जी उन विरले महनतम व्यक्सित में सामिल हुए हैं जो ध्रू तारिक के तरफ प्रसिष्टित रहे और इस यहाँ जगत को अपने अमूरली व्यक्सित वख शोध साधना वक्रसित के माधियम से दिखदर्शन से राते रहे हैं दु नोसा काँच काट किसी दिन तूट जाए एक समझोता हुआ था और वो शुनी से चूट जाए पांग क्या चड़ते पहाडी इन इरादों ने चड़ी है अब तो पस यही है कर लिया स्विकार समयने कर लिया स्विकार समयने अब तो पस यही है तर सुरेज जी मिश्र अनव कि मुर्धन ने पुरा धेता झाल ज्सांजेस नंकार जी ने उनका झीवन की डॉकूमेंटरी बताय कि छानित का न फूल कि हिसे साल ने उनके ट्रव हैं यू कर डाले उनके मन पर डाले और उहीं साज्विज्यान अनेक शेत्रों में वह इतिया जगर में इतना मान वा सम्वान और विशित पहचान हासल की है प्रजेक्ट टाईकर योजना के अधियन में उन्हें प्रकर्ति के बहुत नजदिक ला दिया प्रकर्ति के सहचर ही नहीं एक उदार समय के अनुशासन को समझने वाले जिग्यासू सोधकरता से ज़्यादा एक प्रबंधन शम्ता से परिपून नवोनमेशी अधियता के रूप में उन्होंने कारी किया और काना नेशनल पार्क में सेवा देते हुए इंदराजी और राजियुजी के परिवार के साथ तता देश विदेश के महत्पून व्यक्तियों के साथ उनका संपर्थ हुआ राजियुजी की ब्रह्मन यात्रा व्यवस्था का प्रबंदन इन्होंने किया था और प्रबंदन सहयोगी के रूप में उन्होंने अपने दाइसु का भुखु भी निर्भा किया था हम समझ सकते हैं कि फॉरेस्ट के लाइफ में किस तरह से मेनेज़ करना होता है काफी दु अमंजस सुष्पष्टता निर्भिक्ता और शेष्ट योजनाकार के रूप में आत्रचिंतन बलक्ष प्राप्ची तक प्रत्रेशील रहना जीवन वप्रकरती प्रेमी होना सुन्दरियों और प्रकरती प्रेमी होना स्तानी लोगों से संपर्का लाव होना समाज मित्रों शिष्टों शात्रों सहकर्वियों के बीच सर रड़े प्रेमी काम करना यह सब सेष्ट प्रबंदकी गुन के आप आगार थे यह सारे सेष्ट प्रबंदकी गुन जिक मेने जिल कैपिसिटी होती है उन्होंने उनी दोनों में मंडला में रहते हुए परजित किये थे और व बंदक के रूप में उपरे यही वजह है कि खंडवा कालेज में रहते हुए महाविज्याले की हित में शात्रों की हित में कारिकरते हुए पुराश्टी सोद संगोस्टियों के सबलतम आयोजनों के लिए प्रोफिशन मिश्री जिकोर जादा तर इतियास के संच्चों तक याद करते हैं उन्होंने हर एक के मन मस्तिस पर अमिट शाप छोड़ी है कि शोर्दा के शहर के रूप में खंडवा को याद किया जाता है जब भी कोई इतियासकार में पहुंचते सर के कारिकर्म में सर वहां के आसपास की शेत्रों की बड़नगर हो बुर्हानपुर हो चा वहां का जीवन इनके बहुत पारिवारिक जीवन के प्ररक्स मस्मूनों का पूनित अध्याय है मैंने स्वेम देखा है सेपड़ों विद्यार्थियों और नगरवासियों के साथ अपनत्व साहचर इवस्ने का जो ताना बाना इन्होंने खंडवा में रहते वे बुना था विश्नतियां तरह से रंग वे रंगे फूरों से सप्थे वब महख से उपवन के तरह हमारे वस्बी के स्मसी पटल पर कायम रहेगी सर का विक्तित में जिससे हमने देखा मैंसूस किया मैं बार बारों के चरणों में बंदन करता हूँ एक विराड विक्तित को नमन करता सारे कर्मशिल रिशी के तरह समाध्रित हुए हैं पूरे खंडवाई शेत में नहीं पूरे इतिहाज जगत में माशारदा का प्रसिक्ष आशिरवाद इनकी तोनों पुत्रियों को भी मिला वह प्रफिसर मिश्री जी के समक्ष उनके पूर्णे कारियों का ही सुफल रहा है कि तीनों कुत्रियां इतनी स्रेष्ट और विदूसी होकरके इन्होंने जीवन को अपने जीवन को धन्य किया है इश्वर की बड़ी करपा रही और डॉक्टर सुरेजी मिश्री साब के पूर्णे फोलोकाय परसाद था कल सुबहरम सत्र में आदरनी शामजी दुबे साब का भवनाथ पक वक्त वित바ा को छू लेने वाला था शे कि जीवन के परकाश थे तल्कि वह जीवन के परकाश ही नहीं थे पलकि उनोंने एक कर ता पापा वैस श्पिरिट ऑफ लाइक वह जीवन की आत्मा थे अर था फ्रक्रशन जीवनी उर्जाके determin थे इसलिए हम उन्हें कर्म योगी के तरह प्रणा कौझ मांते हैं वेतियाश के धुरो नक्षब रहें युगों युगों तक शुधार थी उनके गरंधोंसे प्रणा का प्रात कर दिख दर्शन करते रहेंगे प्रात करते रहेंगे बहुत कुछ है उनके जीवन के सम्नुन्ह मे रॉक्टर साब का उपस्तित होना ही मंच को गरवानवित कर देता था। रॉक्टर राणावाश साब और उससे पहले भी रॉक्टर महराज कुमार साब रगवीर सिंग्धी के साथ उनकिस मतियां हैं। आज के सत्रों में वो रिकांकित होता रहा है। मैं अधने शब्दों को समेटते हुए मिनमरवाओं से उन्हें विनियांजली एक्पित करता हूँ। चंचल जी के शब्द याद आते हैं जीतों का अबिमान हार का गम भी नहीं किया और मुश्किल में मुकड़ा आसू से नम भी नहीं किया। लेकिन कभी देव बनने का ध्रम भी नहीं किया। आज पित्र दिवस भी है सोबागी से। आज पित्र दिवस से सोबागी से। से बिनमर सद्धांजली बिनमर भाव अंजली पुझ गुरुदेव प्रोभी सर मिश्री जी के चरणों में अर्पित करता हूं। सब्सक्राइबूर इसे सोब्सक्राइबूर इसे सब्सक्राइबूर नहीं द्रिश्टी पुझ गुरुदेव नहीं किया। साथ उनका नाम है Mr. Virendra Mishra IPS, आप Director है National Institute of Social Defense, Ministry of Social Justice and Empowerment, Government of India, New Delhi. अभी-अभी सभी को सभी उपस्तित सभी दुरुवेन और साथियों को अभाग को दो दिन से सब्गोज़दी दी जा रहा है और याद उनके सानित जी को और उनके मादशन को किया जा रहा है इसलिए बहुत से लोगों ने जो दोडियों में हम लोगों सुना है कि अपने सपनों को साकार कर पाएं और नए आयाम को प्राप्त किया है और आगे भी उस पर चल कर नए लक्ष को पाएंगे इस अभी को उमी है उनका फिजिकल प्रिजन्स नहीं है बट उनके जो बड़ा क्लियरली लिखा गया था रिमेंबरिंग एमिनेंट हिस्टोरियन प्रफेसर सुरेश कुष्णा इसमें शद्धांजली खाली या उस शब्द का प्रेवड नहीं किया गया था उनको याद किया जा रहा है उनके व्यक्तित्व को याद किया जा रहा है और मतलब जब कुछ बोलने के लिए कहा गया था मंत्रित किया गया था तो उन्होंने एक सिष्ट दिया था जिग्यासू एवं अन्वेशक तो इंट्रेस्टिंग था यह कि अगर जिग्यासू एवं अन्वेशक शब्दों पर कुछ बोलना पड़े कि वह इतना इस्थित उनका और एक्स्पैंडेट जिसे कहते हैं कि उनका डुमेन था कि उनको उनके बारे में जिग्यासू एवं अन्वेशक के बारे में कहना है बहुत सरल नहीं है और जैसे कि अपने वेक्तत में कल मेरे बड़ेवाई शाम दुबेजी ले पापा के वेक्तित्व को समेटने की नाकाम्य अन्वेशक के बारे में भी जिग्र की थी जो बड़े अच्छे तरीके से यही हम लोग अगर उनको बोला जाए कि क्या थे वो तो क्या सिफो हिस्टोरियन थे या एन्वारमेंटलिस्ट थे या क्या वाइल ड्राइफ रिसरचर थे या पानी के विश्यों के ग्याता थे औ अगर इंडिविज्वल सेंस में लिया जाए एक व्यक्ति के रूप में लिया जाए तो क्या वो मागदर्शक थे गुरू थे चिंतित पडोसी भी थे नहीं भाई थे भाईयां बैठे हैं वो जानते हैं कि भाईयों के किस तरीके से प्यार करते थे प्यारे पिता थे हम लो क्या अगर कोई जाता हो और विभिन भूमिका में सफन होता है तो तभी यह सब तभी हो सकता है अगर वो व्यक्ति संवेदनशील हो और जिसमें बहुत कुछ जाने की जिग्यासा की जो लौ थी वो पापा में हर वक जलती रहती थी तो आपा में कुरियोस्टी भरपूर थ में अपने किरियोस्थी का जवाब एक student की तरह ततकाल अनुवेशन करने बैढ जाते थे और जैसे कि मैं मानता हूँ कि a real teacher is one who remains a student तो पापा हर वक्त learning curve पे थे और एक student के प्रकार ही behave किया करते थे उनके teacher का reflection था वो भी interestingly उसमें भी student का enthusiasm होता है spirit होता है वो दिक्ता का और शायद इसी लिए computer का उनका सबसे priya saathी बना और सबसे interesting है कि उनकी जिग्यासा ही रही योगिश्ट जरूर कि उन्होंने computer को साथी retirement के बाद चुना और उसके बाद उसको ढूंड लिया था और उसमें अपने computer को total अपने में बसा लिया था और खुद भी computer में बस गया थी और वो साथी ऐसा साथी रहा जो उनके साथ आखरी सास्तर है वो जब भी किसी से बात करते तो बड़ा interesting था कि पहले उस व्यक्ति को समझते थी उसके समझने के बाद उसके interest को समझते थी फिर उस को निखारने के लिए उसके उपर उनको कमेंट किया करते कि कैसे उसको करना है और जैसे ही कमेंट्स खतम होता था तो एक open invitation थो करते कि उपर कि मदद करने के लिए तक पर हूँ जब भी चाहिए तुम मेरे पास आओ और अगर पहली बार लोग उसके मेरे ख्याल से experience लोगों ने किया होगा कि अगर जिसको वो invitation float करते थे अगर नहीं accept करता था या जिजकता था शर्मा जाता था शायद या शर्मा जाती थी तो पापा खुदी फिर दुबारा फोन करके बोलते थे कि मैं अभी भी तयार हूँ उन्हें तुम्हें याद दिला कि बहुती सटिक चौपाई है उनके लिए कि कहो ही रिक्षपती सुनो हनुमाना का चुपसादी रहो बलवाना पवन तने बल पवन समाना बुद्धी विवेक विज्ञान ने लाए रिक्षरा जामवन जीने हनुमान जी को कहा कि कहा सो रहे हैं आप अपने आपको पहचान करने बलवान तुम क्यों चुप बैठें तुम पवन के पुत्रों हो और बल में पवन के समान है तुम बुद्धी विवेक और विज्ञान की खान है और पापा का रोल हर वक्त जामवन कर रहा करता था, जामवन बंकर वो व्यक्ती में हनमान का भूप देखा करते थी और उनकी चिपी प्रतिवा शक्ति का हैसास दिलाया करते हैं। यह एक बहुत ही रेर जिसे कहते हैं कि वो परस्नालिटी ट्रेट था हुए। उनकी व्यक्ति परखने की जो कला थी, शक्ति थी, वो उनकी जिग्यासा और अन्वेशन का प्रतिव थी। स्वंकार जी द्वारा पापा पर निकाली गई जब किताब थी उसमें एक चोटा सा मेरा भी योगदान रहा जिसमें की एक चैप्टर मैंने उस लिखा था जिसका नाम था की गुरू और फादर-इन-लौ। स्वंकार जब मैं वह लिख रहा था, नाचरले कि उसमें लिखा था कि वस वह लिखना था कि वह लिखना था, कि अब बहुआ था कि जब आप भूलने के लिए मुझे स्टेज पे बूला गया था, तुमैं बोल भी नहीं पाया था, और इसका कारण ही यही था, कि लिखने तो जब मैं वो लिख रहा था उस निशकर्च पे पहुचा था कि वो कभी मेरे लिए फादर इनला रहे ही नहीं वो मेरे लिए या तो गुरू के रूप थे या आप पिता थे और जब में इतसे बाद में लोगों ने पूछा था कि वहां क्यों ही आप स्टेज पर बोल भाये थे तो मैं यही कहा था कि मैं पापा को पापा का चेहरह देख नहीं पाया था कि अपने पापा को 18 साल की जब उमर थी तर लूस किया था और मुझे उनके चेहरे पर पथा निकिए उनीड कि उसके पापा मेरे पिताजी की चेहरा था मुझे, तो इसलिए मैंने कभी उनको फादर निल्लौ माना ही नहीं और नाुणने फादर निल्लौ की दर-ब एब किया मेरा लिखने का सफर भी जो है हकीकत में वही जामबंद के शब्दों के कारण ही शुरू हुआ था अगर तुम लोग नहीं लिखोगे तो कौन लिखेगा और अगली आने वाली पीडी को इन परिस्तितियों के बारे में के कैसे पता चलेका तो इसलिए जरूर लिखा और मेरे ख्याल से और दिन था जब से मैं रिखना शुरू किया और पॉब्लीकिशन मतलब पॉब्छ परना शुरू किया था मैं और नाशीर बचनों को मैंने देहन किया और बहुत सिरियसली लिए अपने जिंदेगी और जब हा किया है तो बड़ा इंटरेस्टिंगली उन्होंने बताया था मुझे जहां तक याद है कि exact figure नहीं पता है बट उन्होंने कहा था कि 25 से भी ज्यादा लोग है जिन्होंने उनके कारण अपने विचारों को और काम को प्रकाशित किया है कितने लोग होगे भारत में जिन्होंने जो बिल्कुल कभी मतलब इतनी चीज़ें लेके मेरे ख्याल से इस दुनिया से निकल जाते बिना अपनी चीजों को express किये हुए उनसे उन्होंने express करा है तो पच्चीस लोग कम नहीं होता है तो और उन्हीं 25 या उनसे ज्यादा 25 तो उन्होंने मुझे exact figure नहीं है मुझे य और वो constructive होने के कारण ही rigidity नहीं थी उनके अंदर कल कुछ अच्चा हो रही थी विचारकों ने अपने संबोधन में इस बात को रखा था कि पापा के इतिहास के पत्ति एप्रोच में हाल में थोड़ा बदलाव आया है मैं आपको मतलब vouch कर सकता हूं उनके इस बात को कि ये बदलाव कोई personal gain के रिए नहीं आया था बलकि वो adaptability और acceptability को reflect करती है वो अपने विचारों को बदलने से कभी भी नहीं कत्राये थी बस क्या ज़रूरत थी कि सिर्फ उनके साथ बैठें विश्यों पर चर्चा करें और facts के साथ उनके सोच को challenge करें कितने लोग हैं जो कोई क किसी के सोच को challenge करें उसको positively ले मगर वो ऐसे थे कि जब भी उनके विचारों को challenge करता था तो वो बुरा नहीं मानते थे बल्कि core researcher और investigator की तरह वो तत्यों तक पहुचने की कोशिश कर और सच्चाई की समझ के आधार पर अपना सोच प्रगण यह सिर्फ इसलिए संभव था क्योंकि उनमें arrogance दूर दूर तक नहीं था, कहीं भी छुआ भी नहीं था, humility जो विनम्रता और जो प्रेम से भरपूर उनकी personality थी पापा की, और यह जो पापा जिनको 84 साल के यूवार researcher मैं उनको बोला करता था, नहाल में सबी को पता है कि उदाइपूर ने समार्कों पर ज किसे काम करने की दूर करता है, चाहे वो उनने 1857 का movement पर एंपीर का contribution क्या रहा है उसके बारे में हो, चाहे जो वी शरी पर क्या लिखा है उनने उसके बारे में हो, जो किताब शुकिती या कोई भी विशय हो, उनका जो commitment और डेडिकेशन रिसर्च के प्रतिशा वो बिद्क विखता ह Jingle Sir Achanga, Scholars Master, Research के भूप में भी र ren cadre यस्टा दॉर जो आ खांघ भारत में अभी णार में भी लिखता है, मैं भी research करता ओं मैं इनन शुकिती का動画 में लिखता हूं, और my अपको और सही में बताता हूं कि हमा şir प्रिसर्च के प्रती जो एक करेक्ट डिरेक्शन होना चीह है उसमें बहुत कमी है और इस बात को वो बोला करते थे कि अच्छे अच्छे प्रोफेसर्स भी रिसर्च क्या होता है वो नहीं जानते हैं खाश उनके जैसे जिध्यासा और अन्रेशन करने को भलत और मिष्टा हमें भी आजाए और उसके अतरिक हमें पापा जैसे जामबंच में चाहिए जो सभी में छिपे हनुमान को जदा है और राष्ट के निर्मान में युगदान देने की एड़ी प्रेटी को मैं उन जैसे ग ट्रेनिंग दी जाती है तो उन्हें खास तोर पर यह सिखाया जाता है कि उन्हें भावुक होने से बचना है मैंने भी एक IPS अधिकारी को इतना भावुक होते हुए शायद पहली बारी देखा है और वो तभी हो सकता है जब भावनाएं अंदर से उध्रत हो तो बिल्कुल एक सुकुत्र के तरह ही उन्होंने अपनी बात को रखा है और इतने भावुक होते हुए रामाइं की चौपाईयों को बीच में इंगित करते हुए उन्होंने अपनी बात को कहा है मिश्रा सहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत सुन्दर मोतियों के साथ अपने शब्दों को पिरोते वे माला एक अर्पिक की है, शद्धानजली कारिकरम नहीं है, बिल्कुल ठीयोरियन, डोकिमेंटेशन, प्राक्टर्स, रिमेंबरिंग इस्टोरियन सुर अपनी बात इसमंज से रखने के लिए, डोक्तर विजय बहादूर सिंग सहा, अपना माईक अन्यूट करें और अपनी बात रखें, विजय बहादूर सिंग सहा, मैं आपको देख पा रहे हूँ, आपको जुड़े हुए है, क्या मेरी आवाज आप तक महुंच रही है, ये कि सेशन थोड़ा सा लंबा है चुकि हमारे पास बहुत सारे स्पीकर्स और भी है तो हम संशिप्ट में अपनी बात रखेंगे इस बात का एक बर पुने स्वरंड करवाते हुए आपसे निवेदन की अपनी बात रखें कि मुझे दिखाई दे रहे हैं जुड़े हुए सर प्रफ्टर स्वंकार सर हमें आगे बढ़ना चाहिए क्या स्पीकर्स को बुला लेना चाहिए नहीं सर अगये सर अन्म्यूट करिया सर माइक अन्म्यूट करिया है एक था यह आप सुनाई पढ़ रहा है जी सुनाई पढ़ रहा है जी सर बोले प्लीज कि मैं पहले तो शमाच आता हूं कि मैं प्राइश वक्त सो जाता हूं इसलिए मैंने सोचा कि मुझे तीन बजे उठना है इसलिए मैं अभी उठा अपने समय पर और संजे जी सिर्ज जो बात हुई थी यही हुई थी कि तीन बजे शेशन शुरू होगा इसलिए मैं निश्चिंत होकर सोता रहा और दो पचास पर उठा बहराल अब जो हो गया सो हो गया मिश्च जी की यादों के बारे में और उनसे अपने संबन्दों के बारे में जो बाते हैं वो यतनी अप्चारिक हैं कि बहुत सारे किसे और कहानियां बहुत सारी लाग डांट प्रतिस परधाएं तो नहीं लेकिन मित्रता में एक दूसरे को सावाशी देने की कोशिस हैं यह सब चलती रहना असल में मेरी मुलाकात 1975 में होशंगाबाद में हुई सी यह 74 का संधा होगा और उसके बाद फिर वो मुलाकात हुई नहीं लेकिन जब वो कुल मिलाकर घोमगाम कर भोपाल आये तम मेरी उनसे निकटता और दोस्ती बढ़ने लगी और यह संजोगी था कि जहां मैं पढ़ाता था वहां वो अतिति आचारे की रूप में पढ़ाने आने लगी तब मेरी उनकी निकटता और बढ़ गई और तब मैंने उनको जाना कि वस्तुता वो क्या है क्योंकि इतियास का अध्यापर खूना या हिंदी का अध्यापर खूना कोई बड़ी बात बड़ी बात है उस अध्वपन को जीना और उस विशेक की पहचान बन जाना जो कि बहुत कम लोगों के लिए संभव हो पाता है यह मैंने मिश्वजी से बाद में परिचे के दौरान सीखा कि वह केवल अध्यापक नहीं थे इतिहास के वह इतिहास की पहचान बन गए थी कितेन पटेल किस तरह से उन्हें याद कर रहे हैं मैं मुझे ऐसा लगा कि इतिहास पर तो जो कुछ मैं जानकारियां चाहता था पूछता रहा और जानना चाहता था वो हमारे एक प्रकार से रेडी रिफरेंस थे जिसे मैं पूछता था खास तोर से मध्यकाल में के बारे में लेकिन जब वो हमारी निकरता बढ़ी तो हमारे उनकी रिष्टे इतने अनोवचारिक हो गए कि कभी वो मेरे हां आके खाना खाते थे कभी मैं उनके हां जाके खाना खाता था और प्राय इस बात की प्रतिस्परधा भी हम लोगों में होगा करती थी कौन कैसा बनाता है कौन किस तरह लेकिन जब भी मेरी गाड़ी फर्ष्टी थी क्योंकि मैं लेकिन साहित में इतिहास की बहुत जरूरत पढ़ती रहती है साहित के संदर्मों को समझें के लिए उसमें वो मेरे प्रकार से स्रोत थे और वह स्रोत निरंतर बना रहा और मैं कभी उनसे बात कर सकता था और किसी भी बात पर इतिहास के संदर्मों बात कर सकता था एक बार मेरी उनकी जब बात छिड़ी तो मैं ने उनसे कहा कि आप जो तथ्थ दे रहे हैं वो पुराने हैं और वो उनसे इतिहास आगे निकल गया है तो उन्होंने बहुत प्यार से कहा कि स्रीमा मैं अपनी discipline में रहता हूं और मैं बगर तत्थ के बात नहीं करता लेकिन अगर कोई नया तत्थ मेरे सामने आ जाए तो मैं अपने पुराने आग्रहों को छोड़ देता हूं और नए तत्थों के साथ खड़ा हो जाता हूं खास्तोर से वो प्रसंग जो है वो धृब सामनी का और राम गुप्त का गुप्त सामराज से जुड़ा हुआ प्रश्ण था तो बहुत सारी बातें ऐसी हमारे उनके बीच हुआ करती है लेकिन उन्होंने मुझे कुछ ऐसी बातें कहीं जिनको मैंने जीवन में अपनाने की को सफल में नहीं हो पाया और इस रूप में हमारी मित्रता का धर्म निभाया करते थे जैसे उन्होंने मुझे कहा कि आप बोलते जब हैं तो आप हमें अपने साथ ले चला कीजिए मैं आपको रिकार्ड करूंगा तो मैंने कहा कि कहां कहां आप मुझे करेंगे कि मैं तो जग और फिर उस रिकार्ड करके फिर मुझे दीजिए मैं उसे सुनता रहूंगा वो कभी-कभी मुझे ब्याख्यान मेरे ब्याख्यान को सुननी के लिए मेरे साथ चले जाते थे और लोट करके फिर हम लोग साथ खाना खाते थे लेकिन जो बहुत खास बात मुझे उनमें लग ऐसे रामप्रशाद त्रिपाठी नाम के जो इतिहासकार थे, उनका संबंध भी मर्द्यकाल से था और वो कविता वगएरा में भी रूची रखते थे, साहित में भी गहरी रूची रखते थे, मिश्र जी उस्तरा की रूची तो नहीं रखते थे, लेकिन जब उन्होंने इति जाती है नजर इधर को भी ये जो उनकी किताब थी लोट आती है नजर इधर को भी ये जो किताब थी उसमें अनेक इतिहासिक चरित्रों को उन्होंने बहुत मार्मिक धंग्जेत चित्रित किया था तो मुझे लगा कि आप पता नहीं इतिहासकार हैं कि ललित निवंदकार हैं ये लालित निवंद वाले इतिहासकार हैं इस तरह का व्यक्तित उनका था और अपने पूरे व्योहार में वो जितने मुक्त थे अपनी पूरी चेतना में जितने सजक थे और अपने जितने सिश्टाचार में वो सावधान रहा करते थे, उसके बावजूद अपने मुद्दों पर ढटे रहना और अपने तरकों से चीजों को देखना। आज कल जिस तरह का इतिहास लेखन जगा जगा से किया और कराया जा रहा है, वो बहुत सारे संदेहों को भी पैदा करता है। प्रदेश में जो आंदोलन हुए जो सक्सियतें पैदा हुई उनको लेकर भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया और उसका मुल्यांकन अभी होना है। तो मैं समझता हूँ, संजे जी इस माने में भरपूर समर्थ हैं कि वह इन सब चीजों पर निगाह डालेंगे, कुछ काम उन्होंने कराया भी है और आगे भी उन पर ये काम होता रहेगा। मैं इनी शब्दों के साथ उन्हें याद करना चाहता हूँ, समर्थियां धेर सारी हैं, लेकिन यहां समर्थियों को बहुत ज़्यादा बांटने का वक्त नहीं है, बहुत सारे लोग हैं, आपने मुझे आमंतृत किया, इसके लिए मैं आभारी हूँ, धन्यवाद। जी, बहुत-बहुत आभार, आपने समय का धान रखते हूए अपने बात को कहा, श्विमान जी, आपका, मैं साधरवंदन करते हूए, अभिवादन करते हूँ, आपने कहा कि एक बहुत खुबसूरत बात, जो, हलाकि समय तो नहीं है, ज्यादा बोलने का, लेकिन रेडी र किया, आपने मिश्या जी के बारे में कहा, तो प्रफ्टर सुरेश मिश्या रेडी रेफरेंस के विशेष्टिया मद्यकारीन युग में, इन सुन्दर शब्दों के साथ उन्हें विभूशित करने के लिए आपका बहुत-बहुत आभार, और अब मैं चाहूंगे कि हमारा स्पीकर सेशन थोड़ा सा लंबा है, और बहुत सारे स्पीकर्स हैं, जो अपने अपने विश्या पर, मिश्या जी के बारे में, उनके विभिन पहलों के बारे में, उनके बहुत आयमी विप्तित्व को परिभाशित करते हुए, अपने बात रखेंगे, सबसे पहले, डॉक से बाट साब बोल चुके हैं, विजय मनौह और तिवारी साब से आगरे करूगी कि आप सुरेश मिश्या जी का घुमंतु जीवन, इस विश्या पर अपनी बात हमारे साथ साजर करें, तिवारी साब, तिवारी साब, जी, मेरी आवाज आ रहे है, जी बिलकुल आ रहे है, नमस्कार, मैं 25 साल मीडिया में रहा हूँ, टेली विजन में अख़वारों में, और पूरे देश की मैंने 8-10 परिक्रमाएं हैं लगातार अलग-अलग विश्यों पर ग्राउंड कवरेज के लिए, और इस दोरान मुझे देश के अलग-अलग विश्यों पर बहुत सारे ल हूँ, मैं और यहां टीन निन से प्लांटेशन कर रहा हूँ, वो दो जनवरी को यहां आये थे, हम लोगों ने पिछले लॉकडाउन के पहले यह किया था, कि मध्यपरदेश के कुछ बीच के स्थानों पर हम हेरिटेज बॉक के लिए जाएंगे, मैं बेसिकली जनलिस्ट रहा हूँ, राइटर हूँ, लेकिन इतिहास में मेरी एक जिग्यासा रही है, और वो मुझे बहुत आप लोग बहुत पहले से उन से जुड़े होंगे, जैसा विजे बहादूर सिंग से ने कहा कि 75 में उनकी पहली मुलाकात हुई थी, लेकिन मैं उनके जीवन में बहुत देर से आया, लेकिन हमारे बीच बिछले तीन सालों में ऐसा कुछ बना कि हमने तै कि एक जिग्यासू और इतिहास के जानकार की जुगल बंदी कुछ हैरिटेज वाक के रूप में हमें करना चाहिए, और मैं कुछ लिखने में अभ्यास है मेरा, तो ऐसी जगहों पर हम जा हम यहां हुआ था और अगले दिस सुबह हम उद्यपूर नाम की एक जगह है, यहां विदिशा जिले में भोपाल से कड़ी एक सो पचास किलो मीटर पर और यह परमारों का एक सरहद का इलाका रहा है, जहां राजा भोज के बाद की कड़ी में राजा उदिया दिते हुए ह उनके नाम से यह गाओ का नाम है और उनके समय का बनवाया हुआ एक मंदिर है, हमने हरिटेज वॉक की शुरुआत तीन जनवरी रवीवार का दिन था, यहां से की पूरा दिन उस कस्वे में घुमते रहे जहां एक हजार साल पहले एक अच्छा एक सेटलमेंट था, बड़ में रहते हुए बहुत सारी समस्याओं पर लिखा है, लेकिन हमारे जड़ सरकारी सिस्टम में इतनी तेज गती से कोई बदलाव कभी आते नहीं है, आप सिर्फ अटकते रहिए, क्यापन लिखते रहिए, खबरे कवरेज करते रहिए, कुछ होता नहीं है, लेकिन मैं यह भ लेती है और इतियास जिन्दा हो जाता है, वो उदैपूर पहली बार आये थे, और उस दिन के अन्हों जो हमने ट्विटर पर प्राइम मिनिस्टर को शेर किये, चीफ मिनिस्टर को शेर किये, तो जो बदलाव यहां दश्कों से अपेक्षित थे, जो सदियों से जड़ बे प्रियंग का मिश्रा यहां शिवरातरी के दिन खुद आई, शिवरातरी के पहले तो जो काशी विश्वनात का केरीडोर जिस तरह से डेवलप हुआ है, लगवग वैसा ही एक केस यहां हमें देखने को मिला कि सरकार ने पूरे जो अतिक्रमन तमाम मंदिर के आसपास के थे जगे जाने का मौका मिला और वहां इस तेजगती के बदला हुए हैं कि वहां लगातार अभी काम चल रहा है और हमें एक उधैपुर उत्सव के नाम से एक लंबी श्रंकला और हर महीने वहां एक हैरिटेज बॉप की शुरुआत कर चुके हैं और मिश्रा जी नहीं यहां पर एक हैरिटेज टीम हमारी एक बहुत अच्छी बना के गए हैं वो तो अब उधैपुर में जो भी काम होगा मैं उनकी स्मृती में ही उसको आगे ले जाने का प्रयास करूंगा ग्राउंड पर मैं इतना ही इस आवसर पर कहूंगा ये कोई श्रद्धान जली का विशय न कि समाज के अन्य-ण्य विश्यों पर उनकी एसी ही जवर्जस सक्रिय टीम में वह बहुत अग्रणी मार्दर्शक के रूप में सक्रिय रहे हैं यह मैं जानता हूं और उनका जाना मैं समझता हूं कि हम सब के लिए एक निजी शती है वह विशय के विशय शगे थे बहुत अ हमारा जीवन एक बिल्कुल जीवन का कोई जोश नहीं होता हमारे वीतर लेकिन यह मिश्राजी में 84 साल की उम्र में कुट कुट कर भरा हुआ था और मैं उनसे काफी मैंने सीखा है तिहास को जानने की एक दृष्टी मैंने लिए हम लोग इतिहास पर काफी चर्शा करते थ मैं उदैपुर का पूरा काम उनको डेडिकेट करता हूँ मैं निरंतर यहां सक्तिय हूँ उदैपुर से 10 किलोमीटर दूर अभी बैठा हूँ मैं हर महीने यहां आता हूँ और आप सब लोग जो इस मनण कारिक्रम में हम ऑनलाइन बैठे हुए हैं मैं आप सब को आमंत्रि करता हूँ कि आने वाले समय में लगातार हम यहां हर महीने आ रहे हैं तो कभी भी आप आमंत्रित हैं मैंने संजे स्वनकार जी को भी यह निवेदन किया है कि वो इस प्रयास में आगे हमारे साथ आएं आप सबको यहां आने के लिए निमंत्रन है मुझे इस अवसर पर जो अपने सत्रों में रखी हैं देखिये हम कहीं बात कर रहे हैं इतिहास कारों से कभी हम बात कर रहे हैं IPS ऑफिसर से आज हमने अभी अभी एक पत्रकार के दृष्टी से सुरेश मिश्या सहब को देखा कभी हिंदी के विद्वान अपनी बातिस मन से रख रहे हैं और अब बह आप सब को नमस्कार और अभी नहीं हूं डॉक्टर अपना दुभाष्य मैडम को जी बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार मैं मिश्या जी की बेटी हो इस बात पर मुझे बहुत गर्भ है और बहुत अभीमान है और भागेशली हूँ मैं कि आज मैं कुछ टिब्यूट के लिए मैंनी लिखा कल ही लिखा तो वो मैं कहना चाहाती हूं और मिश्यी जी कैसे थे और क्या थे कुछ भी कहना जादा नहीं चाहाती perché सर्टो जो थे बहु आया मी थे पर वो जो बहुत अच्छे इंसान थे, उसके लिए कुछ नहीं कहा जा सकता, मेरे बच्चों को ऐसे प्यार करते थे, बच्चों नाना जी बोलते थे, तो मैं तो बेटी हुई सही, तो कोई शक ही नहीं है, हम सब उनकी बेटिया हैं, हम सब दुला रहे हैं उनके, और बार-बार आंसु आ जाते हैं, इसलिए अपने आपको थामते वे, मैंने कुछ पंक्तिया लिखी हैं, वो मैं कहती हूँ, एक नन्ने पौधे को संभालना, एक नन्ने पौधे को संभालना और सहेजना, एक पल भी आँखों से उजलना होने देना, वैसा ही है, जैसे अपनी कोमल स्मृतियों को जीवन्त रखना रदे में, जीवन्त रखना रदे में, अनमेस सा मन खुशकवार हो गया क्योंकि सम्मोख आप मुस्करा रहे थे और वही चिरपरिचित अन्दाज में कहो अलपना वही चिरपरिचित अन्दाज में कहो अलपना मन प्राणों में गुझायमान हो गया अनुगुञ प्रतिपल और मैं निश्चिंतता से आपके संग आत्ममुग्द हो अपने पन की मिठास में गुम हो गई हूँ हर एक शंड में ठेरे हुए को जीवन पल मन प्राणों को अपने ही में समो लेते हैं और ऐसे में मैं खुद अपने आप आईना बनती जा रही हूँ शने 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 तो यह मैंने कल सर के लिए लिखा था और सर कहां चले गए वो एक मैंने भावविव्यक्ति की है शब्द मुखरित होते हुए मौन हो गए शब्द मुखरित होते हुए मौन हो गए अनाया सी जीवन तता की हर कंड को तलाश थी बाट जो रहे थे बेसबरी से बाट जो रहे थे बेसबरी से जमी क्या आसमा भी हर कोई अपनी बात चुपके से कानों में कह रहा था बिना आहट के और इन सब के बीच एक पल ने गुटने टेक दिये समय के आगे अनायास ही एक शंभंगुर पल में अन्मोल जिंदगी खो गई कोर पर ठहरे आसु की मानिन थोड़ी सी एक मिनट की बात कहना चाहूंगी कि सर को 21 मार्च को यह संजे जी तो कुछ बताते नहीं है हाई कोट के निवेधन पर एसके तिवारी जी स्वन्नकार जी और सर ने मिलकर के एंपी की जुडिशल सिस्टम पर सच्छितर किताब प्रकाशित की थी और हाई कोट ऑफ मध्यप्रदेश भारत के राश्रपति और चीफ जस्टेस सुप्रीम कोट ने इसका वी मोचन किया था तो हमारे सर के कौन से आयाम है उन्होंने छोड़ा क्या मैं तो यहीं नहीं समझ पाती हूं कुछ भी नहीं छोड़ा ना प्यार ना दुलार ना इतिहास ना जोटिश ना कुछ भी नहीं वोई एक अती मानव के रूप में हमारे बीच में रहे हैं और आगे की भूमी का हमारी क्या होनी चाहिए इस विशे में थोड़ा सा लिखा है संजे जी के साथ मिश्र जी का रिष्टा कोई आम नहीं खास नहीं बलकि आत्म बोथ का है जिनके उचित एवं संतुलित माग दर्शन में यह यग्य चलता रहेगा और हम सब मिलकर निश्चल भाव से अपनी आहूती देते रहेंगे हम सब की ऐसी भावना है और निश्चल है बस इनी शब्दों के साथ मैं अधित नहीं बोल सुगी कि अवरा आप झाल समया जूरु अधित नहीं जाय का था निश्चल है यह यह चाहिए धन्यवाद नमस्कार पहत बहुत आभार वहावावनजली आपके उत बोद्रवक्ध एशलती हुई प्रतित्विए मैडम बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे प्रफ्टर सुरेश विश्यर साब हमारे बीच हैं, वो हमें सुन रहे हैं, वो कह रहे हैं कि कहो अल्पना और अल्पना बोल पड़ी, फिल्कुल इसी तरह कि कुछ अनुब्वती मुझे हुई, शायद सभी जोड़े हुए लोगों को भी ऐसा ही महसूस हुआ होगा, आप सभ को देख कर मैं भी भावुत हुए जा रही हूं किन्तों कि मुझे सत्र का संचालन करना है तो अपनी भावनाव पर काबू रखना आवश्यक है, और ऐसे ही उस काबू को बराबर बनाएं रखते हुए, डॉक्टर प्रशांद गौरव साहब से आमंतृत से निवेदें करू अब भी बात करेंगे, सकारात्म प्रिक्तिति से परिपून मिष्र जी, इस विशे पर आप बात करेंगे, डॉक्टर प्रशांद गौरव अगर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो शायद नहीं है, नैश्ट को आप फोल करें, जिगर मोहमत साहर को मैंने अभी देखा था तब अपने जो प्रारमभी पेपर्स मैं पढ़ा करते थी, सीता महु में मैंने अपने प्रारमभी कुछ दो चार पेपर्स जो पढ़े हैं, वो सर की अध्यक्षता में मैंने पढ़े हैं और उन्हें यहां अपने साथ देकर बहुत हर्ष हो रहा है, सर आपका हर्दिक स्व पहले मैं प्रॉइसर संजे सौनका जी का शुक्रिया अदा करता हूं कि मुझे मिश्चा जी की प्रेमिंब्रेंस में शामिल किया है। जहां तक प्रॉइसर सुरेश मिश्चा जी का सवाल है, मैं उनसे 20 सालों से जुड़ा हूं। पहली मुलाकात मेरी 2000 में हुई थी, उसके बाद मैं निरंतर मिलता रहा, खास तोर पर सीतामाओं में, भुपाल में और अंगाबाद, तीं जगा मैं एक सवन से मिलता था। और मिश्चा जी का जहां तक इतिहास लिखने का सवाल है, वो बाकी इतिहासकार की तरह नहीं थी, क्योंकि मैं मामूली इतिहासकार हूँ, मामूली विध्यार सी हूँ, लेकिन मुझे मिला है, जादातर हमारे देश के इतिहासकार जो कहे जाते हैं, वो एक तरह कमपाइलर रहें या नेरेटर हैं लेकिन बश्रा साथ मध्यकालीन इतिहास को जब लिखते थे उनका में जो मिथड एप्रोश होता था सबसे पहले वो सोर्स को देखते थे और सोर्स को क्रेटेग्राइज करते थे कि कौन सा सोर्स किस ने लिखा है और उस राइटर का सोशल बैग्ग्राउंड क्या है और अगर वो देखते थे कि एक शोत खास पीरियड में लिखा गया है तो उस पीरियड के मताबिक वो उस सोर्स की वेचना करते थे दूसरा वो जो इंडिजेनस सोर्स थे जो स्थानिये स्रोथ थे दोनों को कंबाइन करते थे एक तो क्राइडिकिल दूसरा जैसे और टेडिशन है लिटरेचर रहे दोनों combine करते थे मिश्रा साथ का main purpose था इतिहास लिखने का मद्दिकान में to widen the scope of history not just to get personal mileage out of history writing जो हम जहातर लोग करते हैं कि इतिहास लिखके personal mileage मिल जाए वो मिश्रा साम नहीं करते थे क्योंकि मैं उसे मिलता था तो मुझसे पहला सवाल करते थे लिख रहे हो क्योंकि मैं तो मामूली वो बहुत बड़े इनसान तो मैं बोलता साथ ये लिख रहा हूँ तो उनकी एक किताब मैंने पढ़ा जो मुझे दिया उन्होंने बुरहान पॉड़ी जवर्दस किताब लिखा उन्होंने मद्धिकान के बुरहानपुर पर जब लिखा वहाँ पर जब जब खिकर करते हैं तो वो मुझल ऍरिकाउट भी देखते हैं मुझल में पर्षे रिकाउट भी देख रहे हैं जो टांसलेटिट हैं वो प्यज़सार्ट जो डश् ट्रेवलर हो उसका बेकाउंट देख रहे हैं वो बर्नियर का बेकाउंट देख रहे हैं उसके बाद वो देख रहे हैं कि अस्थानिये लोग क्या कहते हैं जिससे हम लोग बोलते हैं history from below तो वो ऐसा दर्शाते नहीं थे that he was trying to highlight history from below लेकिन वो एक method adopt करते थे और उसकी वज़ा से वो मध्कालीन इत्यास को एक तरह से नया aspect देते थे नया एक area देते थे को उस पर research किया जाए और इसलिए उनका योगदान क्या मध्काल में that he tried to widen the scope of historical research ये नहीं कि ठीक है लिख दिया कई नाम हो गया किस स्टेज पे चले गए सरकारी नाम हो गया वो सरकारी historian नहीं थे मैं माफ़े चाहता हूँ जादा तर हम लोग सरकारी सरकारी doesn't mean under a particular government means जो भी सरकारों खुर्शों जाए और वो बुलाते ओहदेदारों को अपने जगा पर वो मिश्रा जी का नहीं था मैं देखता था सीता महों में वो अक्सर जब मध्धिकाल का session होता था बैठते थे तो जब suggestion देते थे उनका कहना होता था कि भई मध्धिकाल को आब मध्धिकाल की तरह देखो उस पर बरतमान को impose मत कर दो क्योंकि हम लोग बरतमान को impose करते हैं जब मध्धिकाल को देखते हैं मिश्रा जी कहते थे नहीं उस जमाने का क्या trend है उस तरह से काम करो इस तरह नहीं करो कि आप आज देख रहे हो कोई trend है कोई सरकार खोश हो रही है आप उस तरह लहना शूरू कर दी फट से उस सवाल करते थे और उनके सवाल करने का तरीका ऐसा था मुझे हैरत है कभी वो taunting way में नहीं करते थे कभी वो किसी को ignore नहीं करते थे उनका कहना था कि मैं जो सवाल पूछ रहा हूं मध्धिकाल पर मेरा सिर्फ एक नजरिया है कि आपने डिफरेंट टाइप्स के जो सोर्सेज है उनको अगर देखा है तो आपको वेरियेशन क्या मिलता है क्योंकि मेरा भी सोच है उनकी वज़ा से कि हर राइटर पर उसके सोशल बैकड़ाउंड का असर होता है हर राइटर पर उसके सोचल बैकड़ाउंड का असर होता है तो उन्होंने जैसे बात किया मैं एक पेपर पढ़़ा आता सीता मौँ पे हसन निजामी और मिनास सिराज को उन्होंने मुझे बड़ा अच्छा बोला कि देखो जिगर मुहम्मद ये दोनों हिस्टोरियन जो है ये बाहर से आये थे देवर नौट फेमिलियर विद दे इंडियन इन्वाइरमेंट एंड देवर माइगरेंट राइटर तो फट से मैंने उनको इमिगरेंट के रूप में शामिल कर दिया कि सही कह रहे है मिर्शा साब कि वो यहां आके सीखना चाह रहे है एक जिग्यासा है उनके अंदर में तो जो कोई सुना रहा लिग दे रहे है क्योंकि वो मध्धकाल है मध्धकाल में इनालिसिस करने का रिवाज नहीं था और मिर्शा साब मौडर्न पीरियड में उनका कहना था फैक्ट को मध्धकाल के फैक्ट को अगर एनालिसिस नहीं करते तो वो तो एक तरह क्या मध्धकाली स्टाइल में इतियास लिखा जा रहा है और उनका कहना था कि आप इतियास को एक सामाजिक विग्यान की तरह सोचे उसको आप एक प्रीस्ट की तरह मस सोचे कि एक पुझारी की तरह सोचे कि आपने मंत्र पढ़ दिया एक मॉलाना की तरह आप जाके कोई आएद पढ़ दिया और आप उसको बौते जा रहे बले नहीं उसके पीछे कारण जरूर लगाओ उसके पीछे आप देखो कि वहाँ सरक्मिस्टांसिस क्या थी तो एक दूसरी किताब उनकी मैं पढ़ा वो खुखुद दिया था उन्होंने गोर्ण राजका, उत्थान और पतर तो उसमें भी मैंने देखा कि वो जरूर यूस कर रहे हैं क्राणिकल्स को मुगल पीरियट के किताबों को लेकिन वो वहाँ के जो फोक लिटेशर है उसको भी लिख रहे हैं अब जब दोनों को कमबाइन करते हैं मिश्रा साथ तो एक इस तरह का इतियास बनता है जिसको हम लोग कहते इंक्लिसिव इतियास इंपोजिशन नहीं बर्तमान का बर्तमान का इंपोजिशन क्या है आई एम जीगर मुहम्मद एवरीबडी विलसे जीगर मुहम्मद इजा मुस्थ लिए मैं नहीं कह रहा हूँ दूसरा बोज़ेशा अरे भही मैं कहीं नहीं रहा हूँ रिलिजिए स बैग्राउड ना देखने अथनिक बैगराउड रिल्लिजिस बैग्राउड ना देखने वो छुर्च है मुगल है या वो पान्ये के ट्राइब से है तो मैं जो गों स्टाइब कहा तर मुझे यादाया या मुझे एक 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 ऐसास हुआ कि मिश्रा साथ का एक ऐसा कांटिजिशन है जिसमें हमें जो इत्यास बनाने वाले इत्यास के पाथ रहा है। कि कोई मगल हैं जो देखें जो कि मुझे ऐसा मुझे यादाया यादाया जो इसकी खास प्रस्चिति में लिखा है। वहां बोपाल में एक है इंस्टिटीट आफ हैल लाइनिंग एक्सलेंस वहां सेमिरारे मुझे बुलाए गया था और मेरी बेटी भी गई थी जिसका नाम एक्ता शेख है शीज डूइंग पीस्टी फ्रॉम डेली इवस्टी तो वो अपने घर में रखते थे तो अक्सरों रा तरह का उपीनियन जो है वो सामने आये जिससे इतिहास को हम एक इंक्लूसिव वे में देखें ना कि एक्स्क्लूसिव वे में एक ट्रेंड है हमारा क्योंकि हम लोग मैं कोई बुराई नहीं कर रहा हूं हमारा देश एक बहुत ब्रिहत देश है इसमें बहुत मेहनती लोग रहते हैं उनके सामने इतिहास जब एक तरह से नेरो वेवे प्रेजन्ट किया जाता है तो वो मेहनत कश्च्णों कन्फ्यूस हो जाते हैं तो कि उनका कहना था कि मुझसे इसने डिसकॉशन कर रहे हैं उनको पता चले कि वह जम्मो कश्मीर में इतिहास के बारे में क्या लाते हूं फिर भी पूस्ते तो मैं उनको जब डिसकस करता तो बोलते हैं इसको राइटिंग में लाओ जबानी नहीं लाओ तो इस तरह से मिर्शा साब को आप आज इतिहास कर जब मध्यकार पर देखेंगे तो वह एक क्रिटिकल असेस्मेंट में कीन करते थे एक विशाय के बहुत पहलू होते हैं एक विशाय का एक पहलू नहीं होता जैसा हम लोग प्रिज़ेंट कर देते हैं तो मिर्शा साब कहना था डोनों आप लिखें ग्रेटनेस भी लिखें उसके खराबी भी लिखें कि that how his greatness was motivated by the idea to expand his rule in different parts of the country. तो मुझे इस तरह से मुझे पता नहीं था, वो अक्सर मुझे से बोलते थे जिगर मुहमद, बुढ़ापा और ना गलत है. क्योंकि मैं उसे छोटा, बीस साल छोटा हूँ. तो मैं बोलता है, सर अब मेरी एज हो गई सिक्स्टी से उपर, तो बोलते हैं, मैं आप से बीस साल बड़ा हूँ. और वो इतिहास को अपना एक जीवन बना लिया, एक लाइफ लाइन बना लिया, इसलिए वो मद कासर रिलेटेड जो थे, वो इस्थानिय इतिहास को जादा हाईलाइट और जरूरी है. एक देश बनता है, इस्थानिय लोगों को मिला के. देश अपने आप में कोई ऐसी चीज़ नहीं होती है. रिजिनल जो आइडिटिटीज हैं, उस सम्म मिल के एक देश बनाती है. इसलिए मिश्रा साब को हमेशा याद किया जाएगा उनके किताबों के जरीए. मेरे जैसे आदली अगर जिन्दा हैं, तो जरूर याद रखेंगे कि मिश्रा साब हर राय का सौगत करते थे, जब वो मध्धकालीन इतिहास की बात करते थे. वो ऐसा नहीं सोचते थे, जो एक विचार भारा से लिखनेगा, उसी की बात सुनेगे. इसलिए मैं तुमस्दा हूँ कि प्रेसर संजे सौनकार की गाइडेंस में, इनके जरीयों काईगे, अदम के जरीये, हम लोग मिश्वा साथ का जो मिठड एन एक जोश है, इसके जरीये इतिहास को आजो रहा है. और ओ मिठड एन एक जोश क्या है, कि अगर आप मध्धकाल का या वर्थमान का इतिहास की रहे हैं, तो आप मुल्टिपल टाइप के सोर्सेस के देखें, और वहां की क्या हाला तो और वहां के स्थानिये चलवाई का क्या परभाव है, ये प्रोडक्शन का क्या परभाव है, तो हम लोग अप्ता मिठा साथ को अपिशा याद रखेंगे, इस शब्दों के साथ मैं जुवारा शुक्रिया दखता है, तैंक यू बेरे, जिगर साहब के अगर हम बात का सार निकालें तो इन शब्दों में निकाला सकता है, कि एक राइटर पर उसके सोशल बेग्राउंड का बहुत फर्थ पड़ता है, जी बिल्कुर पूरी तरह सहमत है हम आपकी बात से सक, और अब वो अगले वक्ता है, मिस मार्टीना चक्रवर्टी है, हमारे साथ जोड़ी हुई है, मार्टीना थोड़ा सा समय का ध्हान रखते हुए, आप बोलेंगी इस बात का मुझे पूरा भरोसा है, आप बात कर रहे हैं, प्रॉफसर सुरेश मिश्र का युगा शोधार्तियों के साथ समवाद विश्यपर, मार्टीना, क्या आप मुझे सुन पा रही हैं? जी मैड़म जी, जी, प्लीज अपनी बात नहीं, यहां उपस्तित सभी विद्धर जनों को मेरा प्रणाम समय का ध्यान रखते हुए, संजय स्वरनेकर सर और पूरी टीम का, मैं बहुत अभार हू कि उन्होंने शुरेश मिश्र सर को याद करनी की इस आरजन में मुझे भी शामिल करके मिश्र सर के साथ युवा श्रोधार्तियों का सम्मान्द कैसा रहा, इस विशय पर बोलने का मौका दिया. दोहाजार अठरा में मेरे सुपरवाइजर प्रफेसर हितिंद्र पटल सर की सलहा से मैं मिश्रा सर और स्वरत समिनार से जुनने का मुझे मौका मिला, पहली दिन जब उनसे बात की तो उन्होंने बेटी बना लिए और एक साधारन स्कॉलर से उनकी बेटी बनने की इस प्र करते हैं, हाला कि हम लोगों के पेपर में बहुत सारी थूटिया होती थी, बहुत सारी खामिया होती थी, लेकिन वो हमेशा उस पेपर की जो खास विशय है, उसके बारे में बात करता है और इसी प्रफ्रिया में हम लोगों को थूटिया भी पता चल जाती थी, मिश्रा सर क तो उन्हों ने कहा कि अगर सच्चाई, निष्ठा और कथोर मेहनत यह तीन चीज तुमारी किसी भी लेखनी में उभर कर आए तो समझ लेना कि तुमने जो काम करी हो वो सही हो गया अंतिम में जो बात कहूंगी वो थोड़ा वेक्तिगत होगा और भाभुख भी होगा सर के अविनंदन गरंत समारों में मैंने भी ये बात कही कि जब भी बोपाल से घर लोटती हो ऐसा लगता है कि बोपाल से कुछ छूट रहा है तो हम ल लगातर करते रहे और मुझे पुरा यकीन है कि मिश्टा सर सदेव हम लोगों के साथ इसी तरह से जुरे रहेंगे धन्यबाद नमस्कार पूरी समय समी सीमा का ध्यान रखते वे माटिना तुमने अपने बात कही बहुत-बहुत अच्छा लगा तुभे सुनकर और अब मैं अमंतित करना चाहूंगी डॉक्टर अविनाश कुमार जहा साहब को वे बात करेंगी सुरेश मिश्ट जी एवं जेंडर इश्यूस इसक डॉक्तर एक्ता व्यास मैं कुछ लिख कर लाईयों और मैं उसे जन्द पढ़ने की कोशिश करती हूँ आप सभी का पुना अविनांदन आदर निग मिश्टर सर को रदयान जली अर्पित करते हुए कहला चाहूंगी मैं सर की मिश्टर सर की अंतीम शोध छात्रा रही हूं शोध अधेता रही हूं जब कभी भी सर के निर्देशन की मुझे आवशकता रही सर ने विशय परक समाधान तो किया ही अन विशयक कारियों के लिए भी सदेव प्रेरित करते रहे अर्थात विशय से हट करके भी वह बहुत सरी बाते करते रहे और कहते रहे करते रहो एकता करते रहो एकता रुको बात कर लीजे मुझे कहते के अरे सर तो डाट देंगे अरे सर से हमें डर लगता है बात करने में तो मैं कहती कि नहीं आप एक पर जरूर बात करें डाट तो मैंने भी खाई है लेकिन बहुत मेरे लिए मेरे जीवन का एक बहुत ही अच्छा पल बन जाता था जब सर मुझे डाट दे तो मैं कहती कि नहीं आप लोग डाट खाईए लेकिन सर को मत छोड़िये सर से बात करने पर कि सर का निर्देशन अंतिम निर्देशन होता था और सर बोलते थे कि यहीं लिखना है और यहीं लिखते रहो तो वे सभी शोडार्ति वहीं करते थे जो सर कहते थे और उनका अंतिम निर्देशन सर उमान्यों को जाता था सर से मुझे भी लगता था कि सर बहुत सक्त है कि तो ऐसा मेरा ब्रह्म था, जैसे जैसे मैं सर को जानती गई, मुझे ऐसा लगता गया कि सर एक पूर्ण स्वतंत्र विचारधारा वाले व्यक्तित्व के थे, सहयोगी, उत्साह प्रेरक्व, समय के साथ समयोजन करने वाले व्यक्तित्व के थे, उनके नर्देशन में मुझे अपने संपूर्ण शोधावधी में कहीं भी किसी भी प्रकार की बात्यता का सामना नहीं करना पड़ा, हम सभी शोधार्तियों का एक समूह होता था, जो हमारे परेम श्रदेश्ट, डॉक्टर शाम सुंदर निगम की शूत संसान में ही रहता था, बस रात्री का समय होता थ जब हम सब लोग अलग होते थे और पुनहा सुबह साथ बजे, आट बजे वही सुबह एकत्रित हो जाया करते थे, पड़ाई के साथ ही निगम सर का प्रेम और जिस दिन, हमें यहां पता लगता था, कि मिश्र सर और सर के साथ आटी, दोनों ही बोपाल से उज्जेन आने व निरंतर सर के संपर्क में रहती थी, यहां मेरा गुण नहीं था, यहां सर का वहां चुबह की व्यक्तित्व था, जो मुझे से सदेव जूडा रहा, आदर निया सणोकार सर ने मेश्र सर के अभिनंदन ग्रंत के प्रकाशनेतू जब आलेक मंगवाया, तब मैंने सर की काफ नहीं में बसता है और उन्हें अपनी जड़ों को अभी तक नहीं, इतनी लंबी आत्रा के बाद भी पुनाहवे महराजपुर जाते हैं, अर्थात यही है कि उन्होंने अपनी जड़ों को कभी नहीं छोड़ा, कौन कहता है कि वे सक्त थे, उनकी बातों में मैंने भावुक मैं सिर्फ इतना कहते हुए, पुनाह भावान जली देते हुए अपनी बात को यहां सुमावे महरा, धन्यवाद, मार्टिना की बात मैंने अभी सुनी, मार्टिना ने कहा कि हम जैसे साधारन शोधारतियों से वो सीखते थे, इससे बड़ा कॉंप्लिमेंट के लिए नहीं ह कि वो हम से सीखा करते थे, हमारी बात को बहुत धान से सुना करते थे, बहुत इंपोर्टन बात है और डॉक्टर एक्ता ने कहा कि उनकी डाट भी पर जाने को डर हमें हुआ करता था, तो इस पर मुझे जो बात याद आई वो यह है कि जब एक घड़ा कुम्हार निर्मान करता है घड़े का, तो उस पर ठाप तो देता है, लेकिन साथ ही अंदर से हाथ का सपोर्ट भी होता है उसको, उस सपोर्ट को ही हम सभी उस डाट को भी हम उस मिठास में बदन लेते हैं, जैसा डॉक्टर एक्ता ने कहा कि हमें अच्छा लगता था, आज याद आता है कि उ तो इनी शब्दों के साथ मैं आगले वक्ता को आमन्तित करना चाहूंगी, जो बात करेंगे, गैर सवकारी संगठनों का अदूत संयोजन, मिस्टर अन्वर जाफरी, अगर अन्वर जी जुड़े हुए हैं और मेरी आवाज आप तक पहुच रही है तो अपने बात कहें, अन्वर जाफरी सहाथ, शायद मैं देख पा रही हूँ, अन्वर जाफरी सहाथ हुमारे साथ जुड़े हुए है, जाफरी सहाथ आप अन्म्यूद कीज़े, जी आवाज आ रही है आपको, जी बिल्कुल आ रही है, जी प्लीज बताएं, तो पहले तो स्रोणकार जी का और सुरेश भाई जो हमारे थे, उन से सन असी से जुड़ा हुआ हूँ, और जब मैं शुरू में सोचने लगा, कि कितने इंजियों से वो जुड़े रहे होंगे, तो तीन-चार नाम मुझे लगे के आएंगे, लगर जब बीरे जोड़ता गया, तो करीब आट-दस नाम आ हम लोगों के भी बोरड्स थे काम भी किया हम लोगों ने, तो मैं कुछ जिघ्र ने जारए इन्फ होता है काम करने का, और सुरेश भाई भी बहुत इन्फॉर्मल तरीके से भी से काम कर सकते थे अपने पूरे जिसिप्लिनृणा, और अपने पूरे सिस्ट्म को बरकरार र तो मुझे याद है एक मीटिंग में पहली बार मैंने उनको देखा यह शाय तरासी चौरासी की बात रही होगी और पहली बार देखा था तो फिर मैंने उनसे फूशा कि आप यहां क्या करते हैं मुझे लगा वह विज्ञान पहाते होंगे चुक्कि विज्ञान का कारीक्रम राशूरा ओर उनने बताया कि नहीं वो इतिहास कार हैं और फिर उनकी बेटियों का यह प्रियांका प्रग्या और बड़ी बेटी मनीशा नों को साइब सुच्छा लेगा है और आप प्रोग्र्राम में yapmışट प्रोग्राम हर बच्चियों ने एक अपनी छोटी लैब बनाई हुई थी जिसमें विज्ञान के काम करने के सब चीजें रखी हुई थी और मुझे बड़ा तैज्जू हुआ अपनी बच्चों को गाइड कर रहे थी कि वो यह करें और यह जो पहला उनका इंप्रेशन था कि अपने दाइरे से बाहर निकल कर और चीजों में दिल्चस्पी लेना उसको पकड़ना और उसकी गहराई में जाकर उसको करवाना तो यह बात मैंने उनकी अंत तक पाई जिसे कहते हैं न कि वो फर्स इंप्रेशन इस लास्ट इंप्रेशन उनका बचा रहे गया उसके बाद उनसे लगातार मुलाकात होती रही वह एक लवे में हम लोग थे तो एक प्रोग्राम सोशल साइन्स टीचिंग का चलता था आप लोग चाह जानते होंगे तो सुरेज भाई इसकार होने के नाते उससे जुड़े वे थे और रिगलरली आते थे जब होशंगाबाद में थे खनवा चले गए वहां से भी वह हमेशाद छुटी लेके आते थे दो-तीन दिन साथ रहते थे और मुलाकात होती थी इसके बाद जब वो रेटायर हो गए तो भुपाल आये ह हम लोग भी भुपाल आ गए थे और जब कुछ दूनों मुलाकात होती रही मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि वो समावेश हमारी संस्ता है उसके साथ जुड़ के वो काम करें तो सुरेश भाई फुल टाइम पूरी तरह से हम लोग के साथ जुड़ गए और करीब तीन-च वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में भी कुछ साल एक दू साल वो रहे थे लियन पे तो इस पर वो लेखन करते रहे स्टडीज करते रहे और उसके बाद हम लोगों ने एक प्रोग्राम शुरू किया जो के राजिंदर सिंग थे एक सज्जन राजिस्थान के आप लोगों में राजिस्थान में तो बहुत जोड़ार काम किया है उनको मैगेसर से अवार्ड मिला है और एक स्टॉक होम वाटर प्राइज मिला है तो उनके साथ हम लोग गए वहां मिलने और वो उस वक्त कोशिश कर रहे थे एक नेटवर्ग बनाने की मद्धर प्रदेश में और करते रहे और करीब 25 से ज़ादा एंजियो को अन्होंने इस नेटवर्ग में जोड़ा तो वह जाते थे विजिट करने उनको समझाते थे कि वाटर कंजरवेशन के क्या माने हैं क्या उसकी बारी क्या है और उसके उपर उन्हों का जो कांथा उसके बारे में लिखते थे और ये बहुत जूरदार काम रहा और मेरे खाल में उसके बहुत ही इंटेंसिबली किया और बहुत अच्छे इसके रिजल्ट्स आए मेरे खाल में दो-तीन साल के बाद तुरेज़ भाई को लगने लगा कि अब हमको वापस जाके और हमाना जो पहला प्यार है इस्ट्री उसमें काम करना चाहिए और मेरे खाल में ये उनके लिए बहुत रिवाइवल का वक्त था जब्कि उन्होंने और चीजों में इंटेस क किया और उसके बाद फिर उन्होंने वो काम छोड़के फिर वो अपना फिर वो पूरे वक्त अपना जिस्ट्री लिए तो मगर लगातार बोपाले मुलाकात होती रहती थी और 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 बी कई साइलेंट मगर बड़ा एफेक्टिव रोल रहता था जहां जरूरत होती थी वो खुद से आके हेल्प कर देते थी मुझे तो याद है एक बार वो समावेश पहुंचे कहने लगे यार तुम लों का ऑफिस जो है बहाँ गंदा हो रहा है बहुत दुनों से ठीक नहीं हुआ है चलो मैं इसको ठीक करवाता हूं और उन्होंने तीन-चार साथियों को लेकर वो एक दिन पूरा लगाया उसको ठीक व्यवस्थित करने में क्योंकि हम लोगों ने उसको जल्दी ऑफिस बदला था और सब चीज़ें इसी भरी हूंकी तो मतलब वो किसी भी काम से घबरात है नहीं कि छोटा काम हो चाहे बड़ा काम हो उसको लेकर और उसी जो उनका सिस्टम था उनका डिसिप्लिन था और जो उनका लगाओ था हम सब लोगों के प्रती उसके साथ करते थे तो यह उनकी कुछ यादें थी और अभी भी वो यादा आते हैं तो ऐसा लगता है कि बि चुकिया आपने ये मौका दिया धन्यवाद जी बहुत-बहुत आभार जाफरी साहब के अगबोधन से मुझे एक नई बात मालूम पड़ी प्रॉफसर मिशा को मैं एक राइटर और इतिहासकार और एकेडिमिशन के तौर पर ही जानती थी लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो नेचर फॉरेस्ट और वाटर कंजर्वेशन में भी उतना ही इंटरस्ट रखते हैं तो ये आपके बुदम से मुझे मालूम पड़ा एक नई आयम से आपने परिचित करवाया आपका बहुत-बहुत आभार और अब आगले वक्ता को अमंतित करना चाहूंगे मिस्टर एमम उपाधिया साब जुड़े हुए है हमारे साब मदन नहुंजी उपाधिया है आप अपनी बात रखेंगे स्टेट इंटेट बुपाल में प्रॉप्सर सुरेश मिश्र उपाधिया साब अपना माई को अनूर्ट करें और अपनी बात हम तक रुँचाए सभी उपस्थित यहां सुरिती कारिकम में व्यक्तिगर्ण सुरेश मिश्रा जी के आज के इस कारिकम में मुझे संजे स्वर्णकाद जी ने आम अंतर लिया सबसे पहले तो मैं उनको बढ़ाई दूँगा हमारे लिए बहुत ही एक दुखा दिये घटना हुई उनका अनाया ज्याना क्योंकि इनियर नैशनल ट्रस्ट फर आर्ट और कल्ट्रल हेरिटेज जिसका मैं कन्वीनर हूँ वो मेरे स्रह कन्वीनर थे और पिछले कुछ वर्षों से हम जो भी इतिहास से जुड़े जमीनी तौर पर काम कर रहे थे उनमें बहुत सक्रीय रूप से उनका योगदान था इतिहास के तो खेर वो एक ग्याता थे और बहुत ही सशक्तिक व्यक्तित थे मद्यकाल के इतिहास के बारे में और उन सबसे हटके जो मैंने एक चीज उनमें देखी जो एक अद्वुद ही मद्यप्रदेश में मुझे चालीस परश हो गए हैं यहाँ पुशासिक सेवा में परन्तु इस तरह की एक अद्वुद व्यक्तित जो मैंने पाया वो एक ये था कि उनका कमिट्मेंट टु वर्क उनमें एटीज के चलासी पिचासी के होने बग के बावजूद भी उनकी उजज़ा किसी भी बीस पाईस साल के युवा से कम नहीं थी अभी तिवारी जी जिक्र कर रहे थे विज़ा तिवारी जी उदैपुल हम भी उदैपुल यात्रा में साथ थे तो उनके में देखता था कि दिन वर्ट साथ साथ घंटे तो वो जो एक हमें पाचेर करती थी और मैं अपने सभी मिलने वालों से जिक्री किया करता था कि भी ये प्रोफेसर मिश्वा देखिये कभी समय का क्योंकि मुझे पता था लंबे और धेन करते घर पे तो ग्यारा बज़े भी मैं उनसे लिवर्टी ले लेता साथ के कि फुस्त में और ग्यारा बज़े भी वो उपलब रहते थे उनकी एक खूबी जो इतिहासकारों के संदर्ब में मैं बताना चाहूंगा वो बराबर कहते थे कि जो भी नई चीज मिलती है उसको लिख दो और लिखके उस से प्रकाशिन कराया भूपाल का ग्ज़ेट जो आज से सौ वर्च से पहने लिखा गया था लुवार का लुवार और अन्वर अली का उसको मुझे उद्धिल कॉपी दी हमने उसको उसकी 400 कॉपियां कराकर भूपाल को ग्ज़ेट को दुबारा प्रकाशित कराया इसी उदैपुल पे उदैपुल हो या अभी राता पानी में हमारा काम कित्यास के संद्रबों को अनुसंदान कर रहे थे वो मुझे आहरत इस पात की होती थी कि कि कितना भी बड़ा काम दो दो वाली तो घर बात ही नहीं थी वो तो हम सब के लिए एक बहुत ही समान किसी भी की काम के लिए उनको निवेदन करें तो कभी भी उन्होंने एक या दो दिन से सज्जादा का समय नहीं लिया बोलते थे कि आप तो पादिए कि कि किन-किन पहलों पर आपो नईतर चाहिए अपको है कि अदोड़ित के बारे में हो उनके बीमारी के समय प्राजीन हम उनसे बातशित मेरी हूई और मुझे नहीं पता था कि एकदम उनका ऐसे अनाय समय वीच से उठ जाना दो ब अब भाट के लिए जो उन से जुड़े रहे हैं उन्होंने अनेक और सूरितिया और हम सब्सक्राइब के लिए प्रेड़ना के सोत रहे हैं और मुझे निश्चित विश्वास है कि इतने बड़े रखने वाले विश्वाजी से परचित यहां जुड़े हुए है वे इन स्मृतियों को सब्सक्राइब करना चाहूंगी और उन्हें भी स्मरण कराना चाहूंगी कि हम थोड़ा सा उपर सीमा से बहार निकल गए हैं चार बज़े ये सत्र खत्म करना था लेकिन चार बज के साथ मिनट हुए हैं और दो तीन वक्ता और बचे हुए हैं तो डॉक्टर मुकेश मिश्रा सहब को आमंतित कर रही हूं जो बात करेंगे प्रोफिसर सुरेश मिश्र का राज्चुवादी चिंतर आपको दो से तीन मिर्ट में अपनी बात समाब करेंगे ऐसी आश्या के साथ डॉक्टर मुकेश मिश्रा साहब यदि आप मेरी आवार सुन पा रहे हैं तो अपनी बात करेंगे जी आजी आ रहे हैं एक मिट आपको रोपना चाहूंगे मिश्रा साहब नीता मिश्रा साहब का माइक ओन है सर प्लीज अपना माइक म्यूट कर लीजिए बहुत डिस्टर्बेंस हो रहा है मिटा मिश्रा के लैप्टॉप से जो महानुभव जुड़े हुए हैं सर आपको मेरी आवाज सुनाए दे रही हो कि प्लीज अपना माइक ओफ कर ले जिससे वक्ता की आवाज हम सपर स्टूप से सुन सके मैं जड़ा बोलू मैं एक मिश्रा और जोड़ गया है लकर राइपिन मिश्रा फ्राम बोपाल जी जी मिश्रा सर आपको माइक आप ऑफ कर दीजिए आपसे कमरे देमेदन है माइक आप कर दूँ है हां जी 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 प्लीज जी मुकेश सर आप बोलें जी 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 पहुंच रही है कि जी जी पहुंच रही है कि उसके बाद कप्रियों गया संजे सर आपका भी माइक कौन है संजे सर जी के संदरग में अपने विचार प्रकट किये है जी जी कहा गया कि डाक्टर सुबेश मिश्रा जी का जो राष्टवादी चिंतन है उस पर आप कुछ रात रखिये मैं 2016 में उनसे संपर्क में आया और संपर्क में जो आने का कारण था वो एक बड़ा कायर्टरम हम लोगों ने इसी चिंतन पर केंद्रिक किया था लोक मंधन नाम से और उसका ट्रांस्क्रिप्शन होना था और उस संदर्व में मेरी किसी के माध्यम से उन्चा परचे हुआ और ऐसा परचे हुआ कि फिर हम लोग साथ जुड़ गए और निरंतर फिर काम करने लगे और लगातार जो उनके साथ चर्चाएं शुरू हुए एक इतने वरिष्ट व्यक्ति और इतना जो हम सब अपने मन में सोचते राते हैं कि काम करेंगे ऐसे करेंगे यह होना चाहिए आप पर पार कर रखें़। और बहुत सारे चीजें उन्होंने समाज को दे चुके हैं तो इसके साथ और भी काम हमें करना चाहिए और एक एक यात्रा चालू हुई बहुत सारे प्रोग्राम हमने किये सेमिनार किया वर्क्शॉप किया वो सब यहां पर कम समय है ज्यादा उलेख नहीं करूंगा लेकिन जो उनका चिंतन है उस पर कुछ बाते में कहना चाहूंगा आप अगर उनका पूरा लेखन देखेंगे जिवन पर काम किया और उनके कंट है वह उनके केंद्र में है लेखन में तो वो बोंडों पर काम उन्हीं जो किया है दुरगावति पर काम किया है मंडला के जो दस्तावेज हैं वह बहुत सारे पूरी सूची और उस सूची को जो आप देखिंगे तो आपको यह समझ में आएगा कि वह एक अस्ठानिक्ता की संस्क्रिप्ति उसके इतिहास उसके परंपराओं को बार-बार और एक गहन अध्यान के बाद मिश्कर सुरूप में सामने ला रहे हैं जब मैं इन सब बातों को सुचता हूँ तो मैं यह सुचता हूँ और मिश्कर जी के तमाम लेखन में हम यह बात बहुत आसानी से देख सकते हैं अपनी भूमी अपनी अपने इतिहास अपनी परंपराओं वहां के लोगों के जीवन की उनकी विश्ष्ट का और उनकी ज्यान संस्कृति परंपरा इत्यादिका जो गौरोगान है वही राष्ट अपने लोग जहां वह पैदा हुए जहां वो रह रहते हैं जहां लोगों के संपर्क में थे वहां के इतिहास को संस्कृतिक उंस्पराओं को वहां के लेक आखमी को वहाके विस्मृत नायकों को वो सामने ला रहे थे और उस पर सोथ करवा रहे थे कर रहे थे और दुनिया को ये बता रहे थे कि देखिए ये अवंति भाई हैं देखिए दुर्गावती हैं देखिए मंडला के दस्वेज हैं देखिए बुरहानपुर के दस्तावेज हैं दतिया के दस्तावेज हैं दत इसके साथ एक जो विविद्धिता का दर्शन है उनके अकादमिक जो जीवन है उनका पूरा उसमें एक बड़ी खासियत हमको दिखती है विविद्धिता का दर्शन दिखता है जो कि राष्टवादी चिंतन का एक मूल आधार हम सब मानते हैं आधार है कि विविद्धिता में और अस्थानीय संस्कृति इस्थानीय इतिहास को के में के जो अंदर एकता के सुत्र है उसको भी वो ट्खांकित करते हैं अपने लेखन में ये बहुत बड़ी बात है जोकि बहुत देश के अनहिस्स्तों में जब आप नजर दोड़ाएंग जैसा बहुत कम लोगों ने काम किया है, उनकी लेखनी में इस्थानिक्ता के जो इतिहास दसन दिखते हैं, उसको मैं एक राष्टवाजी चिंतन का एक मूल अधार मानता हूं, और हम जब राष्ट की बात करते हैं, तो हमें कोई देश या उसके सरकार या उसके सम्मिधान य होता है, हम वहां के जो मौलिक कत्व हैं, उन पर बात करते हैं, यही एक राष्टवाजी चिंतन की मूल बात होती है, क्योंकि हम यह जानते हैं, और यह मिस्रा जी भी बहुत अच्छा से जानते थे, हमारे उनसे लगातार बात होती थी, और वो इस बात को कहते भी थे, कि देखो जब कोई इतिहास, परंपरा, अपनी द्रिश्टी और अपने देश काल में नहीं देखी और समझे जाती है, वो कुपाट का सिकार हो जाती है, इसका कुपाट होने लगाता है, इसलिए अपने नजरिये से देखना, अपने चीजों को परखना, उसका ठीक से अध्य परश्टी और अपने चीजों को परश्ट करते हैं, आप परसी ब्राउन की पुस्तक कितनी पुस्तक है, उसको हिंदी में वो ले आकर कितना बड़ा भगीरत काम उनोंने किया है, और बहुत सारे सुधार्टियों को उससे लाव मिला है, ये कोई मामूली बात नहीं है, इसके पहले मैं एक छोटा सा उदारण दूँगा, हम एक बार उनसे संपर्ग में थे और मैंने कहा कि सर ये बताईए कि ये गोंड राजाओं और गोंड इतिहास पर आपने इतना सारा काम किया है, लेकिन क्या गोंडों ने कभी खुद को गोंड कहा है क्या, गोंड की आइ मिले और वहां पर हमने ऐसी बाते कुछ छेड़ी, आप लोग जानते हैं, जनगरना, जनसंख्या ये जो होती है हर दस साल पर, उसमें गोंड आइडेंटिटी और धर्म को लेकर के सनातन धर्म को लेकर बहुत सारी बाते समाज में कही आती है, और उनको विमुख करने की प सारे लेक हैं, अभी लेक हैं, उनमें आप देखेंगे तो जैभदरकाली, श्री राम, गडेंश, ये सब लेडी लिखा और मेरे पास सुरचित हैं, आपको मैं कभी दूंगा, मैं तुरंट उनके पास पहुंचा और उनने पूरा एक फाइल बना करके मुझे वी डॉकुमे माफी सहित, तो ये मैं ये बताना चाहा रहा था कि अपने राष्टरी चिंता का भाव होता है, वो मिस्रा जीन में सदयू बना रहा है, जैसा कि विरेंद मिस्रा जी ने भी कहा, उनको एक पुली सदकारी के रूप में भी उन्होंने कहा कि तुम लिखो, तुम नहीं लिख प्रक्रिती के साहिते थे, उनको भी उसमायत करके इतियास लेखन कर रहे थे, ये एक राष्टवादी चिंतन का एक बहुत बड़ा उधारन है, क्योंकि हम जानते हैं कि इतियास लेखन में किस-किस तरह से तरीके अपना जाते हैं, और अंत में मैं ये बात कहके अपनी बा प्रथित होता था तुश्ट Sergei जाना चाहते हैं जब भी वह कुछ काम करते हैं उसमें सत्य एलाना चाहता हैं, कोई भी कोई दुरागरह, कोई पुरवागरह, कोई भी बाद में ना पढ़ कर, एक जो सच्ची साधना होती है उसके इलिए वह समरपित थे और हम सब के बीच आज वो नहीं है मुझे मैं शब्दों में इस बात को बयान नहीं कर सकता है और इनके नहीं होने से हम सब इतनी बड़ी च्छती से गुजर रहे हैं भगवान उनको अपने सीर्चनरों में अस्थांग दे मैं आप सभी को बहुत-बहुत धनवाद देता हूं कि आपने उन्हे इन बहुता की रूप में मैं मंत्रित करना चाहूँए संजे कुमार यादव साहब को बीबात करेंगे स्वरार संस्थान संचले नाले भुपाल में प्रोफिसर सुरेश मिश्रकाय योगदान इस विशे पर आप बात करेंगे संजे कुमार यादव संपर अगर जुड़े ह आप लोगों ने भी इसमें शामिल किया सुरेश मिर्षाजी से जो सुराज संस्थान की प्रहचान मतलब एक सुराज संस्थान और सुरेश मिर्षाजी बिल्कुल एक ही विक्तित्व को कहा जा सकता है। जो किताब है उससे उन्हों ने शुरुबात की थी 2004 में और उसके बाद 1857 मंडला के दस्तावेच एक वो कुस्तक भी हमारे यहां के उन्होंने लिखी उसके बाद 1857 के उपर मंद्रपदेश के अरणबाफने उस तक जो है काफी चर्चित भी रही और उससे कई लोगों को ता फिरोश्चा वो भी हमारे लिए उन्होंने लिखी शुराज सन्थान के लिए और एक जो है हीरापूर के हिर्देशा जो 1842 के वो उनका बहुत अच्छा और गंभीर काम रहा 2007 में फिर अभी अरुन वागेलाजीय ने जिकर किया था उनीसी सदी में भारत में आदिवास विद्रो उसकुस्तक का भी हमारे लिए उन्होंने काम किया और स्वराज सन्थान के लिए जो कई वर्षों से हमारे साथ जो वारशिक सेमिनार का जो सिलसला उन्होंने शुरू कराया तो उस से इस ग्रुप के तो अरिकांश लोग जुड़े हुए भी हैं और सभी हम लग इसी प्रयास के लिए याद भी कर रहे हैं स्वराज सन्थान में जो उन्होंने सेमिनार सुरू किये थे उसमें दो हुजार सोला में भारती राश्टी आंदोलन्द वाज़ाठा में आधुनिक भारत में राश्टवाद के विबिन आयाम सरदार वल्लभाई पटेल भारती राजनीती, महत्मा गांधी के बाद भी शुमय गांधिवाद, ऐसे मतलब कई सिल्षला उनका स्वराज सन्स्थान के साथ जोड़ा रहा और अदी भी हमारा विचार था कि हम आगे और पीसे बढ़ाएंगे और लेकिन ये हमारा और सभी लोगों का इस गुट से जोड़े ह हमें बहुती हराब समय आया है कि ये हमारा नाता चूल गया और आगे के लिए मैं संजे स्वराज सर्थान इसके लिए मदद करेगा अभी हाली हुए मैं धरमपाल सोचपीट के निजिशक का भी मुझे प्रभार मिला है इसमें भी मैं आप लूंका सहयव करूंगा और यही हमारी सुरेश मरहाशाजी को होगी उनके काम को हमारे साथ بहुत से कामों के साथ जुटे हैं अपरे विस्तार से उनके आप बारे में अभी आप बोलनी सकता चूकि अहाल में जनवरी में में हमारे सा जूड़े थे तो जो जिलेवार हमने शोदकार किया है लगबग 30-40 फुस्तकों को संपादित करके हमें प्रकाशित करने का लक्ष हमने जॉइंटली शुरू किया था और जब वो उसमें भरती हुए 6 अपरेल को तो अपने साथ कंप्यूलर लेके और हॉस्पिटल में गए थे वहां भी उस काम को उन्होंने जारी रखा था 21 अपरेल को जो अंतिम मैंने उसे वाट्सेप में मेसेज किया था उसका कोई जवाब नहीं आए उसका काफी विचलित हो गया अगले दिन मैंने सरंकार जी को फोन किया तो तो वह 22 अपरेल को जो दुखवरी सुचना हमें मिली उसके बाद एक ब्लैंक सा आगया कि विश्वास ही नहीं वाद है कि वह हमारे विचलित है बसी सच्छी सजद्धा अंजलिक साथ में अपनी बाते ही समाप करता हूं आप सभी को इस आयोजन के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद बदाई और आभार भी रख करता हूं कि कि मैं कुछ कहना चाहता हूं डाक्टर संजय यादो जी सब्सक्राइब कोई एक स्मृति व्याख्यान होगर आपको सुरेश मिस्राजी के शुराज संस्थान क्यूर से कोई पहल कर सकते हैं जो वार्सिक हो या कोई एक प्लैन कर सकते हैं आप शुकी वहां पर है अगर वार कि इस बारे में विस्तार से हम ग्रूप में बात कर सकते हैं सुरेश मेमोरियल ग्रूप बना हुआ है वाट्सेट लोग शायर हम सभी उसके मेंबर है अभार सहित मैं प्रॉफसर स्वांकार से पूछना चाहूंगी कि क्या चतरवेदी जी हमारा साथ चुड़ दें हैं सर् जी तो मैं बहुत आदर के साथ प्रॉफसर केके चतरवेदी साहब को भी आमंतित करना चाहूंगी वो इस सत्र की अध्यक्ष्टा कर रहे हैं आप रेटर प्रॉफसर है जबलकूर मध्यप्रदेश से सर आपका हार्दिक अभिनंदन करते हुए आपको अपने वक्ते विश प्रॉफसर के नहां मतिशिद्धा करतिश्वराह नास्ति ये शाम यशक का ये जरामर अनजम भयम मंच पर विराजमान आज के सायोजन में भाग लेने वाले सभी विद्वजन सन्योज का मेगना जी और सभी लोग जो इससे जुड़े हुए हैं बहुत बड़ी संक्या में मैं बात जरा कुछ पहले समय की करूंगा हम लोग तब नौकरी की तलाश में थे डाप्टर शाम सुंदर मिश्रा डाप्टर सुरेश वर्मा में सुरेश मिश्रा जद्यपी सरकारी नौकरी में थे लेकिन चुके नोंने हिस्ट्री में बहुत अच्छे ढंग से एहमें की परिक्षावत की थी हम सब लोगों असनातो कुत्तर की थी तो हम सब लोग और अच्छी विवस्था के लिए तद पर थे तब मेरा पर्चे उनसे हुआ एक दिन वो हमारे जबलपुर वाले छोटे से घर में आये और तब मैं अंदर इस्तनान कर रहा था बार लोटा तो वो एक जो हमारे घर के पहले के कमड़े में गद्दा विचा था उसमें लेटे हुए थे श्याम सुंदर मिश्रों के साथ थ मुझे आश्चर हुआ एक जिससे मेरा कोई पर्चे नहीं जो आज के पहले कभी मेरे घर आया नहीं और वहां करके लेटा हुआ है श्याम सुंदर ने कहा यह सुरेश मिश्रों है उस समय मुझे नहीं मालूं पढ़ा कि सुरेश मिश्रों का क्या अर्थ होता है जो जो समय अबीता वर्ष भीते क्योंतियों मालूं पढ़ा कि सुरेश मिश्रों क्या है तब से लेकर जब तक उन्हों ने अपनी अंतिम श्वांस ली तब तक जबलपूर की मित्तमंदली के साथ उनका बड़ा गहरा संबंद रहा बड़ा आत्मी संबंद रहा उसमें डाक्टर शाम कुछ लोग हम ऐसे थे जो प्राया मिलते थे और जब भी ये मनला जाते और लोखते तो हम लोगों से मिला करते थे आज की इस गोश्टी में मैंने बहुत से लोगों के विचार अभी सुने समय की मर्यादा का ख्याल रखते हुए मैं बहुत संखेत में अपनी बात समाप्त करूँगा तो उनके में बहुत से विश्यों की चर्चा हुई है हम बात करना चाहेंगे उनके उस कालखंड की जब वो स्वयम संघर्ष कर रहे थे कि इरेंद्रे नुक के संबंध में कहा है मैं उनके घर भी गया हूँ उनके पिता जी माता जी के दर्शन में ने पिये उनने सो साथ और हिक्सक में तब से लेकिन एक बार मंदा जाना हुआ सुरेश मिश्राप के व्यक्तित्व को इतिहास के डाइरे के बाहर भी देखने का परियक्ति करना चाहिए चोटे व्यक्ति नहीं थे वो किसी विश्य के प्रफेसर मात्र नहीं थे हम भी अपने अपने जिश्यों में अपने अपने क्षेत्रों में काम करते रहें उससे कहीं बढ़े थे वो बहुत बढ़े थे और उनके कुछ गुण ऐसे थे जो गुण आज दुरलव हो गया है आप लोगों में से कई लोगों ने चर्चा कि पहना गुण उनका ये था हास्मुख होना एक पूछने के बाद हमारा नाम किस्टू था और उनका नाम सुरेश था कहीं गंगा थे और कहीं शियाम सुंदर थे ये हम लोगों के नाम आपस में चलते हैं किस्टू क्या हो रहा टेलीफॉन पर बात हो रही है वो हैं यहां भौपाल में और मैं हूँ जबश्पुर में चो कि सुरेश मिश्टा ने अपना अस्टित्व अपनी रचना धर्मिता से बनाया था अपनी सिजन सक्ति से बनाया था अपने द्यक्तित्व की विराचता से बनाया था इसलिए उनके मन में पहला वाक्त जो अभर कर आता था वो यही था क्या कर रहे हो और क्या कर रहे का अर् जैसे उसके अलावा प्रत्येक मित्र की शमता का पूरी तरह से अंदास्था उनके पास एशियाटिक सोसाइटी के पास से उन्होंने एक पुस्तक बिलवाई और वो पुस्तक संस्कृत की पुस्तक उन्होंने मझे भेजा और कहा कि सुनू इसको जिरा देख लो और अगर यह कुस्त में क्या करना है हमारे कुछ काम की चीज़े की नहीं मैंने वह पुस्तक पर ही और पढ़ने के बाद उनको उत्तर बेजा कि यह नहीं क्या पुस्तक है हम लोग इसके साहित द्रुशन के विद्धारती हमारे लिए कर्मकांड की पुस्तक है बहुत बड़ी मात्रा में प्राप तो होती है इनका कोई लोग ने उन्होंने का इसकी भूमिका में कुछ लिखा है मैंने का मैं इसका नाद भी अनुवाद भेज दिया इस तरह से हम लोगों की अकादमिक चर्चा नेरंतर होती रही है उन्होंने मुझे पहंचाना हमारी अंदली को पहएचाना और हमने सुरेश को पहएचाना जब इस अब सुरेश आते या मिलते यह हम वह कुल में हातेश सर की कर्मचारी थे तब पहली बार में उनसे जबलपर में错 सब्सक्स करेंजा मैं वह पाल पहुंचा जोटा से मकान में साव चिटी नहीं हम लोग पहु अभी तब सरकार ने निकाला हम लोगों ने टॉप किया मैंने भी तो टॉप किया सरकार जब करे दी तब करे दी अपने लोग बैठके यह बात करें कि हम लोग क्या कर रहे हैं इसकी चिंता सुरेश को अधित्ती समाज क्या कर रहा है इसकी चंता नहीं सरवकार क्या कर रही है सब्सक्राइब है। कि हम कुछ पढ़ लें पुछ कर लें हम लोग थोड़ा पीशे रह गए लेकिन शुरूर इस आगे बेढ़े उमेश आगे हैं उमेश को मैंने बच्पन से देखा है उनके घर गया हूँ जब भी सुरेंश मिले हैं या बात हुई है तब एक ही चिम्ता उस व्यक्ति के मन में थ कि कोई भी व्यक्ति हम से पर्चित हो लिखे पढ़े हमारी पतनी का एक उपन्यास परकाशित हुआ मैं एक दिन टेली फोन पर ऐसे ही कह दिया कि उसका हमको करवाना है लोकारपन मैं किसी को ढूंब रहा हूँ दूसरे दिन फोन आ गया मैंने तीन नाम ते किये हैं तुम से बात कर लो और तूम जिस से का होगे मैं उससे बात कर लूं गया और इसी तरही से काम होते रहने चाहिए ये दूसरे के सितषए की चिंता हर एक जक्य के में नहीं होती हैं आज के स्वार्थी युग में इस भी जोमे ये दूसरे के साथ खड़े होना एक। यहाँ में उसकी चरचा आप लोगों ने की है और कैसे चरचा मैं सुन रहा हूं, वो भी की है और हमने नई सेिर्ज से सुरेश मुष्र को पेंचाना हैं, हमने पेंचाना है कितने बड़े एतियाज के विद्वान थे, पेंचाना है क्यूंकि विद्यार्ति उटी किसे बड़ी गरंतों का लोका आरपन हुआ था उसमें हम दो जबलपुर से सुरेश वर्मा और हम दोनों आए थे दो मित्र मंगली के लोगों उपर ते थे और उस समय हमने एक ध्यक्ति का सम्मान कैसे होता है हमने शेकणों संमान देते हैं बड़े-बड़े लोगों के पद्पर पर परिष्छिद लोगों करे सम्मान देते हैं लेकिन जो आपने चीवन में ना पहले देखा था और ना देखने की संभावना पंदि लगी हुई थी और केवल इसलिए नहीं कि सुरेश मिष्रा परचित परिवार के बड़े हैं विद्वान है है सहाया कि इसलिए नहीं बल्कि इसलिए कि सुरेश हमारा है हमारे परिवार का है हमारा अभिन है और इसलिए जब सुरेश का जाना हुआ उसके दो दिन पहले बात हुए दो दिन पहले उसके पहले पांचे दिन पहले बात हुई थी बिमारते बताल में भरती थे अवाज बड़ी कंजोर आ रही थी सुरेश वर्मा और हम दोनों पास-पास बैटे थे सुरेश ने कहा वर्मान एक तो पर हम लोगों को संदेव हो गया जिस आदमी की आवाज गडगड़ा आती आती है पूरी तरह से इस पत्ट होती है वह सादमी की अवाज अतनी दुर्बलत से हो गई दो दिन बात पता लगा कि सुरुष हमारे मीश से चला गया और इसलिए आज शिद्धानजली सभा है मैंने प्रारम में एक स्लोग कहा और स्लोग का अर्थ है ऐसे व्यक्तियों की जय हो जो करती हैं जिन्होंने जीवन में बड़े काम किये हैं और सब कुछ मुर्जा जाए पर उनकी हिर्ष की बेल कभी मुर्चाने वाली नहीं है और यह जो पूरा आयोजन है इसने जो ब्रहत दू ले लिए जिस उतकंठा उस नहीं के साथ लोग इसमें जुड़े हैं वो इस बात का उदारन है कि सुरेश मिष्र कहां कहां बैठे हुए थे किसके किसकी मन में बैठे थे मैं ज्यादा बोलना नहीं चाहता देगना जी ने पहले भी कहा समय बहुत हो चुका है बाते लोग स में आंत होना चाहेंगे बोलना नहीं चाहेंगे तो इस पर हम ऊफ्रश सके को अंगे पहल को छाले है Co शुम अम वाुत पिले प्रायों करना सभुषव तुपैस्टनों काैकम दूसे बात और अन्ट की महीं और यह को शले Concept का शुषभ और का सभींद मेरे पासिए कदाचित मैंने अधिक से में ले लिया आपका कारगन चार बज़े होने वाला था चार बज़ का 35 हो गए आप लोगों को साधुना उनके परिवार को संबेदना जिन लोगों में उनके प्रति सद्धाव विप्त किया है भगवान उनका कल्यान करें और उनके अंतकरन महापु अधिक से अधिन नमित्र जिस्टे हम सुब्दुप्ती सारी बातें करते थे उसके आज लरने पर हमें ये दिन देखना पड़ रहा है यह मुनिये उसे जान देखना पर रहे हैं परम समानिये आप मुझे सितुछ प्रानी से माफी मांगकर मुझे शर्मिंदा ना करें मैं आप से हाथ जोड़कर माफी मांगती हूँ आप इतने भावुक हो रहे हैं और अपने आपको घिसा पिटा बिल्कुल भी ना कहें सर आप हमारे लिए सम्मानिये हैं बहुत आदर के साथ नहना चाहूंगी कि आप हमारे मारक दर्शक हैं हमारे गुरू हैं आप जैसे विद से डॉक्टर चारू कटारे को यदि हमारे बीच जूड़ी हूई हूँ तो वो इस मंच से अप्चारिक धन्यवाद ज्यापित करेंगी डॉक्टर चारू मेरी आवाज आ रहे हैं आप जी सर्व प्रत्रम शत्र में उपस्कित सभी विद्वजनों को मैं अभिवादन करती हूँ प्रोफेसर सुरेश मिश्र जी की याद में हो रहे इस अकादमिक सत्र अकादमिक कारेक्रम के दूसरे ट्रिब्यूट सत्र में मुझे अभर प्रदरशन का दाईत्व सौपा गया है उन्होंने मुझे अपने शोध कारियों को प्रकाशित कराने में बड़ा प्रोथसाहन दिया ग्रविज्ञान में से भी उन्होंने कुछ चीजे ऐसी इतिहास से जोड़के बताई मुझे कि मैं मतलब आज चकित रह गई मैं आज ट्रिव्यूट सत्र की अध्यक्षता कर रहे है डॉक्टर केके चतुरवेदी जी विशिष्ट अतीथिगन डॉक्टर विजय भादुर जी विरेंद्र मिश्र जी प्रद्युम्न भट जी के प्रती रदय से आभार व्यक्त करती हूं कि आपने इस कारिक्रम के लिए महतुपूर्ण समय निकाला और सुरेश मिश्र जी के विशय में महतुपूर्ण जानकारी देते हुए उनके प्रती अपनी भावान जली प्रस्तुत की मैं रिपोर्टियर अनिल परिहार जी और संचालन कर रही डॉक्टर मेगना शर्मा जी को भी धन्यवाद देती हूं कि आपने सत्र को बहतरी इन ढंग से संचालित किया बहुत-बहुत धन्यवाद जी आपका बहुत-बहुत आभार मैडम और आगे की गतविदी के लिए प्रफसर संजे स्वनकार जीसे मैं चाहूंगी के वे मंच सम्हा लें और आगे सत्र को संचालित करें बहुत-बहुत साथ वाद मैगना मैं आपने बहुत ही खुपसूरती से सत्र का संचालन किया यह दिए हम लेट हो रहे हैं और उसमें सुभाविक यह विलम दिखाई दे रहा है समापन सत्र की और भी हमें जाना है लेकिन इस बीच में एक और इवेंट है जिसको मैं जल से जल यहां पर संचालित करना चाहता हूँ और वो इवेंट यह है कि CIHRF की यह परंपरा रही है कि हमारे जो इत्यासकार साथी इत्यास विशे से संबन्दे साथी हमें छोड़ कर चले जाते हैं उनको याद करना हमारा पर्म करतव यह पुनीत करतव होता है और इसी वजह से अभी अप्रेल माह में हमारे जो पांच इत्यासकार साथी जो हमारे करीब थे हमारे CIHRF से जुड़े हुए थे अचानक से कोरोना की वज़े से हमें छोड़ कर चले गए सुरेश मिश्य जी के अलावा पांच इत्यासकार साथियों को हमें याद करने का ये एक उचित आउसर जान पड़ रहा है लेकिन साथ ही उन याचना करते हुए कि तीन-चार मिनट से अधिक न लें क्योंकि समापन सत्र भी होना है वहाँ पर भी हमें समय लगेगा तो मैं इसी निवेदन के साथ सरप्रथम बुलाना चाहूंगा विने शिर्वास्ताव जी को जो की स्री नटनागर्शो संस्थान के निदेशक पूर राणावत जी जनकी डेथ हुई थी और वो हमें छोड़कर चले गए थी उन पे विचार व्यक्त करने के लिए मैं विने शिर्वास्ताव जी को आम अधिक करना चाहेता हूं आधनिया विने शिर्वास्ताव जी दन्यवाद संजय जी डॉक्टर मनोहर सिंग राणावत दस अपैल 2021 को हार्ट फेल होने की वज़े से हमारे बीच नहीं रहे एक लंबी शोड यात्रा नोंकी है और नटनागर शोड संस्थान के वो सुधार्थी भी रहे हैं और वहाँ पर लेक्चरर भी रहे हैं और बाद में उनको प्रोफेसर का स्किल यूदिसी के इस अफिल्दा था और वहाँ के डिरेक्टर भी रहे हैं और आखरी में जब उनकी डेट वींस समय वो चेयर्में से के पत पर थे और लगबग 43 वर्ष लंबा उनका अकेडेमिक केरियर था और इसमें कई संस्थाओं के वो अध्यक्ष भी रहे हैं उनिस जुलाई 2012 से 31 जुलाई 2019 तक उन्होंने नटनागर शोड़ संस्थान के डारेक्टर का पद्र सुशोभित किया था 2011 से लेकर के अंध्यू परियंत वो विद्या केरियर रिसर्च फांडेशन और सेंटर इंडिया जनल आफ इस्टोरिकल रिसर्च के वो फाउंडर मेंबर थे संस्थापग सदस्थे, संद्रक्षक थे, मेरे गुरू है, मेरे मारत दर्शक है, मेरे पिरणा सोथ है, गाइड है, फिलोस्फर है और मेरे अपने संस्थान के वो फाउंदर मेमर हैं, उसके प्रनेता हैं, शुपचिन तक हैं, तथ्यकून और शोद परेकूंती पैनिक दृष्टी है, सूर्सिस के उपर फोकस्ड है उनका इतिहास लेखन, हत्यों का आकलन, समसामाईक परिस्थितियों के साथ उचित आकलन करते हुए लिखना उनकी मौलिक शैली थी, पराथमिक शोदों का परिक्षन करके लिखना, उनका अपना दरश्टिकों सबसे प्रथक्ता, ततकालिन साम किस्थिति का आकलन, वो मूर्तिकला और कित्रकला से भी करना जानते थे, तक्तर राणावद जी ने अपनी जीवन की महत्वपून पुस्तकों का स्रजन अपने युवावस्था में ही कर लिया था, लगभग चालिस से पैटालिस वर्ष पूर उनकी जो यादगार पुस्त मालवा और राजिस्थान किहास के कत्ति पहलू उन्नी सो तेरासी में और कवीराज संग्रह उन्नी सो इनकी इनकी जो लगभग उन्नी सो सततर से लेके उन्नी सो पिच्चासी के बीच में प्रकाशी थी, उनकी ग्यारा रेफरेंस बुक्स, 20 एडिकेट बुक्स, 63 रिसर्च पेपर्स, 8 बुक रिव्यू और दो अंतराष्टी बाइग्राफिकल पब्लिकेशन उनके हुए हैं, दो उनको अंतराष्टी सम्मान भी मिले हैं, साथ महत्वपूर्ण अवार्ड उनको मिले हैं, राणावदी का संपूर्ण धीवन नटनागर शोध संस्थान की सेवा करत दक्तर मनोहर सिंग राणावद 1997-1997 के दौरान मेरे शोध गुरू बने और मेरा शोध का विशय बक्तर सुरेश मिश्या जी ने बहुत मिनितों के बाद, बहुत डिसकेशन के बाद फाइनल किया था अफीम प्रिशी का इतिहास, और इस विशय पर उन्होंने कहा था कि इस शोध परग बिश्टी के साथ इतिहास का तकहरा जिसको को कहते हैं, A, B, C, D, सिखाने का प्रियास किया, एक एक फुटनोट को बारी किसी चेक करवाने का काम उन्होंने किया, डक्तर सुरेश मिश्या जी मेरे लाइफ टाम गुरू हैं, और मनाहर सिंग रानावत मेरे अर्पित करता हूँ, अपनी शद्धानजली अर्पित करता हूँ, और यह उम्मीद करता हूँ कि इनका आशिरबाद हमें हमेशा मिलता रहेगा, इन्होंने जो एक लकीर खीची है, शोध की, उस लकीर तक तक तो हम नहीं पहुंच सकते, लेकिन प्यास करेंगे कि उसी दि वी कि सिर्वन को बनाकर चले हैं, कंधों में आसमान को उठा कर चले हैं, एह दे कोई जाकर घणी रातों के तमस को सूरज हतेलियों में उगा कर चले हैं, वाकिफ कहां था जमाना हमारी ऊडान से? वो और थे जोहार गए आसमान से. इनी पंक्तियों के साथ डok्टर मनोहर पूरी श्थान जाली उनकी शीचर्णों में घैंगे। दोनों का कार लक्ष एक, लेकिन दोनों का कार करने का तरीका बिलकुल अलग अलग, दोनों का कारक्ष तर बिलकुल अलग अलग, एक छोटा से एक्जामपल के साथ मैं आपनी बात यहां समात करूंगा, जब बलकुर के राश्ट्री शोट सेमिनार में संजे आप भी मेरे को याद कीजिये जब रात को ग्यारा बजे के बाद हमारी घूश्टकी हुई थी और सुरेश मिशा साथ बने शहजादा फिरोज पर अपनी बात की ती उस समय शहजादा फिरोज पर काम कर रहे थे in उन्होंने एक दो पत्रों का उन्होंने जिक्र किया था और उसके बाद मनाहर सिंग राणावद जी जो की नटनागत संस्तान के डिप्टी डारेक्टर थे उस वक्त उन्होंने एक के बाद एक लगभग 35-40 पत्र मुझवानी सुना दिये थे और हम सब बच्चों की तरह बिल मॉविल पढ़ता है और मैं उस वक्त कायल हो गया दोनों की सनती का कि बातों-बातों में गोस्टियों में मजाक में भी वो इतिहास के उन दुरलव पत्रों का जिकर कर रहे हैं धन्य उनकी दृष्टी इतिहास की पैनी दृष्टी और इस इसी मशाल को आगे जलाए रखन हम सब की नेतिक सिम्मिदारी भी है शी चलनों में शत्षत नमन और संजय जी को बहुत-बहुत धन्य बाद सादू बाद हम सभी डॉक्टर मनौर सिंग राणावज जी को अपने सदासुम अनर्पित करते हैं उन्हें याद कर रहे हैं और इसी कड़ी में मैं अपने साथी मदर प्रतेश इतियास परश्ट के सचिव डॉक्टर नवीन गिडियन जी को आमंतरिद करना चाहूंगा प्रफिसर राह Maan अली जोगि प्लाचिन बारतीयास के जाने वाने ट्यासकार थे वो चले गए हैं नवीन गिडियन साथ इस विशाय में कुछ आपने भावांजरी त्सक्रक्ट करने वाले हैं कुछ सथ कर लेजे सर्थ माइक अन्म्यूट कर लेजे अप सभी को प्रणाम करता हुँ लेजियन से नथे एपक्रिय से एप का लेजे अचियून आप सभी को पर नाम करता हुँ लेजियून आप सब्सक्राइच की बहुत है बीजियून as we all have gathered here in this national conference on remembering historian Suresh Mishra along with many other great historians my entire being bows down in reverence and gratitude for these great scholars especially at the feet of my great guru dr. Rahman Ali even though words can never be enough to sing the glory of a group yet it should not be left unsung so I extend my heartfelt gratitude to dr. Sanjay Swankar for organizing this conference and keeping a session for tribute to other historians also I am thankful to him for giving me an opportunity to offer my humble and loving tribute to my guru the great scholar of Indian architecture dr. Rahman Ali we all know that at present the corona pandemic has tormented the entire world it has taken away our loved ones from us and caused great grievance in practically every family very specially the month of April has been extremely painful it has taken away some of the great personalities of the world of history of India among them some were close to me like dr. Ram Kumar Ahirwar who passed away on 8th April then dr. Manohar Singh Ranavat on 10th April then dr. Rahman Ali on 12th April then dr. Suresh Mishra on 22nd April then dr. SN Mishra on 29th April and lastly dr. Suthir Trivedi who was the first PhD scholar of dr. Rehman Ali passed away on 16th May 21 apart from these scholars we have lost many other great personalities to corona now I would like to share something about dr. Rehman Ali dr. Rehman Ali was born in June 1943 in a village called Chenkapur Siswa in Gorakhpur district Uttar Pradesh it was here that he got married with Habibun Nisa and had two children but as destiny would have it killed in property dispute of his family mostly people know that he had no issue but I know that he had two children even then all through his life he never discussed about a full incident to anybody this was his greatness and his strength to endure I came to know about the said event in 1983 when I was doing my PG from Mrs. Ali who was like a mother to me and today I am sharing this with you all Dr. Rehman Ali obtained his PG degree from Gorakhpur University in 1965 then he joined the Advanced Center of Archaeology Dickon College Pune and obtained his PhD degree under the supervision of world-renowned Padma Bhushan Professor HD Sangalia from Pune University in 1972 then he joined as lecturer in in Prachiniketan a post graduate center of Indology and museology Gopal Madhya Pradesh from where I have done my PG he was in Madhya Pradesh thus nearly dozen of books on the temple architecture of central India are in his credit beside these books more than hundred research papers contributed to national and international journals by him after joining Vikram University he successfully conducted many archaeological explorations and excavations he excavated Chaikulithic sites and his published and then published their detailed reports more than 25 scholars have been awarded PhD degree under the supervision of him after achieving the age of supermutation he retired from the the post of professor and head department of ancient Indian history culture and archaeology Vikram University Ujjain and then he was chosen as a member of ICHR and was engaged in pursuing the research projects I wish to express my deep reverence to my guru Dr. Rehman Ali who was my teacher mentor and inspiration I owe all my success and achievements to him he laid the foundation for the endless success endeavors of my academic and professional journey his love care guidance academic expertise timely admonishments and passion for learning are the beacons of life not only for me but for everyone who came into contact with him he has touched our lives in so many ways he lived well and taught us to live well his glory is such that there is no limit to what I can go on saying about my guru but I would just like to summarize and end my words of tribute in the following lines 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 my words my words of tribute in the following lines my words my words for peace my words my words my words and मैं आज अपनी पाद डॉक्टर अहिरवार के संबन में कह रही हूं, दो शब्द कह रही हूं, चले जाते हैं कहां चलते-चलते, कभी मिलेंगे नहीं, अब हमें अब कभी भले ही करते रहो कितनी आप चलते-चलते. डॉक्टर अहिरवार एक ऐसी शक्सियत जिनसे मैं बहुत वर्षुल से संपर्क में रही, बहुत मददकार, बहुत सारदय, बहुत ग्यान और हर काम को निष्ठा पुर्व करना. तो ठीक है, रख्यों एक ऐसी बात है, पर आज समय उनका चले जाना, निष्ठी सबको बहुत अधिक अख्रा है, क्योंकि कुछ अंदाज ही नहीं था, वे एक व्यक्ति नहीं, बलकि स्वयम एक संस्था थे, आज समय कोरोना महमारी में बिना आठ के चले जाना, निष्ठी अचंबित करने वाला है, उनका कारेशेत्र अत्यांत्य विस्त्रित था, और वेहवारिक धरातल पे वे विक्रम परिशेत्र में अत्यांत्य लोग प्रिये थे, वे बहतर संगठक, निड़नायक भूमी का अधा करने वाले दहरेशील, बहतर वक्ता और विद्यार्थियों क अधाने वेज्टी थे, उनकी कुछ बहुत बढ़ गया था कि वे उम्रेशेत्र में अर्था डिपाट्मेंट में आ रहे थे, जबकि किसी को यह अंदाज नहीं था कि उनका स्वास निरध तक गिरता जा रहा है, संक्रम अधान बढ़ गया था, कि वे उम्र त्रेपन में हम अपने परिवार से उनकी बच्चियां बहुत छोटी हैं दो बच्चियां और इतियास जगत के लिए भी जो नुकसान हुआ है वे हमको छोड़कर चले गए आपको जन्म 10 अगस्त 68 में जबलपुर के जपनी नामक ग्राम में हुआ था वे बहुत ही गरीब परिवार को करते थे जिसमें प्लेगरिसम था और वे विक्रम विशिद्याले उजयन में अधिश्चाता विद्यार्थी कल्यान नीदेशक शारीरिक शिक्षा और क्रेड़ा विभाग पुस्तकाले अध्यक्ष महराजा जीवाजी राओ केंद्री पुस्तकाले और समन्वयक इगनू इ उनके इतनी सारी जिम्मेदारियां के लिए वे पूरी तरह से कटब विनिष्ठ थे आपने जीवन विज्ञान को समेटी आप और आपकी किर्थी अक्षय जीवी हैं हम सब के लिए आपका जीवन किसी पारस्मणी से कम नहीं हैं सत शील विन्य और दानशिलता का ग्यान जो हमें आप दे गए हैं उसको हम बरकरार रखेंगे और ऐसे शद्धा सुमन हम उन्हें अर्पित करते हैं और उनकी जो किताबें हैं वो राउंड आप चालेस हैं मैं कुछ के नाम पढ़ रही हूं जैसे अजयन की व्यावसाइट परंपरा मालवा की बौधा संस्कृती सिहो जिले में बौध धर्म, उजैनी में बौध धर्म, उजैनी की बौधनारियां, उजैनी के बौधाचारे, संत रविदास, जीवन एवं दर्शन, भारती संस्क्रती विविधायां, भारती कला के विविधायां, मध्रप्रदेश में जैन पुरातत्व, भारती सहित एवं कल गौन्ड लोग देवी देवता, भारती लोक संस्क्रति और पुरातत्व, महाकाल और सिहस्त, अजयन के गौरवशाली इतिहास, शिल्पियों का इतिहास, त्रिपुडी के मुर्तिकला, सिहस्त महापर्व, और मद्यप्रदेश में बहुत धर्म ये जिसकिया उन्होंने विमो सब्सक्राइब करें, अपने अपने स्वयम के जेब खर्ष से उसको पैसा देते थे, और वो उनके कम्पुटर के काम किया करती थी, वो पच्ची अब पीएश्टी कर रही है, इसके अत्रिक अनेका नेक ऐसे उदारन है, कि उन्होंने बड़ी-बड़ी महती जिम्मेदारियां यू हसते खेलते अपना ली, ना शब्दों तो कभी आता ही नहीं था, मैंनोंने अपने कॉलेज में इन्वाइट किया था मादव कॉलेज में कि सरा के लेक्चर दीजिएगा, तो उन्होंने यह नहीं बोला कि मेरा स् करके चले गए, आसा में चले गए, तो हम सब इतिहासकार उनकी रिक्तता महसूस कर रहे हैं, और उनको शदान जली दे रहे हैं, और अब इसी सत्ते के साथ हमें जीना है, जै भारत, जै धन्यवाद. बहुत धन्यवाद, अल्पना दुवाशन है, हमने बहुती प्रतिबावान साथी को खोया है, डाक्टर रामकुमार एर्वार जी के रूप में, और C.I.H.R. उनके प्रती सर्दा सुमन अर्पित करता है, इसका मैं डाक्टर लंजना जैन को जैवलपर से आमद्रित करता एक अन्य हमारे साथी प्रत्यापक, कैसर मिश्रा साथ की डेथ हुई है, कोरोना काल में, और उनको सर्दा सुमन अर्पित करने के लिए रंजना जैन मेडम अपना अउद्बोधन देंगी, उनसे अन्रोध है कि तीन-चार मिनट में ही अपना अउद्बोधन समाग करें, ड पर अलग से आप से लड़ूँगी, और इस समय में सरके बारे में तो कुछ कहने किस्थिती में हूँ ही नहीं, सुलेश मेश्र जी की, मैं अधरणी और डॉक्टर एशनल मेश्रा जी को स्रध्धा सुमन अर्पित करते हुए कहना चाहूंगी, उनका जो एक तयार किया और अनेको चात्रों के प्रेंडना स्रोत, एबं उक्त विभाग के विभाद ध्याजक्त पद से 2020 में सेवा नवरत हुए डॉक्टर एशनल मिश्रा का कारेकाल उप्रब्दियों से भरा रहा, आपका जन्मपंद्रहा आगास 1955 को हुआ था, मुलताह भुपाल के रहने वाले शरी मिश्री जी के प्रात्मेशिक्षा मद्द प्रदेश में, इसनाथ कोतर शिक्षा चाथिस गड़ के रायपूर में, रायपूर विष्विध्याले से हुई, डॉक्टरेट के उपादी उरोन बरकतुल्ल विष्विध्याले भुपाल से प्राप्त की, उच्छी भारती प्रात्तो सर्वेक्षन विभाग में कारेड़ात रहे थे, बोलकुंडा ओनालंदा आधिक उत्खरन कार में आपकी विशेज भूमिका रही, तत्पष्चात आपने अपने माह की प्रेड़ना से अध्यापन कारी को अपनी व्रत्ती बनाया, प्रारंभी में आपने 40 वर्ष के कारिकाल के दौरान, रीडर, अपने विभाग के अध्यक्ष, इसके साथ महीं अंग्रेजी विभाग के भी अध्यक्ष, उर डीन के पत्पर, सुभायमान रहे, आपने प्राध्यापक संग के सचे बवपैठक्ष पकि दायचुपा भी निरवहन किया, आप मद् प्रदेश उच्छ न्यालय की कमेटी के अध्यक्ष रहें इंटेक के संयुक्त तमनवयक तथा स्मार्ट सिटी टुरिजम बोर्ड के सदस्य रहें आप वन स्वर शोध पत्रिका के संस्थापक सदस्य एबं संपादक रहें तथा वन साहित अकादमी के वर्ष्ठ उपाध्यक तुपद के दायतुका भी आपने निर्वहन किया आपके निर्देशन में लगभग तेईस विध्यार्थियों ने शोध कारे संपन्ने किया इसमें इनोंने गाइड और को गाइड के रूप में अपनी भूमिका के निर्वाह किया एक डिलिट भी आपके एंडर में हुई ह आपने लगभग 32 उत्खनन कारियों में हिस्सा लिया था आपके नेत्रत्व में जवलपुट जिले में पाटन, ककरहटा, ठेरन नदी, गौर नदी, बेन गंगा नदी, इनके तटपर उत्खनन कारी किये गए, साथ में बेड़गाठ छेत्र में भी उत्खनन कारी किये उन्होंने मासरोस्वती की सेवा की और भावी पीडी को मार्ग दर्शन प्रस्तूत किया, इसके साथ में इनको भी कोरोना हो गया था, थोड़े समय वो हॉस्पिटल में एडमेट रहे, बिल्कुल ठीक होकर के घर जाने के स्थिती में ही थे, लेकिन शायद उसमें कुछ र प्रक्तस्राव होता है नाक से और उसके बाद उनके देह जो है वो अनश्वर हो जाती है, उनके धड़कन रुख जाती है, तो दिनांक 28 अप्रेल 2021 को आपका कोरोना की बज़े से ही नेधन हो गया, रेटायर्मेंट हुए उनको चार्चे महीने ही हो पाए थे, मात्र अवस्था उनकी थी और इस प्रकार से जवलपूर से एक ग्रेट आरिकलोजिस्ट का जो है वो अन्त हो गया और आब हम उनके मार्ग रशन से वंचित हो गया है, मेरे गुरू थे, मेरे गाइड थे, उनके लिए मैं वेक्टी का तुरूप से अपना सुद्धा सुमन जो सरदानजली अपेत करते हैं हमारे बीच समापन समारों के मुख्याते की माननीManoar शृवास्तर जी वायं याजयान्त हो गया है, मैंने हार्दिक स्वागत करता हूँ और CIHRF के द्वारा जो सरदान जिली सत्र चल रहा है, ट्रिब्यूट सेशन 3 चल रहा है, उसके अंतिम पड़ाओं पर मैं डॉक्टर जिब्रील को याद करने के लिए, जो कि CIHRF के साथ जुड़े हुए थे, मैं डॉक्टर अलिगर्ण मुस्लिम उनिवर्सिटी से के विशे में यहाँ पर हमारे साथ्यों को आउगत पराएं और उन्हें सिरदास नमयर्पित करें, बस केवल समय का द्यान रखना है याकुट सार, टीन चार नम्यूट पर अपनी बात को समादें कि या कुछ साब माइक माइक करिए या कुछ साब माइक करिए माइक करिए आपका माइक मुट है आपका माइक मुट है या कुछ साब आपका माइक मुट आ रहा है या कुछ साब आपका माइक मुट करिए या कुछ तक्निकी प्रॉब्लम हो रही है माइक मुट करिए या कुछ साब आपका मुट करिए या कुछ साब रहा है या कुछ से अनिगर्व में कुछ बोलने का मुझे मुझे रहा है मैं डोक्टर जिब्राइल साब की बात कर रहा हूं डोक्टर जिब्राइल अ मेरे बहुत ही घनिश्वित ते हाला कि मुझे उम्र में 20 साल सुटे थे लेकिन मैं हर मस्टेक ऊपर हर कोई भी प्रॉब्लम आती थी एकड़मी के एडिस्टिटी उन सब में में डोक्टर जिब कोटे से गाउं में प्रेदा हो रहे और यूपी बोर से इन्होंने हैं और ट्रेल्ट दोनों सक्षाएं पास किए उसके बाद इन्होंने बीए और में अलिगर्ज मुस्टिटी से किया है और राजिस्थान के रहने वाले रोकटर बीएल भादा जो वहाँ पसर रहे हैं अलिगर्ज मुस्टिटी में उनके निर्देशन में इन्होंने अपना प्यस्दी वर्ट किया है और इस प्यस्दी वर्ट को आगे बढ़ाते हुए इन्होंने कई काम किये लेकिन इसने वो फूरकर के गिली के चले आए और शिवाजी कोलेज में इन्होंने फ़राया है इसके बाद आपके जून दो जार पंद्रा में डॉक्र जिब्राईल अलिगर्मस्टि में असिस्टेंट प्रफसर के पर पर मनों बहुते हुए और उन्होंने जून दो जार पंद्र जून दो जून किया जिब्राईल ने अल्प समय में चार कुस्तव का परकाशत करवाया है अपने उसके राइटर है एक किताब इनकी है एक डेमोग्राफी और राजस्थान 17-19 सेंचुरी जो मनोहर बुक्स बहुत ही रेपूटेड पब्लीशर है वहां से पब्लिश हुई है और यही किताब रेटलेज जो लंडन में है वहां से प्रकाश हुई है जो कि राजस्थान के वाटर मेनेज्मेंट और वाटर सोर्सेज चेंट प्रकाश डालती है इसकी किताब इन्होंने एडिटेट बुक है डॉक्टर जिब्रैली की जो जल जीवन और समाज यह भी एनई बुक्स से परकाशिक हुई है और इसमें भी काफी करिब पांच सुट प्रापेज की किताब है यह तो काफी इस्टोरियन कुर्मेंट जो रहा है उनके विचारो यहां की जो पांडू लिपियां थी उनको सामने रखते हुए और यहां पर जो एक काफी पुरानी जो उनका संक्लन करके और इस किताब का इन्होंने को लिखा है एक वह किताब इनके आने वाली थी लेकिन अभी वह डुलभाग के सा भी नहीं आ पाई है और इनके एंडर में एक वेस्टी हुआ है जो लड़का बंगाल का था उन्होंने उसके ताब को परकाशित करवाया है और जिब्राइल बहुत ही प्या करना था यह कि मुझे बहुत ब्रिल्लेंट और बहुत ही ब्राइट श्टार्ट है लेकिन कोरोना वाइरस ने अज समय उन अजिब्राइल की मुझे होती है और मैंने अपनी फेमली मेंबर आप लोग सब अब यहां से अलीगर से चोड़ अलीगर में अब रहने का कोई मतलब नहीं है कोई जूची नहीं है कोई यहां पर कोई दिल्चस्प में रह रहे हैं तो तो मेरा एक राइट हैंड जिसे रहन चाहिए वो चला गया और दिन में अगर हम तीन बार नहीं मिलते थे तो यह लगता था कि हम आज उन से मुलाकात ही नहीं सुबर शाम दोपर और रात को भी वो मेरे घर आके थे और मेरे घर आके हम एकेडिमिक किसके सब्सक्राइब होता था और इसके साथ है कई ऐसे मसले पर्सनल भी थे और कई अकेडिमिक मसले भी थे और डॉक्टर जिब्राइल सीता महुप के रेगुलर प्रतिभाद पार्टिसिपेट करते थे और डॉक्टर स्वनकार साब ने एक बार उनको बुला करके गवालियर में उनको सम्मान निर्विक किया था और वो सम्मान का मु सम्मान कार साब ने मुझे भी वालियर बुलाया था एक संगोष्टी थी जिसमें डॉक्टर जिब्रेल भी मेरे साथ थे मिश्ण साहब के बारे मैं दो शब्द में कहना चाहूंगा कि मिश्ण साहब वाकई में विजबाहून थे बड़े प्यासकार्ट है उनसे मेरी मुला कि उनसे मैं संपर्ण भी करना चाहा था कि elephant पुलाया शब्द में गरे डॉक्तर को शर्दधान के लिए लिए की औरने गहार साथ मत्तर medium and और उनकी आत्मा को मुख्ती परदान करें धन्यवास प्रणकार साथ और जो मुझे आपने वक्त दिया है इसके आपना बहुत बहुत धन्यज़ाना नमस्कार शुक्रिया याकोब बली साथ ड़क्टर जिब्राइल के प्रती हम सभी सद्धान जली अरपित करते हैं और अब चुकी समापन सत्र की और हमें आगे बढ़ना है हमारे समापन सत्र के लिए मंच के सभी आधर्णी यह अतितिगर्ण यहां मुझूद हैं और मैं इस सत्र के कि लिए आए और समापन सत्र को संचालित करें ना अवां कि मैटम अन्मिट करें को कि मैं अनन्मुट कर.. अन्म्यूट कर ये प्लीज आप सुन पा रहे हैं आप में जा रहे हैं आपके जे जे सभी को नमस्कार Remembering Historian Suresh Nishra Theory, Practice and Documentation दो दिवसी नाशनल कॉन्फरेंस का ये अंतिम पड़ा प्रेमितिम चरह है और इतने आज जो चेर हमारे साथ है जो डायस हमारे साथ है इस वेबिनार में इस कारेकरम की अध्यक्षता कर रहे हैं डॉक्टर पूरन सहगल चीफ पेक्टरन C.I.H.I. डिरेक्टर लोग संस्कृति अनुस्कान मनास्ट चीफ गेच करूप में खीरी मनोज शिरिवास्तर जी पॉर्मर अडिशनल चीफ सेक्रेट्री गवर्मेंट अध्यप्रदेश भुपाल आप हमारे साथ हैं जो पॉर्नर मिस्टर अमिताब अवस्ती जिप्ची सेक्रेट्री अर्बन डेवलिप्मेंट एंड हाउसिंग डिपार्मेंट गुपाल के डॉक्तर मार्टी मिश्रा गुपाल रिटायर अडिशनल डिरेक्टर हायर एडुकेशन गुपाल केश्ट अपॉनर डॉक्टर प्रिभार समीर अवस्ती पैट्रन C.I.H.R.F. मालियर्थ से हैं केश्ट अपॉनर डॉक्टर मंजू दुबे आप भी पैट्रन है पॉमर प्रिंसिपल गुवर्मेंट के आर्जी पीजी ऑटोनॉमस कॉलेज गॉलेज इसके साथ साथ C.I.H.R.F. के डिरेक्टर प्रोफेसर संजे स्वानकार जी वो भी जो हिस्ट्री के प्रोफेसर है हम स कर रहा हूं कातना यहां से प्रस्तुट करने का अदेश हुआ है तो आज मेरे साथ मैं स्वाएम वंद्यमात्रम को प्रस्तुत करने जा रही हूँ जो आनन्मठ में बंकिन जंच रजज़ारा लिखा गया और सर्वप्रथम संगीत की विभत्ती सर्विय पंडित विष्टु दिगंबर पलुसकर द्वारा जिसको गाया गया उस ओरिजिनल वंदे मात्रम को यहां से हम गा रहे हैं और आज मेर कि देवश्री सहस्रबुद्धे जो SBI पे अभी कारे रत हैं और दूसरी बेटी वैश्णवी जोशी यह हमारे कॉलेज की ही एक चात्रा हैं सकेंडियर में पढ़ती हैं तो पुरा वाला बंदे मात्रम हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं सभी को सादर अभिवादन के साथ आर बंदे मातरम बंदे मातरम सुझना सुछना सुछना मलाया जास्चिता रहा शास्या शास्या मातरम मातरम सुछना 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 सु आपकुर्सुमीता दुमाधला शोभी दी सुखासिरी सुमतुराशिरी सुखना मारा माधना बंदे माधना कोटी कोटी कंखा कला कला निनार कनाने कोटी कोटी कुझरें रिता कला कला कले अबरा के दो बारें तो बारें बखु बारा आरें तामानी तारें विद्व दारें माधना बंदे माधना सुखना कला तुमि भीर्ड्या तुमि दर्ना तुमि रिती तुमि माधना तुम१ि प्राणा शीरे बागुदे तुम्ही माँ शात्ती, रिदरे तुम्ही माँ पांदी, तुमारे प्रंधी माँ गाली, मंदीरे, मांदीरे, वल्वे मांदीरे, वल्वे मांदीरा, वाही वर्मा, दश्ण प्रहराणा, भाही कमला, कमला कला विहा, जिसे मारे प्रंधीरे, मांदीरे, वल्वे मारे विद्धा तुम्ही शात्तन प्रंधीर, वाही कमला कला विह मांदीर, वाही कमला, सुपराम, मातराम, बन्दे पातर्याम, सुपराम, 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 बन्दे पातर्याम, सुपराम, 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 सुपरा कर रहrones हैं कि इस पाडव कि दो डिखसी इसंशप्त रिपोर्ट कर दो ड़ी हा जा है अब महाराहिस्तरह से हैं घायकमार जी महाराष्ट्रह से हैं यह हैं थो बोर्त विल्हों को ड्राहिसे दो दिशेय इन्टरल वेबिनार कहे या क्या कहे मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि इसे कोई वेबिनार कहे क्योंकि इतनी भावुक्ता के साथ आप सभी ने जो आपने विचार रखे इसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है इतिहासकार महामहीम डॉप्टर सुरेश मिश्र जी की स्मूती में सुरेश मिश्र थेरी प्रैक्टिश और डाकुमेंडेशन के उपर दो दिवसिये इस सेमिनार का आयोजन या संगोश्टी के आयोजन में हम सभी इकठे थे इनमें टोटल चार टेक्निकल शेशन और दो ट्रिबूट शेशन अब यह आखरी अपना समापन सत्र चल रहा है मुझे आपसे बताने में काफी हर्शव हो रहा है बारत वर्ष के 25 रज्जों से इनमें सभी प्रतिभागी सम्मिलित हुए पहले दिन तक्रिबन एक सो तीन प्रतिभागी दूसरे दिन तक्रिबन सो प्रतिभागी और इस वक्त मुझे जितने दिख रहे है उतने इस वक्त कम से कम 55 प्रतिभागी सम्मिलित है निके 25 पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहूंगा प्रस्तूत इस विबिनार में पहले ही सत्र में डॉक्टर सुरेश मिश्टर जी की जीवन कहानी का जो डाकुमेंटेशन कर दिया या प्रस्तूत किया उन सभी आलेखों को देखते हुए या सभी चीत्रों को देखते हुए जिने हम खोड़े थे मैं इनमें से कोई शब्द नहीं प्रयोगर जा फोटोग्राप नहीं चीत्र नहीं या और कुछ नहीं साक्षात इस डाकुमेंटेशन द्वारा डॉक्टर सुरेश मिश्टर जी का जीवन हमारे सामने उनके जाने के बाद प्रस्तूत किया गया पहले ही सत्र में मध्यप्रदेश बोपाल के डॉक्टर राधात रिपाठी जी वालियर के ओनरेबल पूरण सहेगल जी जो अभी भी हमारे साथ जुड़े हुए है आज सी एचार के मेंबर सेक्रेटरी कुमार अत्तम जो दिल्ली से जुड़े थे तथा डॉक्टर शाम से आखरी मिनट में ले लूँगा उन्यस तारिक की सुबर 11.45 से 12.30 तक हाला कि ये तो समय सीमा हमने तई की थी ये समय सीमा काफी लंबिक खीज गई समय के रेशा ये भी सही है 11.45 से लेकर डॉक्टर सुरेश मिश्टर जी मेमोरियल लेक्चर जो मेरी कामना है कि इसके आगे भी हर उनकी सुरुती दिन के अवसर पर चलता रहे इसके बारे में में बाद में बात करूंगा डॉक्टर सुरेश मिश्टर जी के मेमोरियल लेक्चर का मेमोरियल लेक्चर हुआ इसकी अध्यक्षिता डॉक्टर बधानी उतरप्रदेश अलिगर से तथा डॉक्टर राधी का सेशन सावित्रिवाई फूले पुने इन्वरसिटी फ्राम पुने महरास्ट्र एवां से एक तीस डॉक्टर एसेन डिजवी सहाब जो उत्तरप्रदेश से जुड़े है इनके विचार हमने सुने उत्राखन के संजय कुमार जब बोलते है तो उनके हर शब्द में मिश्रा सर की याद आती है क्योंकि मैं संजय स्वर्नकार संजय कुमार और डॉक्टर मिश्र सर आपस में इतने जुड़े हुए है नहीं है इतने जुड़े हुए है कि काटा अगर एक केपाव में चुभे तो उसकी समवेधनाई दूसरों को होती है ऐसा मेरा मानना है इसी सत्र में डॉक्टर राधी का स्लेशन फ्रम महरास्ट्र और मेहना शर्मा राजस्तान इनके द् अधिय प्रदेश के विद्वान ऊनरेबल जीसी वुपाद्व्याजी, ऊनरेबल केसी व्यास और महराष्ट के डॉक्टर वमेश मिश्ड तथा मध्य प्रदेश के डॉक्र आनन कुमार इन सभी विद्वा जोनर के विचार हमने सुने इसका संचलन चारूचित्रा जी नहीं क देवेंद्र चोबे जी का भाशन तो क्या कहें मैं बहुत छोटा हूँ उनका वो सब स्पीच देखके और सुनके मुझे ऐसे लगा कि अभी काफी मुझे पढ़ना बाकी है देवेंद्र चोबे जी तथा उनके साथ गुजराच से मेत्री विद्या एवं गुजराच से ही जुड़े डॉक्टर अरून माघेला जी सिता महु में जब हम साथ-साथ बेटते थे सर के साथ एने मिश्र जी के साथ तो याद आती है डॉक्टर मनोहर सिहर रानावत की सुब पांच बजे उस सेमिनार में जब मैं सीता महु पहुं पहुंचा तो मैंने पहला फोन किया पहली ही रिंग पे डॉक्टर रानावत जी ने फोन उठाया लहू आ जाईये उनकी यादों में अब क्या होता है आख बहरा आती है इसे डॉक्टर अरून माघेला जी डॉक्टर इस सत्र में प्रस्तूत किये गए आखरी सत्र में डॉक्टर विनैश्रिवास्ताव तथा हमारे जितने भी विद्वान साथी विद्वान इतिहासकात इस कोरोना काल में हमसे गुजर गए या विश्यर गए इन सभी को जो भाव भी निश्रद्धा सुमन अर्पीत किये को डॉक्टर विनैश्रिवास्ताव फ्रॉम पन्ना मध्यप्रदेश डॉक्टर नवीन गेडाम प्रोपेसर डिपार्मेंट ऑफिस्ट्री सागर मध्यप्रदेश तथा डॉक्टर अलपना दुभासी पीजी कॉलेज उज्जेन से इसके बाद डॉक्टर एसन मिश्रा रान डॉक्टर रंजना जेन जी ने उन्हें भाव विनिश्रद्दा सुमन अत्पित किये आखिर में याकूब अली जो की अलिगर्ड मुस्लिम इनवर्सिटी के प्रोपेसर है इन सभी की भावुक यादों से बिदाईल भावुक यादों में खो जाकर हम एक डॉक्टर सर का चितभी अकेडमिक परिवार था नहीं है इन अकेडमिक परिवार के साथ साथ ही जहां मैं स्क्रीन पर देख रहा हूं माननीय मनिशा दुबेजी को मैं देख रहा हूं और भी उनके तीन बेटे मैं दामाद नहीं कहे रहा हूं दामाद और बेटे इन में फर्क होता है लेकिन इन सभी छे लोगों से बिलकर मुझे ये कभी महसूस ही नहीं हुआ कि ये दामाद है या बेटे है सर की तीन बेटियां दामा देवन बेटे पोते भी थे इन सभी यादों को साथ साथ लेकर मैं समापन सत्रकी वह जाने के लिए ओहर टू डॉक्टर संजय स्वर्नकार जी से बिनती करता हूं कि वह समापन सत्रकी शुरुवात करे थैंक यू मैडम कंटिनियो प्लीज अन्म्यूट प्लीज अन्म्यूट करिये अन्म्यूट करिये प्लीज दो हरजार उन्नेस दो वर्ष पूर नौ और दस नवंबर वेन्यू था भुपाल की नुरवनवा अकादमी और हम सब आदर्निय सुरेश मिश्र जी के पहले सिचेशन प्रोग आदर्नियों ख़लेराम के लिए एक अत्रत हो कर इस new इस मनें आद है यह दो दिन भी हम उनि को याद कर रहे हैं उनि के लिए यह दो गदीन भी है लेकिन को हमारे एक अजीब मायूसी है उर बहो हमारे साथ नहीं है। वह है और नहीं है एक चोटा सा शब्द नहीं पता नहीं जिन्दगी में क्या-क्या चेंजिस ले आता है क्या-क्या बदल देता है कितने ही लोगों की दिलों का एक पोना नॉक्टर सुरेष मिष्जी हमेशा के लिए सुना आते हैं लेक लिखने वाले, शोद करवाने वाले, तुसके लिखने वाले, इतिहास, पर्यावरान, जब पता नहीं कितनी पीर्ज में उनका दखल था, वो सब उनके अबूत्मूत हस्ताक्षम होते, उन सब में खाली पने लिखरते, वो जगह हैं, जहां वो देश-विदेश भूमने जाया करते थे, मुझे लगता है, वो जगह है भी उदास हो रही होंगी, कि उनका कदरदान जो है वो नहीं, लेकिन डॉक्टर सुरेश मिश्ट, इन दो दिनों में कई बारे कहा गया, कि उनकों हम, वो ऐसी शक्सियत ही नहीं थे, कि जो अपनी उपस्टित हो या ना हो, व करा करूब ूए इनके शम्मा तो जलती ही रहेगी उनके किताबं के जर्ये उनके और डेले, थे आकार्यों के जर्ये itp originator ले उनके वरकृत्वीद्ट ज़्सकित उनके लिए जजरीघन कमहांब कि उने सब्सक्राईतूर में, nomar प्रश्टिती किसी भी तरह से नकारी नहीं जा सकती। इसके साथ ही उनके डॉक्टर सुरेश मिश्राजी के परवमित्र डॉक्टर आर्पी मिश्राजी दुपाल से हमारे साथ हैं। चत्रिस वर्श तक उच्छा में अध्यापन कारेवनों ने किया। आर एजुकेशन में अधे जॉइंट डिरेक्टर भी वो रहे। उनने सचानवे में रेटायर्मेंट के बाद बहुत सारी चीजों के साथ जुड़े रहे। सेवा भारती के वाइस प्रेजिडेंट रहे। आनन ओल्डेज हों। इस तरह के बहुत अवेरनेस प्रोग्राम्स इनके साथ लगातर जुड़े रहे। उनकी एक भुक है लेट लाइफ लो लाइक स्ट्रीम। ये इनकी बड़ा अच्छा सा टाइटिल है। मैं आमन्पृत करना चाहती हूं। प्रफिसर आर्पी मिश्राजी। सर। डॉक्टर आर्पी मिश्राजी। सर आपका माइक म्यूट है। डॉक्टर आर्पी मिश्राजी। अभी शायद वो हमें सुन नहीं पा रहे हैं। मैं जेस्ट ऑफ ओनर डॉक्टर मंजूद अबे जी कोुलाती हूं। डॉक्टर मंजूद वे प्रिंसिपल रही हैं गश्राजी। आप हमारा खुद का बहुत साथ मैडम के साथ रहा गए। और गजब की कुछ चीजें उनके अंदर मिलती हैं। उनमें जिस जंग की करतव निश्चा है। जिस जंग से एक चीज जो सोच लेती हैं उसको करके ही मानती हैं। इस तरह की शक्सियत है। उनको मैं आमंत्रित करना चाह रही हूं कि वो अपने विचार संगोश्ची में रखे। जी मैडम, नमस्कार। सभी विदुजनों को मेरा नमस्कार। अपचारिकता में ना पढ़ते हुए, समय की सीमा का ध्यान रखते हुए, मैं सिधे अपने विचार रेक्ष करना प्रारम कर रही हूं। जिस समय सुरेश मिश्यजी का अभिनंदन समारों होना था। और उसमें जाने के लिए डाक्टर स्वनकार सर जी ने मुझसे कहा था कि आप चलिये बहपान। तब मुझे यह नहीं पता था कि मैं किसके अभिनंदन समारों में जा रही हूं। मैंने सीधे सीधे उनसे कहा कि मैं इत्यास विश्यगी नहीं हूं। मैं वहां जाकर क्या करूंगे। उन्होंने का नहीं। यह जो समिनार आइजित किया जा रहा है। यह क्यारजी कॉलेज और MLB कॉलेज भुपाल के कॉलिबरेशन में है। तो दोनों कॉलेजों के प्रिंसिपल वहां होना चाहिए। मुझे उनकी बात समझ में आ गई। और मैंने उनको बचन दिया कि मैं समय पर पहुंच जाऊंगी। और मैं पहुंच भी गई। वहां जो मैंने सुरेश मिश्य जी को देखा, सुना, उनकी वीडियो क्लिप देखी, उनके बारे में जाना और इतना भव्य उनका समा रहो हुगा, अभिनंदन समा रहो हुगा, वो सब देखके मैं बहुत, मैंने अपने आपको गौरवानवित महसूस किया, सौभागिशाली महसूस किया, कि मैं इतने बहु आयामी व्यक्तित्व के धनी, परमशद्दे, शिरी सुरेश मिश्य जी के सम्मान पत्र का वाचन मुझे करने के लिए मिला, मैंने अपने आपको बहुत गौर बात, लंच टाइम में जब वो मुझे से मिले, कितनी सरलता और सहस्ता से उन्होंने मुझे से बातें की, मैंने बातों ही बातों में उन्हें बताया, कि हमारे गौलियर के पंडित रूद दिदत्मिश्री जी, जिनने छे भाशाओं का ग्यान था, जिसमें से उन्होंने पा रभावित हुए, और उन्होंने मुझे से कहा कि उनके उपर आप लिखिये और चपवाईए, प्रकाशित करवाईए, उनके जो अप्रकाशित साहित पढ़ा हुआ है, उसे आप प्रकाशित करवाईए, वो आप इस दुनिया में नहीं है, लेकिन फिर भी आप उनका साहित मनों मस्तिष्क में इस चीज का बीजर ओपन कर दिया था कि आप ये सब चबवाएए लिखिए लेकिन प्राचारे पद पर रहते हुए अत्यादिक कारिभार के चलते मैं नहीं कर पा रही हूँ लेकिन मेरे इस सुत्तर से वो संतुष्ट नहीं हुए वो बार-बार मुझसे यही कहते रहे जितने बार वो मिले जब भी लंच में मिले ब्रेकफास के टाइम मिले या दिनर के टाइम मिले कई बार उनोंने जब-जब उनसे निगा मिलती वो मुझसे एक ही कहते देखो यहां करना है चबवाना है और मैं हर मां आपसे प्रोग्रेस लेता रहा हूंगा जिस तरीके से उन्होंने बार-बार जोर दिया उससे मेरे अंदर इतनी स्फूर्थी जागरत हुई इतनी चेतना जागरत हुई इतना जोश बर दिया और मैं मुझे इतनी टेड़ना मिली कि मैं बहा मुझे समझ में आया कि उस सेमिनार में जाने का जो में जाने की मुझे अपनी सार्थक्ता समझ में आई वहां से लोटने के बाद उनकी प्रेणना के फलस्वरूप पंडित रूद दत्तमिश्री जी के उपर डिविन प्राद्यापकूं के सहयोग से तस शोध पत्र बनाए जिसमें से पांच शोध पत्रों का प्रकाशन हो चुका है और पांच शोध पत्र अभी प्रक्रिया में हैं उनकी प्रेणना के फलस्वरूप उस तक भी कुछी समय ने आने वाली है पंडित रूद दतमिश्री जी के उपर अगर उपस्तित होते उनकी उपस्तिती में वो होती तो मुझे अच्छा लग था लेकिन ठीक है उनकी मंशा के अनुरू वो काम जारी है और शीक्र ही पून होगा उसके बाद दूसरी मलाकात उनसे मेरी हुई जब वो हमारे कॉलेज में आये हमारे कॉलेज में एक मीटिंग में वो आये थे आफ्टर लंच टाई बजे के करीवन वो फ्री हो गए थे उसके बाद मैंने उनको प्राचारिक एक्ष्णा बुलाया मेरी उनकी काफी देड़ तक बातें होती रही और वो मेरे काम के प्रोग्रेस की जानकारी लेती रहे बाती बात में जब नहीं ये मालुम चला कि मैं कै गैंसर पीड़ित रही हूं तो वो भावक हो गया है उन्होंने का मेरी पत्नी को भी गैंसर था ये देखकर उनको भावक होता देखकर मैंने टॉपिक बदला और मैंने परवता हर गोहन के बारे में बात्षित चालू कर दी विद्यार्थी भीबल में न्सीच के माध्यम से मुझे सेंटर अफ दैवरेस्ट त्रिशूर परवतार अभिहान में जाने का मौका मिला था और वो सफलता फुर्वक किया था मैंने उसके बारे में उन्हें बताना शुरू किया वो इतने खुश हुए इतने प्रसंद हुए कि उनके साथ बाचित करते समय वो इतने घुल म मिलके बात कर रहे थे मुझे ऐसा लग रहा था कि हिमालय परवत पर वो मेरे साथ ही विचरण कर रहे हैं और मैं एक गटना क्रम को वहीं खड़े हो के उन्हें बता रही हूं जितनी रोमांचक चीज़ें दीवान की वो सुनके वो भी रोमांचक हो जाते और कहीं अगर जोख उनके चेहरे पर देखा जा सकता था उस तिन तीन घंटे उन्होंने मेरे साथ बिताए विवन ने प्रकार की बातें की और वो इंतजार कर रहे थे मैंने उनसे कहा था कि जिस सामवेत को चपवाने की बात आप कर रहे हैं वो सामवेत टाइप किया हुए मेरी चाची के घर पे है उनका घर बहुत दूर है मंगाना पड़ेगा और वो मंगाने में आत्कों घंटा लगना था वो रुके रहे तीन बज़े से छे बज़े तक प्राचारिक एक्ष में वो मेरे साथ रहे और वो सामवेत जब उनके सामने लाया गया देख के बहुत खुश हुए और उनने कहा इसका प्रकाशन करवाओं और मैं तुमारे साथ हूँ किसी भी प्रकार की मदद की जल्वत हैं ये संस्था और मैं डक्र संजय स्वानकार जी सब आपको कॉपरेट करेंगे और इसे आप छपबाएए तो ये सच्चे अर्थों में देखा जाए तो वे मुझे एक समाज सुधारक नजर आए उनके मन में वो ये सोचते थे केवल इतिहास ही नहीं अमने सभी विशय के प्राद्यापतों को और जो भी उनके सामने आता था उनके अंदर वो ये कोशिश करते थे धूड़ने की कि उसके अंदर क्या प्रतिवाय है जैसा कि उनके सुपत्र जी ने अभी कहा जामवंत उनको कहा मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि वो 100% सच उसाई उन्होंने वो एक जामवंत की तरह थे उन्होंने हर एक के अंदर ये ढूबने की कोशिश करते थे कि उसके अंदर क्या प्रतिवा है उसको कैसे निखारा जाए उसे कैसे यार द करते थे उनका मुझे लगता था कि ये शाहिद उनका शौक ही है ये उनका नया रूप मुझे दिखा के वो केवल शोध कारियों को बढ़ावा देना हो लोगों को प्रोचाहित करना ये तो करते ही थे साथ साथ जो उन्होंने पंडित रूदिदत्त मिश्री जी जिनको उनके बारे में जो उन्होंने जोर दिया उससे यह समझने आया कि गुमनाम सितारों को उभारने के लिसे भी वो कितोंआ तत्षर और प्रयत्मुशील है इसी तरीके से डॉक्टर संजेस ओंकारवी गुम्नाम जितारों को उभारने में उनका बहुत योगदान है, वालियर के कई लोगों को उन्होंने प्रेडित करके उभार के उनके उपर कितावें लिखवाई हैं, निकलवाई हैं, और मेरे मस्तिच में भी वीजारोपड उनिक ही था, जिसे मिश्री जी ने इस तरीके से उसको प्रेडित किया मुझे कि आज मैं काफी कुछ कर पा रही हूं, अब वर्तमान समय में जो इस्थितियां हैं, आप सब के जामने, उस सब से यही प्रदर्शित होता है, कि उनके अधूरे सपने और उनके अधूरे कार, उनकी जुम्मेदारियां, वो सब डाक्टर स्वंकार सर को उठाना है, भारत वर्ष के विविन प्रांतों के सभी इतियासकार, विविन विश्यों के प्राध्यापाट, सब एक उमीद बरी निगाहों से आपको देख रहे हैं, कि भविश में आप उनकी जुम्मेवारियों को लिभाएंगे, उसके लिए मैं उनको शोबले काम लाएं दूँगी, और मैं बड़े मतलब दुखी मन से उनको नमन करते हुआ। मैं बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद, अब आवास सुलाई देख कर दिया, लेकिन मैं चुप इसलिए हो गई, क्या अब मैं इतनी भावत हूँ कि मैं बोलने की सिती मने हुआ। मैं आवाज आ रही है। मैं मुझे ऐसा लगता है कि I am very incompatible, परन्तु जसा कि Sanjay जी न कहा कि उन्होंने कुछ ऐसे लोगों को भी बुलाया है, आमंत्रित किया है, जो चाहे हिस्ट्री से उनका संबंध ना हो, परन्तु उनके संबंध कुछ दूसरे ढंकते। मनिश्यों के बीच में तो कई प्रकार के रिष्टे हैं, माता-पिपता, पुत्र होते हैं, भाई-बैन होते हैं, परन्तु जो दोस्ती का जो संबंध होता है, वो उससे बिलकुल अलग होता है। मैंने जो उपर जो संबंध नीव होते हैं, उसमें तो बहुत सारे नियम होते हैं, कानून होते हैं, आपको पिता जी से बात करना है, मता-जी से ऐसे बात करना है, प्रन्तु दोस्तों के बीच में यह 문제 collapse होता, हम लोग इतनी खुल करके ऐसी ऐसी बाते करते थे कि अगर को सोले तो कहें कि यह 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 इतने बुज़र्ग है यह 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 बच्चे हैं यह यह बच्चे हैं मैं एक इस उनसे हम लोग अक्सर मैं उनसे कहता रहता था कि don't walk ahead of me. Don't walk ahead of me. I will not be able to follow you. Don't walk behind me. I will not be able to lead you. Walk by my side and be my friend. division तो वो जो चीज मैंने उसे कही वो इस चीज़ को अकसर दोराते रहते थे और उस पे उस पे उनका जो जो चीज होती थी वो कहते थे ज़ी डोस्ट बनने के लिए बनाने के ठहले आपको दूस क्वराना पाता है और उनहोंने अव्य वो कहते थे कि मेरे कलीक्स हैं, मेरे रिसर्च कॉलर्स हैं, मेरे साथ के दूसरे लोग हैं, जिन्होंने मेरे साथ काम किया है, पर अंतु दोस्त इने गिने भर है केवाँ, तो मैंने उन्होंने एक बार मुझसे पूछा, कि अच्छा आप यह बताईए कि आप ऐसे चार दोस्तों की नाम जो हैं, और वो आपके सामने हाजर हो जाएं, तो मैंने गिनाए, तो मैंने जो means अध्ये, तीसरा चौतहा नाम नहीं भोल पहाया, तो वो बोले भाई मैंने उनसे पूछा भाई यह चार नाम क्यों आप पूछ रहे हो तो बोले भाई जब अंति म्यात्रा होगी तो चार लोग लगेगी ना यह यह इस धंक की बाते होती थी और दूसरी चीज जो मैं कह रहा हूं कि गीता का मुझे सरीकृष्ण गीता में कहत हैं कि there is nothing more definite than death. The one who has born is sure to die and the one who has died is sure to burn. तो भाई, वो इस चीज़ को भी अक्सा कहते थे कि मैं अगर चला भी जाता हूं तो फिर भी मैं जिन्दा रहूंगा, मेरी आत्मा जिन्दा रहेगी, मैंने मैं, मुझे लोग याद करेंगे, यह मुझे विश्वास हैं. तो ऐसे हमारे मिश्वजी थे, इसके बाद दूसरी चीज़ जो उनके बारे में थी, हम लोग महने में एक बार लज्च में मिला करते थे, वो खाना बनाने, खाना खिलाने और खाना खाने के बेरे शौकीन थे, और मैंने देखा कि उनका, जब वो कभी अपने घर बोलाते तो मैंने का बही आप अकेले हैं, आप कैसे ओ करेंगे, कैसे सब प्रबंद करेंगे, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, और मैं देखता था कि उनके टेवल पर जो प्रकार से वो पूरे इतने सफाई से इतने तरीके से सारे चीज़ करते थे, उसको देखकर आश्यर होता था, दूसरी चीज़ जो उनके बारे में, जब वो मेरे घर कभी आए, तो उन्हों देखा, मेरा घर जो है, हुपाल में, वो करीब 3300 स्वेर फीट का प्लाट है, और उसमें करीब 20-25 पेर प्लादे हैं साहमने, वहाँ पर पान की बेल लगी हुई है, बहुत छचली हुई है, उ पान आपके हमा पर है, आपके कोई बताया की, मैं जो पान खाता नहीं हुए पर तो यह पूजा वगरे के काम में मेरी पस्मू अब जब कभी मैं आपको बलाओंगा तो पान लेकर के आई हैं तो हम लोग पान लेकर के उनके पास गए तो उन्हों ने जो जिस प्रकार से पान बनाए उनके पूरा सामान था उनका पूरा वो और उसमें तो मैंने का मिझे सुपारी लग जाती है तो मेरे लिए वो पान अल पाते थे दूसरी चीज़ मुझे इनके बारे में जो याद आती है जिसका कि बड़ा मुझे याद आती है ति मैं बड़ा भावक हो जाता हूँ वो मुझे अपना घर दिखाने के लिए ले गए पहली बार एक बार तो उनका जो ऊपर वाला कमरा था वहां मैंने देखा कि वह अपने शिलाइंग मशीन भी रखी हुई है जो महिलाओं का जो ड्रेसिंग टेबिल होता है वो भी रखा हुआ है एक टेबिल पर वहां पर कलब दावा पहिन वगरे और पैड रखे हुए है तो मैंने उनसे कहा है कि भाई यह बताए कि यह कबरे में यह चीजे आपने क्यो की है आप तो शिलाई करते नहीं तो अब उन्होंने कहा देखें यह सारी चीज़ां जो है यह मेरी पत्नी की उप्योंग में लाती थी और मैंने इस कमरे को उसी प्रकार से रख छोड़ा है जैसा मेरी पत्री जब स्वर्गबास उनका हुआ उस्वक्त था तो मैंने का भई पत्री इस घंकी बात करता हुआ और उन्हें बोले कि मैं यह सब बाते हर किसी से नहीं कर सकता है बहुत सारी बाते हैं ऐसी उन्होंने जो उनका वो होता था दूसरी चीज़ मैं आखरी में के वाल यह कहना चाहता हूं कि मैरी उनसे पहले इंडारेक्ट कहना चाहिए उसे पहचाद तो नहीं कहने चाहिए जब वो एंवर्मेंट और वाइड लाइस के बारे में उनके न्यूस पेपर्स में लेक ठपते थे तब मैं उनको पढ़ता था और मैं जानता था कि कोई सुरेश मिशा हैं जो की बड़े वेद्वान हैं इस समन में लिखते हैं और उनसे प कि बाते सुनी तब मुझे लग रहा है कि यह व्यक्ति वाकई बहुत विद्वान होना चाहिए उसके बाद में में रिटार हुए तब वो एकलव संस्थार में काम कर रहे थे चूंकि मैं भी बहुत सारी सेवाभाविर संस्थां से जड़ा हुआ था उनसे जब तब बेट होते रहती थी वहां मैं कुछ अपने जो मैं लिखा करता है था कुछ मेरे आर्टिकल्स वगएरे थे मैं उनको ले गया तो उन्होंने कहा कि आप इतनी अच्छी अंग्रेजी लिखते हैं भाई तो आप इसको पॉब्लिश कर नहीं कर पाया तो बोले मैं पॉब्लिश करवाता हूं आपकी वो और उन्होंने दुर्गवति की उपर उनके हिंदी की कि किताब थी उसका माने अंग्रेजी प्राइब नहीं माने बोले नहीं पैसे तो आपको लेने पढ़ेंगे क्योंकि यह प्रोजेक्ट के तायत है तो बहुत सारी बाते हैं खाने के बड़े शॉपिन थे दही बड़े रबडी और सभी चीजों को बड़े नफासत और सजाना रखना यह उनकी सब्स्टीजे थी और आखरी में बहुत कर रहा हूं कि जब उनके डेध की खबन लगी तो वहां मनला गए और हमारी वहां रोज उससे बातने होती थी और वह कह रहे थे कि यहां तो सब करने वाले हैं मेरे भाई सब कर रहे हैं मैं तो यहां पर बैठा हुआ हूँ और जब वह लोट आए तो तो उनसे जब बात हुई तो बोले मैं बहुत ठक गया हूं मुझे ठकान लग रही तो मैंने कहा भेरी आपको तो आप तो कह रहे थे वहाँ आपको कोई बड़े काम नहीं करने पड़े पता नहीं हो सकता है कि सफर का वह हो यह हो उसके दो दिन बाद ही मैंने जब उनको फोन किया तो बोले मैं चिराई बरती हूँ और वहां उस दिन तो बात हुई दूसरी दिन जब मैंने फौन किया तो उनका आया कि कोई उनकी खबर नहीं आई और चोतर दिन हमको यह पता लगा कि उनकी वो इस दुनिया को छोड़ के चले गए हैं अब मैं क्या कहूं ऐसे व्यक्ति को मैं उनको बस यह कहता हूं उसमें हैं इस संसायर में उनकी आत्मा जंदा है और मिश्चित रूप से फिर दन में लेंगे और हम लोग के वीच में आएंगे और अगर उनके मन में कोई अधूरे काद हैं तो उसको पूरी करेंगे मैं उन्हें बहुत ही विनम स्रद्धर जली देता हूं और आप सब को भी बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं कि आपने मुझे बोलने का मौका दिया धन्यवाद अधन्यवाद पाद बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- नामाद शब्द कहना पड़ रहा है लेकिन असल में तीन पुत्र हैं, तीनों प्रशासनिक सेवा में हैं, आप देखिए कि एक कहते हैं अपने फादर इनलौ को, मिश्री जी को कि वो पोल स्टार है, रॉक स्टार है, आगे कहते हैं सखार है, वीरेंदर जी लिखते हैं, उन् जो कि गवर्मेंट ऑफ मध्यप्रदेश गुपाल में अर्बन डेवलोप्मेंट हाउसिंग में डिप्टी सेक्रेटरी हैं, उनका मैं पढ़ रही थी पैले सिटेशन उसमें, तो वो ये बता रहे हैं कि पापा जुम हैं, एक तो हमेशा एक से बने रहते हैं, ये गीता की और ये बताते हैं, बड़े जो भी इंसान बात करता है, कि जानने की ग्यान की इतनी इच्छा उन में रहती थी, जैसे अमिताब जी बताते हैं कि टेक्नो फ्रेंड्ली बड़े जिबर्दस्ते हैं, जहां कहीं थोड़ा सा लगता था उन्हें कि मैं नहीं सीख पारा, तो व तेनिसन का यूलिसस याद आ जाते हैं, कहते हैं, how dull it is to pause. आगे वो कहते हैं, to follow knowledge like a sinking star, beyond the utmost bound of human thought. ऐसे ही टेसुरेश मिश्र जी. मैं आमंत्रिक कर रही हूँ अमिताब जी को, कि वो यहाँ पर आएं, और मिश्र जी के बारे में, कुछ हमें बताएं, अपने भावनाएं सामने प्याथ करें. मैड़म, अमिताब जी, शायर टेकनिकल प्रॉब्लम के वज़े से नहीं जोड़ा रहे हैं. आच्छा. पापा के बारे में क्या कहें, इसी कमझने में आपना है? इसा मेरे को लगता है कि शायद मैं अपने फादर से ज्यादा उनको को लगा और ऐसा शायद कोई दिन नहीं था है, जब हमारी अपना हमसे बात नहीं होती थी. हर दिन हम बात करते थे और पापा हर संडे हर संडे हमारे पास आते थे और मुझे कुकिन का बड़ा शौक है. जब भी संडे मॉनिंग उनको फोन करता था, कि पापा आप आ जाई है, तो वो कभी यह नहीं पूछते थे कि अमिस आप जब भावनाओं का ऐसा सैलाव, शायद जो दो दिन में हम देख रहे हैं, बहुत बामुश्किल ही इस जंग की चीज़ें मिलती हैं. सर्थ आप को, आप चाहें तो, अगर आप इतने भाववक हो रहे हैं, शाहिद अम्ता आप सी बिलकुल दो तो इस बोल लगी पा रहा हैं,fox में शाम जी को गुलाना चाहूँ झाहूँ, यहाँ पर आए,ISAम दूबे जी, आप मिसे सुन पा रहे हैं? सबसे बड़े दामाथ हैं मिश्री जी के सबसे बड़े बेटे हैं सर प्लीज नमस्कार इसके पहले कि मैं कहूं मेरे खार सामिताब कर अपनी बात पूरी कर ले हैं तो हम अमिताब को सुनना चाहेंगे अमिताब अगर तुम अपनी बात पूरी कर लो उसके बाद फिर मैं कुछ अपने रिमार्क्स कुछ ले राज जहूँगा I think over to you Amita अवार्ज भी आरे अमिताब अमिताब जी अन्मिट करिये अन्मिट करिये जी कि आप बताएं कि कि आप ससुर्प के रूप में उनका उंप आप कैसे देखते थे मैं जहना चाहूँगा कि मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं उनको उनको अपना सुरेश मिश्रा में मैंने कभी अपना ससुर देखा मुझे तो वो हमेशा एक फादर के तरह लगे पूरी तरह पिछे 25 साल में कभी ऐसा मुझे मैसूस नहीं हुआ कि वो मेरे तसुर्प थे वो पिता से बढ़के पिता जैसे थे और पिता से बढ़के थे मैं कहूं कि कि हर समय वो हर तकलीफ में हर जगा हर समय वो मेरे साथ खड़े ते और अशा लगता है कि उनको मुझे भी बहुत विश्वाब था जब भी वो बहुत समदर्शीव से एक जैसा मानते से तीनों लड़कों तीन दामाद हैं उनकी तीन वेटिया हैं तीन दामाद हैं जो मां सब्सक्राइब करकता है जो भी चीजभ करने माद के जूता हैं या पहर भी दो हो अजय को होईक डिले किसमें प्तास आप अटाप देखा होगा जो बी चीज़ उनके घर में आई वो अ Almost मुझे लगता है जीजा जी आप कंटीनु कर ला मिताब नहीं बोल पाएगा ओके नमस्कार थैंक यू फॉर अन्य ओडिबल पहुर जी यह सर्व आपको भी सुनना चाहेंगे प्लीज इनके बाद आप बोल लीचे प्लीज आप जरूप बोलेंगे वह जरूप बोलेंगे मैं दो दिन से जो मैं सुन रहा था एक्शुली अगर मैं कहूं कि बस मैं जो कह चुका हूं वो तो इन और स्वेश्य में कह चुका हूं लेकि मैं निवेदेंट किया था शुनकार जी से कि अंत में मैं कुछ एक दो शब्द कहना चाहूंगा कि दो दिन से एक तरीकी से हमारे लिए जर्णी ऑफ डिस्कुर्वरी रही है परिवार के सदस्वे के रूप में मैं कह रहा हूं और जो मैं पिचार रख कर रहा हूं वो सुरेश मिश्य जी के तीनों बेटे यानि अब मुझे पता चला दो दिन से कभी कभी मैं आप से पस्ट कभी कभी हमिशन को दिनली बिलाते थे तो एक इशे जरूर ऐसा रहता था जसके तलकी तकी अपनाराजनी हमें होती थी या हम उन से नाराज रहते थी ज्यारव समय नहीं दिदाते थे ती नहीं चार दिन पर चार दिन पत दिन तो ऐसा कुछ एक परधासी थी, तो हमको लगता था कि ऐसे क्यों करते हैं पापा, मतलब हमारे साथ समय उतना क्यों नहीं बिताते हैं, लेकिन आज जब में आप लोग जो कुछ दो मेरे साथ में थे भोपाल में, तो I think you would have heard me when I said that there was a nameplate called family and I had stated in my speech that I think this name was to be removed because for Dr. Suresh Mishra, the entire universe was his family and we are so privileged and honored actually to meet all of you who are member of his extended family, so I think this has been the journey of discovery, when you hear everybody, किसी की भी बास सुनो, अभी शारा मिताब कह रहे थे कि मुझे लगता था कि साथ समीत मेरे थे, उस इन प्रियंका कह रहे ही थी, उस वंचन में कि मुझे लगता है कि सबसे प्रिये बेती मैं थी उनकी, ये आठ जो था, मैं कभी मैं उनसे आर्ट कभी पूछ नहीं पाया, I think anyone who met him, felt that he is closest to him or her, I wish वो रहते तो मैं से पूछता कि ऐसी क्या है आपके पास गला, कि जो भी आपके सानिदी में आता है, जो आपके और्विट में आता है, वो सब को लगता है, कि आप उसको एसको एसास कराते हैं, जि को एसा लगता है कि मैं सबसे स्वमीट हू, वो मेरे सबसे मतलब dearest हैं, now this art, obviously, he has taken it away with him, and I could never ask, and number two, which I felt a common strand, सारे लोग को मैं सुन रहा था, और सारी बाते कॉमा ने हम रहे एक ही बात, अलग तरीके से अपने शदों में पिरों के कहते हैं, but एक बात जो नजर आती है, व he was like a booster, he was like a motivator for all of us, and the second art which he had, was to get the best out of us, हमें जो भी पतिबा है, हमें जो भी एक शम्ता है, उनमें कशब का कमाल का एक काभिलियत थी, की, he knew the art of getting the best out of us, making us realize our potential, and achieve our standards of excellence in our own spheres, and this is, I think, what we should remember him, जब मैं in our own session में कह रहा था, तो मैं बहुत बहुत हो गया था, लेकिन शायर मैंने ये बात करें लोगों से सुनी, शायर नीर ने भी कही थी ये बात, कि उनकी अब हम जो याद करें, तो कैसे याद करें, एक तरीका तो ये है, कि मन तो दुखी होना स्वाविक है, क्योंकि जैसे मैंने कल कहा था, शरश्मिट से सिर्व एक पैला होगे, अब ऐसा शरश्मिट नीर नीए हो पाएगा, तो हमारे पास बस दूसरा option ये है, कि हम अपनकी यादे करें, उनकी सुनरी यादे याद करें, कितना अच्छा समय बिताया, हम सभी लोग इस ग्रूप में जो इ कि अपने अपने परिवार में समभी लिट कर दीजे, आप हमें अपने परिवार में समभी लिट कर दीजे, and we all will walk this journey together and on behalf of our entire family, as I said, myself, my wife, Manisha, my brother-in-law, Kedemda Mishra and Priyanka Mishra, his wife and we would like to really express our sincere gratitude to everybody who spared their precious and valuable time to spend this complete weekend, actually, सादे दे संदे को अपने परिवार में होती है, लेकिन सभी लोग बिलकुल एक तरीके से एक मदने लगे रहे और सुनते रहे, तो मैं जो लोग उनके जीवन में जुड़े हुए हैं, आप सबने जो आदर और जो सम्मान उनके लिए रख किया, अच्छली ये रेसिपोकेट आप लोग कर रहे थे जो लाड उन्होंने आप सब को दिया, तो ये आपकी जो भावना है जो आपने रख की जिन सभी ने सभी ने और जो लोग बिल्पाए आप सभी हम लोगों के लिए बंदनिये हैं, मानन ये हैं, आदम ये हैं, और संजे जी की बात करें, तो मुझे लगता है कि जो मैंने कल कहा था पापा को कृष्ण या फिर हमारे सखा या सार्थी, अब सार्थी तो नहीं रहे, लेकिन मेरे खाल से जो अरजुन है, इस रत को हमको आगे बढ़ाना है, संजे जी, और आप से बहतर अरजुन को कोई हो नहीं सकता, चुकि जिस निस्वार भाव से, जिस समरपन भाव से, आप इस रत को आगे बढ़ा सकते हैं, ये कोई और नहीं कर सकता, ये महायक है, जिसकी शुराद आज हमने की है, and I truly, we should celebrate his lifestyle. I'm very convinced that I think Papa, Martha, went back from this world very satisfied, very satisfied, because he could do what he wanted to do, so I think that this is only a beginning and I look forward for more such occasions and conferences where we all get together. I'm sure we will be out of Covid very soon and I look forward to the day when we all meet together and remember more fondly and with a very cheerful spirit to recapitulate the point which someone made that he needs to celebrate the way he lived his life और जैसे उन्होंने अपना जीवन जी या कितने लोहों का उन्होंने हात खामा हम भी अपने जीवन में अपने आजपास कुछ लोहों का हात खामे हम उनके लिए वही स्वरेश मिश्र दने जो स्वरेश मिश्र हमारे लिये थे और उनकी जीवन में कुछ हम अच्छा कर सकें I think इसे बड़ी अच्छा कर सकें इसे बड़ी अच्छा के लिए और अच्छा के लिए नहीं होगा Thank you so much for giving me this opportunity and I give the floor back to चारुजी. Namashka. Thank you. शुक्रिया, शुक्रिया सर, ताश जिंदगी एक किताब होती और हम उसके कुछ पने फाड़ देते जो इतनी तकलीफ दे रहे हैं लेकिन जो यथार्थ है वो है और यह सच है कि उनके बताय हुए रास्तों पर आदमी के लिए वो जब वहां होते थे तो शायद पूरी तरह से समर्पित होते थे उस जड़ा पर यह उनकी खास बाती हमारे साथ CIIHRF की पेटरन प्रभाध समीरवस्थी जी तो प्रभाध समीरवस्थी जी जी तो आमिता प्लाइब लेकिए जी तो संजय भाई का बहुत आफ़ाद अश्यर होता है कि इतनी शांदार विपिनार पापा के लिए आपने खड़ाई है कोई मुकाबला नहीं है आपने आदावर्लप से बाही जी से लेखे पीके प्रट और पता नहीं संजय जी से गाइब विपिन से प्रट फंके कई कोई लोगों करते है हम लोग कुछ भी करते ऑप चैही लोगों ने कहा कि कि हम लोग किनों पुत्र हो सकते हैं लेकिन मानत तो तैसे दुर्शकार है और बहुत हैं इतने शांदार प्रोग्राम के लिए कि जिसका कोई मताथा नहीं कहा वापा के ऐसे ऐसे पहलतों को उजागर किया शायद इसके बारे में इसके पता था इतनी सारी चीज़ें जानने क को लिए उनके इसके बारे में कि जो बहुत अच्छती हैं हम सब सुनके भॉचक हैं ऐसा लगता है कि शायद एक हीरा एक कोहिनूर हमारे हाथ में था लेकिन उसको हम सुने ऐसे ही छोड़ दिया है तो आपको बहुत ज्यादा कई बाद आपको कोशी भी मानने लगता है कि अच्छता मुझे परेट शायद विश्वास करते थे शायद वो विश्वास में पर लीडूर आपको अब ही दो महने पहले की बात है क्यों के पहल इसमां अच्छतात आप जीन महने पहले की वो ओट आई बारे बाकि इस समय हमें ने मुझे भून किया कि अमिदाम मैं स् तो मैं उनकी पास गया और मैंने उनका इलाज जिया और उसके पास में पहर चला है मैंने उनको बदा है कि आप यह करिएगा और दूसरे दिन वो कहने लगे कि पुझ उनने फोन किया कि दॉक्टर में ठी हो गया और इतरे दिन वो चल के खार आगये और वो कहने लगे यह तुम तो पूरे डॉक्टर हो मेरे लिए तो सारा इलाज का काम तुम भी करते हो तो पापा के साथ अच्छा कहें कि कोई मुझे पट्पी नहीं समझ गयाता है कि अपने आपको में करता हूं कि उनको आस्पिटल लेकर मैं गया जिए अनफॉचनेटी जो पोविड ने पोविड के कारणाम लोगों उने पोजी थी यही मैं जहना चाहूंगा और चांदरा आईजम के लिए आप सब का बहुत जन्युत थैंक्यू धन्यबाद अमिताब ज जी बड़े भावक्षा रहे हैं सी आई है चाहरेफ की पेटरन डॉक्टर प्रभाद समीर अबस्थी जी हमारे साथ चुड़ी हुई है जो शिक्षा जगत में उलम्बे समय से चुड़ी हुई थी हिंडी अंग्रेजी संस्कृत उर्दू सभी भाशाओं पर अधिकार रख मिश्र जी के बारे में नहीं दॉक्टर प्रभाद समीर अबस्थी आप मुझे सुन पा रहे हैं पा रहे हैं जी मुझे मालूम है कि समय बहुत ज्यादा हो गया है पिर भी मैं संजय जी से यह कहूंगी कि इतना इतना मन भरा हुआ है कि दो तीन मिनट जरूर दीजेगा बो मुझे याद आ रहे है कि जिस दिन सुपह हम लोग वी आल वर इन ग्रिप अव करोना अन देख और जब मिश्र जी का पता चला तो वी थ्री माई दॉर्टर मी और माई संव जा जाते ते बात हो जाती थी दिन बर में मारी कई बार मैसेज हो जाते थे बात हो जाती थी थी वैसे हमा अलग लग कमरों में थी तो मेरे बेटे ने मुझे मैसेज किया, he said maa, and लगता है कि चारू को मेरे बेटी को भी किया होगा, he said maa, he lived a very grand life and we should not remain in that shock state, पहली बात, तुसरी बात है कि मैं काका नगर में रहती थी और मनीशा जब वहाँ shift की, तो उन्हों ने मुझे पहला बात ही लिखा, कि अब हम पडोसी हो गए, जल्दी-जल्दी मिला करें, वो भी बात नहीं हो पाई, उसके बात हम मिली नहीं पाए, बस एक ही बात मिल पाए थे, वहाँ पर टैली थे, कल से मैं उनके खान-पान के बारे में मैंने बहुत बात सुनी, मैं खुद भी उ मतलब बहुत शौक रखती हैं खाने बीने का, जब तक मेरा खाना खत्म हो जाता है, उनकी थाली सच्टी है, सब कुछ उने चाहिए, तो वो महराश्रा वगरा से कई बार जो खाते थे, वो सारे लिस्ट बना के बेजते थे, बताना चारू को मैं ये खा रहा हूँ, मैं ये ये खाया, और मैं कहती थी, it's not justice, आप गलत कर रहे हैं, हमको ये बताते हैं, और मैं तो इतना रूका मेरे कुछ पेट की प्रॉबलम है, मैं इतना रूका सुखा खाते हूँ, आप ऐसे, तो वी यूस्टू, अब उस बात को मैं थोड़ा सा इक डिफरेंट तरीके से मैं कह मैंने उन से कहा था, सर, मुझे लगता है, खाने और परोसने से पहले शब्दों को आप बढ़िया चलते हैं, हमेशा जब भी बोलते हैं, कभी कोई कटूबा था, बोलते ही नहीं, इतनी सकारात्मक, इतना आशावादी, इतना पॉजिटिव एटिटूद आप दूसरों को देखे जाते हैं, और मैं कल की सेमिनार से आज तक मैं एक बात महसूस कर रही हूं, कि जो भी विक्ती बोल रहा है, और ये कोई फेक नहीं था, हर विक्ती ये अंदाज कर रहा है, सोचता है कि वो हमारे बहुत करीब थे, जितने वो हमारे अपने थे, उतने वो किसी के नही ये जो कला थी कि दूसरे की क्वालिटी को इतना निकाल के लाना, और जहां वो प्रेजेंट है, उस प्रेजेंट को इस तरह जीना और दूसरों को जिलाना, ये कला उनकी जबरदस्त है, अब मुझे बहुत अफसोस है, कि मैं उनको इतना लेट मैं और मेरी फैमिली मिले, उनकी बहुत एक चीज मैं और यहां सब सदस्यों से कहना चाहती हूं, जो भी अगर मुझ पर यह उपकार कर पाएंगे, हमने सेवडा की यात्रा की ती, जिसमें वो सबसे पहली बार हमें मिले थे, और उनकी बहुत इच्छा थी, बहुत इच्छा थी कि मैं इस पर कुछ लिखे और मैं उनसे ही कहती थी, सब मैंने कभी संस्वरंड लिखे नहीं, मैं कहानी लिखती हूं, मैं कोशिश करूंगी, आज मैं ऐसा सोच रही हूं, कि मैं संस्वरंड के रूप में उनके बारे में कुछ लिखूं, और अगर कोई भी मुझे कुछ भी उनका बहुत आख़े नहीं दिजाती हूं, मैं दीजाती हैं उंचाही आसमानों की दिए में धन् शूर्म देजाती हां, सब दोड़क्र बहून को द्धिए ऐसे ही थे, इसी तरह आपने उर४ आwnे भरी, और दूसरों को भी भर बैर के मेरे सॅध और्कोथ, और इस कारेक्रम में शिर्कत करने वाले सबी विद्वजनों का बहुत आभार धन्यवाद और Sanjay जी आपका तो बहुत ही आभार कि हमने ये दो दिन सिर्फ सुवेश मिश्र जी को जीने में दिये हम भूलेंगे तो कभी भी नहीं कभी भी नहीं भूलेंगे लेकिन दो दिन हम इतनी इस तरीके से उन्हें याप किया मैं Sanjay जी आपी बहुत शुकर दो जाए जान्यवाद जान्यवाद तारेक्रम के आगे के पड़ाप पे हम चलते हैं कहते हैं कि प्रशंसा किसी शोर का इंकजार नहीं करती है यह तो रव्डियों का एक सुगंधित स्वाद है और मिश्र जी की बात हो रही है विए लिए तो एक बिल्कुल ठीक ही बैठती है बात इसके साथ साथ हमारे साथ मनुष शिरिवास्तर जी है शिरी मनुष शिरिवास्तर जी जो कि मैंने जैसा पहले भी बताया कि पॉमल इडिशनल चीफ सेक्रेटरी के पद से उन्होंने अभी रिटायर्मेंट लिया है दो हजार इकिस में हम उनसे खास तोर कर इसलिए चुड़ते हैं कि उन्होंने अपनी सेवाएं हिंदी के प्राध्यापक के रूप में कुछ शिक्षा मध्यप्रदेश से कारंब की थी एक करेंश्टिविटी उनसे हम इसमीज करते हैं उन्हें याद रह या नहीं वो हद में 2006 में वो एक समिनार में टॉक्टर संजस वाणकार जी कि नहीं ये समिनार आयुजित किया था उसमें वो खायत के रही और उनकी खास वर्थ यह है कि वो चमत्कृत करते हैं अपने ज्यान से उनका देरिदा और डी कंस्ट्रक्शन की थ्योरी उस समय मैंने सुनी थी और तब से ही उनकी फैन हो थी जब वो बोल रहे थे यह कुस्तक है सुन्दर कांड एक उनर पार्ट उन्होंने लिखा है एक नया दृष्टी के आपको उन्होंने सुन्दर कांड को दिया है सर को भुषी सम्मान के साथ हम बड़े गौर्वानवित महसूस कर रहे हैं अपने कारिक्रम में आकर हमारा मान बढ़ाया है तो फट सम्मान के साथ हम आपको आमंत्रिक कर रहे हैं मेलने के लिए आपका उपोजन सुनने को हम सुन्दर को हम सबसे पहले तो मैं सेंट्रल इनियन हिस्टोरिकल रिसर्च कांडेशन को दन्यवाद देदू के उन्होंने मुचे बलाना जरूरिय समझा और इस समय जब की कोरोना की एक के बाद एक लहर आरही है तो मुचे विकी हैरिसन की कविता यादाती है की ग्रीफ is like the ocean it comes in waters and waves ebbing and flowing sometimes the water is calm and sometimes it is overwhelming तो अभी कुछ ऐसा हुआ है पिशिपी जिनों से मैं लगातार देख रहा हूँ खासकर चुकिए historians की सवाहतों नहीं का ही उले करूंगा मैं बहुत से historians की बली जो है कोरोना ने ले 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 है प्रोफेसर जान मियोरिंग मारिस डेकिस्टीन सांतोस वेगा लाल बहादर वर्मा डी एंचा प्रोफेसर इजवान कैसर मेरे साथी सितापुर के रणावजजी डाक्टर जेब्राइल बहुत सारे इतिहासकार हैं जो इस कोरोना काल के शिकार हुए सुरेश मेशीजी से तो मेरा बहुत ही निजी संबन्द था इस अर्थ में कि मैं संस्कृती में सच्चिव के रूप में और अपरमक्य सच्चिव के रूप में दो टर्म किया हूँ और वो मेरा उनका साहचरी जो है मैं आप भी आगे उसके चर्चा भी करूँगा लेकिन इस समय मचे लगता है कि उनको ट्रिबूट देने के बचाए उन्होंने कांट्रिबूट किया किया वो बताना ज़रा ज़रूरी समझेगा क्योंकि मैं उनको जो चाहता था वो इसी कारण चाहता था वो अंतिम सत्य के तरह प्रवर्टित कर दिया गया था तो जिसके चलते कुछ रोचक, कुछ साहसिक और कुछ दर्दनाथ दास्ताने सामने ही नहीं आ पाई थी डाक्टर सुरेश मिश्री ने बहुत विनमबता के साथ काम करते हुए उन सब चीज़ों की कलई खोल दी मदिकाल जो है उनकी स्पेशिल्टी थी और मॉडरन इमेजिनेशन में मदिकाल या तो एक तरह का मर्की प्रेसंस की तरह सामने आता है या फिर जो है वो आईएस आईएस इस्लामिक स्टेट की जो नही खिलाफत है उसके लिए जो है कुछ वेपन्स का कारी करता है अपने तमाम मिक्स और लिजेंट के साथ तो ऐसे में जब की मदिकाल जो है कुछ आतंकवादियों को एक ऐसा लेंडिस्केप दे रहा है कि जहां वो अपनी आस्था का पैशन और हिरोईजम ढूनते रह सकते हैं ऐसे में डाक्टर सुरेश में शिद्धे जिन्होंने मदिकाल में जनता का जनपदों का और जनजातियों का तिहास जोगा जिसलिए वो मैं इस करण उनको बहुत चाहता था और मुझे जो है अक्सर वो अमबड़ो एको की पुस्पक जो है जो है दे रिटर्न आफ दे मिडिलेजेस उसके शब्द याद आदे हैं उनके संदरों में की दे मिडिलेजेस आर अट दे रूट अफ अल अवर contemporary hot problems and it is not surprising that we go back to that period every time we ask ourselves about our origin तो कुछ लोगों को मदिकाल एक origin की तरह लगता है लेकिन उनका क्या जो आदिवासी है जो आदिकाल से है जो अपने origin की तलाश करेंगे तो वो कहां तक जाएंगे डाक्टर सुरेश मिश्ट ने एक बार मुझे अपने PhD का एक पुरसाने हाल बताया था बात्चित में और तब मैंने उसको कहा था कि यह जो आप कह रहे हैं बड़े symbolic significance की चीज़ है हुआ यह था कि वे केड़ी वाजपई के अंतरगत जो है PhD करना चाहा रहे थे और गोंड राजा मदिकालीन होने से वो PhD जो है उनके विभाग की नहीं थी उनके विभाग में रेजिस्टर नहीं हो सकती थी केड़ी वाजपई जी के विभाग में और इसलिए उनको कहा कि आप इसका विश्यद फोड़ा सा चेंज कर लें उससे प्राचिंतम काल से अभी तक का सत्रा ससी तक के समय का उसका कर लें तो उन्होंने मान भी लिया और उसको उसी तरह से उनके प्यश्टी हुई लेकिन वो एक नियती का संकेत था कि ये जनपद ये लोग इनका ओरिजिन अमबर्टु एको की तरह मेडियल एचिस्ट में नहीं ढूंडा जा सकता ये तो बहुत प्राचिन काल से ही चले आएं हैं और इस कारण जब उन्होंने देवगड के गौन राचिय पर लिखा या मकड़ाई के गौन राचिय पर लिखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा और मद्यकाल पर मैं देखता था कि उनकी जो विशेश अगिता थी वो उर्दू और फार्सी उनके ग्यान से और सम्रत हो गई थी तो गोनों के लिखते समय जो है वो अकबर नामा को भी की मदद लेते थे आईने अकबरी की मदद लेते थे बाच्छा नामा की मदद लेते थे और मासर अमराज स्रोतों का जो है लाब लेते थे ये एक उनकी बड़ी जो ऐसी चीज़ है जो मुझे रिखांकित करने लाइक लगती है दूसरे जो लगते है मुझे की जंजातियों के बारे में जोर रुने इतिहास लिखां क्योंकि वो इतिहास बहुत कम मिलता है जंजातिय और समाज जो हैं वहाँ दरबारी पिहास्काद नहीं थे वहां लिखत अभिले रखने की पद्दती भी कभी नहीं थी और वो लिट्रेसियों आधारिज समाज भी नहीं थे वो और nouveau समाज थे वहां लेज़ा नहीं था और अउरचर था और उनकी परमपराई थी और उनके प्रति वो इसलिए इतने आध्रथ शील और इतने संड्रक्षन शील रहते थे, तो इसलिए नहीं रहते हैं कि वो रूडिवादि थे बल्के वो इसलिए कि कस्टम्स उनके लिए एक तरह का लेविंघ वर्ड होता है। और इसी में से, इनी कस्टम्स में से, प्रोफेसर इस सुरेश मेशी जो है, वो अपना इतिहास चुन लेते थे, और सत्काली इन सत्ताओं के साथ, जो है, इन जनजातियों का कारिय व्यापार, वो भी एक ऐसे तरीके से ढूंड लेते थे, जो वैरियर एल्विंग जैसे, जो गंभीर तरीके से प्रोफेसर मेशन ने करके दिखायाता है, इतिहास का जो ये सब आल्टरनाइज़एशन जो उन्होंने किया है, वो उनका एक बहुत बड़ा योगदान है, और मुझे लगता है कि किसी ने किसी दिन जो है, इसको ब्यापक इसकर पर जो है, स्वेकार किय जाएगा, उन्होंने इन जनजातियों के इतिहास को अन्यकाग द अदर का इतिहास समझ के कभी नहीं देखा, उन्होंने इस प्रेशलित ध्रम को भी तोड़ा, कि जनजातियां जो है, वो राश्टी जीवन के मक्चिनताओं से दूर, अपने पैगन पैराडाइस में रह र से दिखिया कि जनजातियां भी जो है राश्टी विपदाओं से संगश कर रही थी, और वो संगश सिर्फ अपनी अस्मिता की सुरक्षा के लिए किया जाने वाला संगश नहीं था, वो राश्टी संगश का सहभाग था, तो इसलिए मैं उनका आभार मानता हूं, और इसलि बार मुझे लगता हैं, वो किसी स्पेंजर के अब्चेक्टिविटी वाली गेस के साथ नहीं लिखी रही है, वो एक इतिहास लेखत के अब्चेक्टिविटी हैं, जो एक डिसिप्लिन, एक विद्यान शासन का फल होती है, भारत में सिटी म्यूजियम जैसी परंपराइं हैं, इसलिए इस्थानियताओं का इतियास लेकर हमारे उस तरह सो होता भी नहीं है, और हमारी पार्ट्री चरियाओं का हिस्सा भी नहीं बन पाता है. कभी-कभी सरसोती सबिता के नाम पर भी आवा जोड़ जाती है कि उसे पढ़ाया जाना चाहिए लेकिन इंधर का इतना भाव है हमेरे यहां कि नर्मधार खाडी सबिता हमें क्यों नहीं पढ़ाय जाती हमें समझ नहीं आता इने ब्रिटेन में में देखता था कि 1908 में बॉर्ड आफ एड़ुकेशन ने सरुकुलर जाली करके स्कूलों को अपने टाउन और डिस्क्रिक्ट के एकिहास पडाने के निदेश दिये थे इसी कोई चीज यदी हमारे यहां रही होती तो हम डाक्टर सुरेश में शिर्किया अवदान का अधिक आदत पक्रपागते लिए मुझे लगता है अभी हालत यह है कि हम मध्यव अद्धिक प्रदेश में संस्कृति वीभाग के सुराज संस्थान को सिक्षविभाग से झोख कॉ elles में संस्कृति वीभाग में जैसे मैंने स्राइशनस्थान ने प्रकाषित की दोज़राइड में, फिर सहजादा फिरोष शाह पर जो है, उनके एक फुस्तक है चोड़ी सी, वो भी इसी सुराइशनस्थान ने प्रकाषित की थी, इसके लाएब वण्या प्रकाषियन और मद्य परदेश इंदीगरिंद, तैज्मी न सिक्ष्या विभाग की पार्टिक्रियाओं का नियमित हिस्सा बनाया जा सका वो नहीं हुआ और यह मुझे एक ट्रेजरी लगती है कि हमारे पार्टिक्रम जो है अपनी तरह की रिजिटिटीस में जगड़े हुए हैं ना उनमें स्वातंत्रे उत्तर इतिहास लेखन को को इस स्थान मिलता है कम से कम कुछ है सिक्रतियां हमारे स्कूल कालोच की लाइब्री इस का ही हिस्सा बन जा तो डाक्टर सुरेश मिश्रा जैस से प्रातिव लगों की स्मरदी के साथ कुछ नियाय हो आज विभिन जिलों में डिस्टिक्ट टूरिस्ट प्रमोश्शन सुसाइट हैं जिला परातात्मिक संग बने हुए हैं कम से कम उनी के जरी हम इतिहास की इस्थानिक्ताओं के कुछ दवाक्ष कुछ श्यतिश तयार कर लें तो एक बड़ी बात हो जाए डाक्टर सुरेश मिश्रा जो हैं इतिहास की इनी टेरी टेरोलेटिस में जीवन भर विच्रन कर और स्वराज संस्थान और संस्कति विभाग की ओड़ से हम लोगों ने एक कोशिश यह की थी 1857 के सुतंता संग्राम के बारे में क्योंकि हम देखते थे कि इसे म्यूतिनी बताकर अवगर्णा करने की एक प्रवरतित चल रही थी बहुत दिनों से और 1857 के समर को चुकि और सावरकर ने निरूपित किया था और सावरकर यह कहें कि उनका विरोध करना इन दिनों प्रगतिश्रीन और धर्म निर्फेक्ष रोने का सौमय और प्रमान पत्र अर्चित कर लेना है तो कई लोग इस चक्कर में 1857 की स्क्रांती के चरीत रहनन में आपने वेशिक व्यक प्रदेशन जो है हमारे लिए बहुत उपयोगी सिद्धुआ था मध्यप्रदेश के रणबाकुरे और मध्यप्रदेश के सूर्मा जैसे पुस्तकिन जहें उनकी थी हमारी बहुत सी गतिविदियों में वो सदस्य थे अध्यक्ष थे और 2016 में तो साहितिकी द्रश्की से सं और उनका लेकन चोह सिरुपि इंधासा नहीं था उन्होंने 1a जीवन पर लिगाता पर्यावरान पर लिगाता और उनकी लेखने की शेरी जो है बहुत साहितिक थी तो इस रस्वी से जो है वो ऐससा प्रस्टायप राफ्तिकरने की पूरे अधिकारी थे प्राये कहा जाता है कि most history is guessing and the rest is prejudice लेकिन डाक्टर मिश्य का सम्मान जो है हमेशा इसलिए किया जाएगा मेरे विचार से कि वे न तो पूर्वानुमानों में उल्चे थे और नहीं पूर्वाग्रहों में वे घूमते थे और स्वयम देखते थे विदीशा के उदैपूर का उनका जो लगाता भ तब उनकी इस्पुनती पर आयोचे श्काहरी करम में मैं आप सभी को सादोवाद भी देता हूं और आप सभी के प्रती शुब कामना हैं भी प्रकेट देता हूं प्रणाओं मैं अम्यूट कर लिजए प्लीज तर आज तुम्हें भूलती जा रहे हैं तो बार बार आपको कहना पर रहा है सॉरी बहुत दन्यवाद पहले तो बनोश सर्का और हम जो मॉडन होने की कल्पना करते हैं या कहते हैं तो वो कपड़ों से नहीं होता दिमाग से ही होता है और सुरेश मिष्टी का जैसे अभी आपने कहा कि पूर्वा अनुमान और पूर्वा ग्रहों से मुट यह मेरे कहाल से सबसे पहली एक कदम होता है जब हम एक फ्री माइंड गएर माइंड फ्री माइंड के साथ अब हम आगे चलते हैं तभी हम प्रगती भी हम तभी कर पाते है और अगर पैजुडिस है तो निश्यत रूप से हम पीछे की तरफ ही रह जाते हैं बहुत धन्यवाद सर बहुत बहुत धन्यवाद और अब मैं अपने कारिक्रम की आज की अदिश्टा कर रहे हैं दॉक्टर कूरं सहिगल जी जो की 1937 में मिया वाली पाकिस्तान में आपका पाकिस्तान जाने की पहुत इक्शा भी है मेरी सतत लेखन करते हैं बहुत सारी पुस्तक अनकी है अब Character Divya saltigya Satya अबी दो कुस्तके मेरे मुझे उनकी मिली है दश्पुर के उपर दश्पुर मालवी नारियों के उपर हुपर और 78 कुस्तक सभी तक उनकी किताब है अबी उनका मैं आपको बताओं कि हीर मैंने अभी उनने दी है हिंदी में ही जो की ट्रांसलेटेड है और वो उसका मालवी में अनुबाद करना चाहते है यह फकीर है इनका जो राज सिंगासन है वो फकीरी है और खजाना जो है कलम का है इनके पास ही और सारे जो तमाम हम जैस चाहने वाले हैं वो उनकी रियासत तो यह हमारे ऐसे हैं एक दिन एक दिन ऐसा नहीं गया आप यखीन मानिये कि वो मुझे फोन ना करते हूं और यह पूछते ना हो कि कैसी हो ठीक है और पूरा प्रोना काल में और मुझे तनी शर्म आती है कि यह काम मुझे करना चाहिए लेकिन उससे पहले जब मैं सोच रही हो कि उनका फोना आ जाता है आपको बहुत-बहुत प्रणाम और मैं चाहते हूं कि आपको प्नाउट दोते हैं यह सेगल जी खुदी सुधार करेंगे भगत सिंह मिया वाली के तो नहीं थे? मैं उनकी engagement का जो है कि हमेंड से मिया वाली कि इस देश के बड़े-बड़े विद्वानों को आमंत्रित करके एक ऐसी भूती पर चर्चा कर रहे थे जिन पर कितनी भी चर्चा हम करें तब भी कहना पड़ेगा नेती नेती और अभी कहना बाकि था अभी और कहना बाकि था अभी और कहना बाकि था अभी और कहना बाकि कि या था तो समय का बहुत ना रखिंगे तो मैंने कहा तたいक ये थैं कि हो कि जो व्यक्ति अपनी भावनाव को व्यक्त करता है उस भावनाव के प्रवाह को हम कैसे रोब सकी है बहुत कठिन होता है किसी की भावनाओं के प्रवाह को बाधित कर देना या रोब देना दूदिनों से जाप्टर मिश्रा जी पर हम लोगों ने जो चर्चा की उनके संस्क्रौनों को हमने जो शेर किया परस पर उसमें सबसे महत्पुन बात ये रही कि हम लोग आज भी ऐसा अंधो कर रहे हैं क्योंकि मैं बराबर सुन रहा था सब लोग बार बार हैं ऐसा कह रहे थी यह उनको लगी नहीं रहे था कि ये थे शब्द हम उसके लिए लगाएं ये हैं और थे की जो दूरी है अभी भी हम लोग इसको पाथ नहीं सके शायद बहुत समय तक हम इसको नहीं पाथ सकेंगे अधश के सामने एक बड़ी समस्या होती है कि आखिर में बोलना होता है और समय की सीमा का उसको ही ध्यान रखना होता है मैं कल एक किताब पढ़ना था उसने एक दार्शिनिक ने बहुत अच्छी बात कही कि ऐसा लिखो कि लोग उसको पढ़ें और आगे वो लिखते हैं कि ऐसा करो लोग उसको लिखें कि ये डाक्टर सुरेज मिश्रा जी के साथ में पूरी एक तरह से ये सूत्र लागू होता है मैं कि अबल इस परमपरा में इस दायरे में दो व्यक्तियों को जानता हूं नटनागर शोग संस्तान के डाक्टर अगुवीर सिंग जी और सुरेज मिश्रा जी जिन पर ये सिद्धान्द लागू होता है इन्होंने जो भी लिखा है वो पढ़ा जाएगा पढ़ा जा रहा है और जो भी किया है उस पर लिखा जाएगा और लिखा जा रहा है कि इसमें एक बात और भी थी कि नटनागर कोई संस्तान के डारेक्टर संस्ता पर डाप्टर रगवी सिंग के पास तो एक बहुत बड़ी संस्ता भी थी लेकिन सुरेश मिश्रा जी तो खुद ही एक संस्ता थे एक स्कूल थे एक परंपरा थे वो जहां पहुंच जाते थे वहां ऐसा लगता था एक संस्ता पहुंच गई है एक स्कूल पहुंच गया है और उनको ऐसा अधिकार था कि वे हमारे सिर पर हाथ रख कर के हमको आशिरवात दे दें हमारी पीट ठपठपा कर हमें उटसाहिद करने शाबाशी दे दें और वो चाहें तो हमारा कान पकड़ कर मरोड दें शिक्षा दे दें ऐसा अधिकार होच कम लोगों को प्राप होगा है मैं तो लोक शहित्य विद्ध्यार्ति हूँ कि टिहास तुम्हें जानता नहीं एक बात मैं जानता हूं अच्छी तरह से ज combos रहे थे ज्यानता हूं मनोष शिरवास्ताव जी जब बोलते हैं तो अब वाटें नहीं बोलते बहुंद मंत्रों का उच्चारण करते हैं आप लोगों नहीं देखा होगा कि आज उन्होंने इतने कम समय में जितनी बड़ी बातें कहीद्ण व यह बहुत कछिन होता है बहुत मुश्किल हो है तो मैं कह रहा था कि जब इतिहास और जब लोकसहित और जब पुरा तत्वर ये तीनों एक दूसरे के ऐसे सहायक हैं कि किसी का भी काम एक दूसरे की बिना नहीं चल सकता मैं पिछले जिनों महत्पूर महाविध्याला के तहने पर एक फीटम फैटर हिरा सिंग्ध जमादार पर काम कर रहा था एक गाथा थी मेरे पास और उस गाथा में एक समस्चे आ गई इतिहास बीच में आ गया हिरा सिंग्ध जमादार ने मलहार गड़ पर महत्पूर की एक सेना पर आकरुन करना तै किया था और ये तै हो गया था कि वे उस सेना को नीमच नहीं जाने देंगे उस सेना का लक्ष यह था कि नीमच की जो विद्रो हुआ है उस विद्रो का जमन करना था चार रिसाले लेकर के बोड़िक और ठंट चले और आच जनवरी सुबह साथ बज़े साड़े साथ बज़े उन्ह कि महत्पुर शामनी पर आपकरना करना था हीरे सिंग्व जमदार को और सदाशिव भाई को मिलकर भाव से कहा कि भाव आप यहां समालो पिंता मत करना मैं उन्ह चारों रिसालों को ना तो नीमच पहुंचने दूँगा और ना महत्पुर पहुंचने दूँगा लेकिन भानत किसी को नहीं लगे कि मैं कहां हूं और हम क्या करने वाले हैं वहां एक समस्या ये पेट ऐसा फ्रस गया इतियास का कि जब उन दिसालों ने मलहारगड के बाहर अपना पड़ाव डाला रात को नीमच से पहले तो वहां यह आता है कि वहां पर हीरा सिंग जमादार ने रात को आधी रात को आक्रमा कर दिया और बोरिक और हंट की हच्चा कर दी और बहुत सारी सेना को नट्ट कर दिया साक्ष कहते हैं कि साथ तारीक ती और मेरी गाता कहती है कि वो छे तारीक थी बड़ी समस्य हो गई मैंने का भी क्या करें तो मेरे पास तीन ऐसे विभूतियां हैं जब मैं इतिहास में भड़कने लगता हूं मेरा लोग साईट जड़ाज की दुरूरत समझता है तो फिर मैं या तो डाप्र संजे संजर्णकार को फोन करता हूं या भानपूरा डाप्र Pradum folant करता हूं या पिलाड़े सोएथ मिश्राजी को फोन करता है मैंने उन्हें फोन किया मिश्राजी बड़ी पहल्च भशी है कि अगर उसने साथ तरीक को अगर नो तरीक को आकरण किया कि वह सबस्खेर सबस्खेर आठ बज़े आठ जून को महतपुर में आक्रण करके वहां से निकल करके वहां नहीं पहुंचका और अगर साथ तारीक को अकर में करता है तब वह मह्टपूर नहीं पहुंचका और ये छा विल नहीं बात प्धा ये क्या कि आजाए बताईए अब बोरा सेगल साथ अथ परेशान में इस विफिंग जमादार ने भी अधी रात को और गतर मनें किया कि तारी क्या रही होगी भाई मैंने का मिश्श़्ेख से सा थारीक रही होगी तो बात ह jumper हो गई आप शे तारीक लिखिए के यूंकि छे अरीक मो राथ तो आक्रना करके और वहां से निकल करके वह महत को पहुंशकता था लगबग सवा सो किलूमेटर उसको मुझिताय करना की गोड़े से गोड़ों से इस प्रकाल से वो अपनी तुरत मुद्धी से तक्काल समस्यों का समाधान करने ने सक्षम के और ऐसे बहुत कम लोग होते हैं एक बार मुझसे एक बार नहीं कई बार डाप्टर सुनकार कहते हैं कि आपनी जीवनी लिखो और मैंने शुरू भी की शुरू की तो वहां करते कर पर दूसरे काम आ जाते हैं फिर रुक जाती है तो मैंने अपने बारे में एक दोहा लिखा था और वो दोहा आज मुझे लग रहा है कि शैद मैंने डाक्टर सुरेश मिश्रा जी के लिए लिखा था था वो दोहा इस प्रकार था कि किस से प्रीत करूं मैं बोलो और किस से मुझको सब मा जाये से लगते सब की मांगूं खैर और ये भाव ये शक्ती ये विचार के वज़ दाक्टर सुरेश मिश्रा में ही हो सकते थे क्योंकि जो मा जाये समझते हैं सब को किसे के पांच बेटे हों तो पांच में से वो मा किस किस को प्यार करे और किस को प्यार नह करे उसके लिए तो सब एक देसे होते हैं एक बहुत अच्छी सुद्धारण मुझे याद आता है अभी बात की थी कि ए उन्निस की दो हजार उन्निस की नो और दस तारिक को जब भोपाल में सेमिनार करने से सम्मान का सब सेमिनार करने हैं के दों सबस्ति ये सबलोंग विदा हो गए। उसा होता है जब भरात विदा होते ही ह वह जाती है इसमान भी चेव से imply नहीं में ठकान भी होती है हम सब लोग पांच लोग हम मिश्रा जी के मकान पर थे ड़क्टर सुरंकार मैं चारु चित्रा जी और दो भेहने औरती अब हम सो लोग वाए बैठे हुए मिश्रा जी के सामने हैं और सब लोग एक ही बास कहना चाते थे और कोई कहनी पारा और अचानक पांचों के मुह से एक शब्द निकला भूक लगी है और ये भूक लगी ये शब्द जो है केवल आदमी मा के सामने ही कह सकता है बाप के सामने नहीं कह सकता है और जब भिश्रा जी ने सुना के पांचों ने एक साथ कहा एक भूक लगी है तो भूप तो लगी है भाई और उनके चेहरे को अगर आप देखते आप लोगों ने ध्यान दिया या नहीं दिया डाक्टर स्वनकार जी चाहरू जी उनके चेहरे पर जो आभा उस वक्त प्रगट हुई जैसे मां के चेहरे पर एक विचार आता है कि मेरे बच्चे भूखे ह वह भाव उनके चेहरे पर मेशने देखा उन्होंने कहा कि वह किचन है जाओ जो बनाना है वह बना Low और हम पांच में गये क्या नहीं बना इससा करो सब को अपनी यात्राइं करना है मझे निकलना है और सबको निकलना है तो खिचड़ी बना लेते हैं वो जल्दी बन जाएगी और एक साथ बन जाएगी बार-बार कुछ नहीं करना पुड़ेगा तो सब को पसंद आ गई हुआ पटाफाट pardonो मेंसे चावल निकाले डाल निकाली एक बेहने चावल साथ की एक बेहने जाल साथ की उनको ध्वाया और कुकर में डाल दिया और जो कुछ भी डालना था वो सब एक साथ डाल करके जखकन लगा दिया और थोड़ी देर में सीटियां बजने लगी और खिचडी तयार हो गई और हम सब लोग भीया अपनी अपनी फ्लेटें लेकर कि वहां खड़े हो गए जाकर के बिया खिचडी दे दो बिया खिचडी दे दो और चारू चितरा में बच्कन खोला तो सब की प्लेटों पर खिचडी परोस में शूरू करें बात बहुत सामाने बात है मित्रों लेकिन जब वो खिचडी हमारी प्लेटों में आई और एक प्लेट लेकर के जब चारू जी मिच खिच्डी की प्रेटे हमारे साथ में उकर हमने खाली कर दिया अब में एक चत्राई की जी ऐसे मौक़े पर खाने के मौक़े पर चत्राई तो कर लेता हूं मैंने का चारू जी अगर इसमें एक चमच घी डल जाता तो खिचड़ी का आनंद और बढ़ जाता सोगंद तो बढ़िया आ रही है मिश्रा जी ने जो क्या कहा आपको क्या कहूं मैं उनने का रही है पंजाबी घी की बेना खिचड़ी नहीं खाएगा जाओ बहुत बहुत बड़ा खड़ा बना दिया पर जब भी का मौक आया तो मैंने इशारे से कह दिया मैंने का पूरा भर दो इसको जब खिचड़ी में घी पूरा भर गया तो मैंने फिर चतुराई की मैंने का लोग सोचेंगे का हमको तो एक एक चमबट मिला और इस पठ्ठे ने तो पूरी खिचड़ी में घी ही डलवा दिया मैंने ततकाल घी और खिचड़ी को एक मेव कर दिया मैंने का मालूम ही नहीं पढ़ने दूँगा इसमें भी पड़ा है और हमने वो खिष्डी जब खाई तो सुरेश मिश्राजी के चहे पर जो संतोष था उनके आख में जो डबडबा आई थी उसको मैंने अंधव किया मा को लगा कि मेरे बेटों को अब भूख नहीं लगेगी उनका पेट अब भर जा तो मा कैसी तरफ्त होती है मा कभी का भी कहती है एक ही रोटी है तुम दोनों खालो बेटा तुम खालो के तो मेरे पेट तो वैसी भर जाएगा वो भाव उस्वक्त मैंने डाक्टर स्रेश मिश्रा जी के तेरे पर देखा जिसे मैं आज भी नहीं भूलता शैद आप लोग भी नहीं भूल पाएं वो ऐसा संस्वन है जो जीवन घर मैं सुनाता रहूं तो सुनाता रहूं कभी वो पुरातन नहीं होगा आज मुझे समय का अर्मान है हम लोग बहुत लेट हो गए हैं इसको भूल को बहुत है डाक्टर मिश्रा जी से जो मेरा इतना भी समय के साथ में भीता एक चुंबत्य व्रतित्वके धनी के साथ में भीता जो उनसे एक वाज गया वो फिर जुड़ गया फिर उनसे छूट यह नहीं पाया और उनलने चोड़ा भी नहीं कि साथ बने रहे में आज भी हमारे साथ नहीं दिखें, तो जब भी हम कोई सेमिनार करेंगे, जब भी हम कोई कारिकरम करेंगे, जब भी हम इतिहास पर बात करेंगे, तो मिश्रा जी हमारे बीच में वैसे ही बेटे होंगे, जिसे राम पठा में हनुमान जी बेटे रेते हैं, अपना आसन बिचा करके, चाहे हम को द और बीच में एक बात में अंत बे चाहूंगा, कहा गया, बार बार कहा गया, कि वे पहले सामयवादी धियास करते up के समाजबादी और समाश गया, फिर मार्कसवादी कहा गया, पिर राष्टवादी कहा गया, इस सारी बाते हैं तो आप लोग जानें, आप इतियास के लोग उनकी बाते हैं, मैं तो सहिस्तिक की बात करता हूँ, लोग सहिस्तिक बात करता हूँ, मैं तो यह जानता हूँ, कि वह मानवता बादी इतियास आरते, वो मनुश्य थे, उनमें जो मानवता थी, वही उनका इतिहास था, वही उनका जीवन था, वही इनसान की तरह जीए और इनसान की तरह चले गए, मौत उनको नहीं ले गई, मौत को उन्होंने सुईकार किया, कि आ जाओ, बार बार में दरौजे पर खड़ी खड़ी दस्तक क्यों दे रही हो, आओ, भी हमारे बीच में रहेंगे हमेशा हमारे बीच में बने रहेंगे मैं धन्नवाद देना चाहूंगा जब्टर संजे सुनकार जी को चारु तित्रा जी को और सारे नित्रों को भीशेश करके आज को हमारे जो शीर गेस्त हैं, मुक्य अतिती ही रहे हैं शीर वास्ताव जी को कि उन्होंने हमारे इस निवेदन को सिर्फकार करके हमारे बीच में बजारे और हमको अपने महत्पुन शब्दों से नवाजा मैं उनको फिर एक बार धन्यवाद देता हूँ इस संस्ता के जम्यदार सदस्य के नाते मैं उनका आभार मानता हूँ कि वह हमारे बीच में आये और उनको नोंने हमें बहुती महत्पुन अपना वक्तव हमारे सामने दिया मैं संजे सुनकार का शाहुजी का सारी मिचनों का और जो आज हमारे बीच में नहीं बैटे हैं तो चले गए हैं उन सब के प्रदीवी एक संस्ता के जम्यदार सदस्य के नाते हूँ उनका भी आभार मानता हूँ कि उनने हमें थोड़े से एक फोन पर हमारी बात उससे सुच्ण किया और दो जिन तक हूँ से जुड़े रहे हमुंका बहुत बहुत तो अभारी हैं मैं हमकर धन्यवाद करता हूं और बहुत धन्यवाद सर अपने बहुत सारी यादों को ताजा कर दिया तरिक्रम का अंत जब भी होता है अधिकतर मैं शेहरयार साहब की पंक्ती जरूर बोलती भी हर मुलाकात का अंजाम जुदाई के लिए फेलिसिटेशन प्रोग्राम में बोला था तो सुरेश मिश्र जी ने बात में मुझे का मैं बताता हूं फिर से मिलने के लिए लेकिन 20 साल का उनने वाइदा किया था वहाँ पे स्टेश से कि मैं रहूंगा मैं अब CIHRF के डिरेक्टर डॉक्टर संजे सौनकार जी को आभार प्रदर्शन के लिए मंतृत कर रही हूं और नहीं लोग खामोश रहते हैं एक सर जमाने में जिनके खुनर बोलते हैं कैसे वो खामोशी के साथ प्रोग्राम इतने बड़े-बड़े आयोजित कर लेते हैं और किस जंग से कर लेते हैं उसके लिए बहुत-बहुत साधू बाद सर ओवर चुलिए जिनके आप सर मेरे उपर या आरोप लगता है कि कारिकरम के अंत में जब समापन समारो होता है तो वोट अप ठैंक्स आप ले लेते हैं और बहुत-बोलते हैं तो कारिकरम जब भी होते हैं दो दिन के कारिकरम है पूरे दो दिन मैं सुनता हूँ और मुझे कारिकरम के बिलकुल अंत में मौका मिलता है अपनी बात करने का तो और बहुत इत्मिनान के साथ मैं अपनी बात कह पाता हूँ तो शायद मैं थोड़ा सा समय लूँ आपकी सेवानिवर्थी पर कितने लोग खुश हुआएंगे मुझे नहीं पता आप खुश हुए और नहीं हुए मुझे नहीं पता लेकिन मैं जरूर एक माई को बहुत ज्यादा प्रसंद हुआ था जब आप रेटायर हुए बैसिकली आपकी जो रुची है वो अकादमिक रुची है आपके टेस्ट को मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ और पिछले 15-20 सालों से आपसे संपर्क में हूँ बहुत सदत संपर्क तो नहीं रहा लेकिन जहां मुझे आवशका मैसूस हुई जरूर आ दो प्रूसरे नहीं रहा है तो नहीं है जो गष्टाय। मॉन के मुझे जहिएए हैं सुरेश मिश्यों के जैए हुई अगदार थे हदो और अपने पुसृतक यह और इस उप्क्रम को हमें आगेए रहना है और आपके लिए खास तोर पर मैं इस बाग को कहना चाहता हूँ, जो आपकी रुची है, अब चुकि आप प्रशाश्किय दायद तो आपके पास नहीं है, तो आप बिल्कुल सुचंद रूप से, क्योंकि जब आप प्रशाश्निक अथकारी थे, तो अकादमिक कारियों को आ सब्सक्राइब कारियों के साथ होंगे, जो कि आपका सब्जेक्ट हिंडी रहा है, लेकिन इत्यास के साथ भी आपका प्रेम है, और निशित रूप से, हम सब आपको विभिन प्लेकॉम्स पर अपनी वाग कहते हुए हम देखेंगे, मैं आपका बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, सुरा संस्थान के मात्यम से आपने सुरेश मेसिजी की जो सेवाएं ली है, अभी कुछ सर महां अधुरा कारे में, जिनको पूरा किया जाना है, आप 23-43 जिलों का सुगंता संग्राम पर इत्यास तो लिखा गया, दो-तीन जिले रहे गए थे, दुरभागी की बात है, सर कि अभी तक उन स्क्रिप्ट को पुस्तकों का रूप नहीं दिया जा सकता है, और एक बहुत अच्छी बात में इस प्लेटफॉम पर आपनों के समक्ष रखना चाहता हूँ, कि सुरेश मेसिजी जी ने अभी पोरोना काल के दोरान की सुराज संस्थान के जो अधिकारी पे, उनको यह आश रूपया भी नहीं लूगा, आपसे कोई मान दे नहीं लूगा, और आपको जानकर बहुत प्रसंता होगी, कि कई जिनों के सुतंता संग्राम के इत्यास का उन्होंने संपादन किया, वो शायद रहे गए होंगे, और अभी दो चार जिले और रहे गए हैं, जिन पर सुतंत पड़ा काम रहे गया है, आप भी आउगत है, सर जब दूसरी पारी आपकी रही संस्क्रती मंत्रा लेकी, तब भी आपके समख्ष ये बात आई थी, और इसके लावा एक और महत्म काम जो है, वो सुरा संस्थान के माध्यम से जो शोत संगोष्टियां हुआ करती थी, अपने हाथ में लेजे, और जहां संबभ हो, इस कारे को हमें पूर्ण कराना है, हमारी टीम की जहां आपको मदद की आवश्यक्ता होगी, हम जरूर करेंगे, आपका मैं, जी सर, अब मैं बताओं कि ठट्ग्या और अमिताब जहें, वो मेरे प्रशासें को तरह दिखा रही हैं, जी सर, इनको एक आपको परशासें को पाहर हो गया उससे, लेकिन ये चीज़े मुछे याद है, उस समय ये तियोरी थी कि हर जिले का 750 ग्राम पर अपनी पुस्तत होने चाहिए, एक क्योंकि ये जो एक लोगों ने इंप्रेशन बना दिया था, कि मध्यकरदेश ने सुदंदा सग्राम में कम भाग लिया या वो सब किया, ये चिंगारी पर जगे जगे फूटी थी, जी जी से हम दोगों ने वो प्रकाशित भी की थी, और काफी कुछ जैसा आपने बताया कि हो भी इंद्रसमें, लेकिन कुछ जिले रहे गए थी, और उसके अलावा जो उस काम पूरा होना है, तो प्रक्या और मिताप से कहूंगा कि वो थोड़ा सा वहां वे प्रशासन में पीछे लगे, इस बात की और भी ध्यान दिलाना चाहिए मिछे आप लगों का, कि पूरे अपने दार में, मिष्री जी ने मुचे एक बार भी इन संबंदों का उलेग नही कि पूरे नहीं कि पूरे नहीं कि पूरे उलेग नहीं किया, फिर बहुत बाद में जो है, फिर में चेक बता लगा किया रही है, और अभी लास्टेंग जब कुछी दिनों पहले, ट्राइबल म्यूसियम में एक अच्छा खासा कारी क्रेम हुआ था, तो प्रोना काल के दार तो उसमें जो है, मेरी यारल की मुलाकात ही तो वहाँ पर भी यह थोड़ी सी चर्चा हम लोगों ने की थी लुकिन फिर रह गया है, इक अधूरा काम, उसको किसी ने किसी तरह से पूरा हो, यह मेरी भी प्रार्टना है, जी सजी, बहुत हो धन्यवास सर, और मैं यह जानत इन कामों को, अधूरे कामों को हम पूरा करेंगे, मैं आपका आभार व्यक्ति करता हूँ, सर, हमारे बीच रोसर सुरेश मिश्र जी के बाल सखा, ड़क्र आर्पी मिश्र जी मौझूद है, मैं उनका भी घरदेश से आभार व्यक्ति करता हूँ, मैं देख रहा था कि आर्पी मिश्रा जी को समापन सत्र में विश्री स्टित्री के रूप में शामिल किया गया था, सर, आपको दिलम का सामना करना पड़ा, मैं चमा प्राश्य हूँ, आपका मैं हार्दिक आभार व्यक्ति करता हूँ, आपसे हमें बहुत सारी जानकारियां मिली, हम अवगत किस तरह से प्रेशर सुरेश मिश्री ने अपने आरंविक यात्रा शुरू की थी, हमारे बीच समापन सत्र में CIHRF की सरचक मंडल की दो सदस्याएं, डक्टर प्रवास समीर अवस्ति जी और डक्टर मंजु दुबे मेडम दोनों यहां मौजूद हैं, और लगातार में द पूरे-पूरे समय अपने पद का दाइब तो समझते हुए इस कारिकरम में मौजूद रहीं, और यह ठीक है कि दोनों ही प्रवेसर सुरेश मिश्री जी के साथ जोड़े हुए, लेकिन अगर हम देखें कि पूरे समय जोड़े रहना काफी तारीफ में काबिल है, और दोनो सब्सक्राइब के छे स्तम्मों की तीन बेटियां और तीन बेटे, आप सभी लोग, प्रवेसर सुरेश मिश्री जी ने जो विरासत छोड़ी है, पारवारिक विरासत से बाहर निकल कर जैसा कि मैं दो दिन से देख रहा हूं, समझ रहा हूं, और श्याम जी ने भी कहा, अम संतल्के थी, मुझे यहां ये बात कहनी है कि सुरेश मिश्री जी ने बहु मंजला इमारत को तैयार कर दिये, अब ये बहु मंजला इमारत जिन इस्तम्बों पर खड़ी हुई है, हो सकता है कभी वो इस्तम्ब उतने मजबूत नहों, आप छे इस्तम्ब सुरेश मिश्री द्वारा निर्मे तो इस बहु मंजला इमारत को मजबूती प्रदान करेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है, और मैं आप लोगों को आश्वस्त करता हूं कि व्यक्टिगत रूप से मैं और मेरे साथ सियाई अचारिप के, और ज़रूरी नहीं है, सियाई अचारिप मेरे अन्य संस्थाओं से भी हैं, वो लोग सब मिलकर आप लोगों का सहयोग करेंगे, और सुरेश मिश्य जी के लिए जो बात कही जाती है, कि वो एक व्यक्ति नहीं, वो एक इनसान नहीं, बल्कि एक संस्था थे, तो हमें उन्हें संस्था के रूप में इस्तापित करना है, और जै प्रास यही होना चाहिए, कि हम उनके अपेक्शाओं पर खरे उतरें, और जिस दिन से सुरेश मिश्य जी हम से बिछने हैं, उस दिन से ही मुझे यह लगता है, कि जितने लोगों के काम अधूरे, उनके अपने जो अधूरे काम है, वो तो हमें पूरा करने ही है, जिनके का सुरेश मिश्य जी ने कि आपके यह काम में पूरे करवाऊंगा, वो चाहिए इनिशियल स्टेश पर हो, हमें उनके कामों को पूरा करना है, और जिस भाव के साथ, जिस भावना के साथ, प्रेस्टर सुरेश मिश्य जी लोगों का साथ देते थे, मदद करते थे, हम उसी भ आपन सत्र की अध्यास्ता कर रहे हमारे परम पूजे ड़क्टर पूरन साइगल जी, जो कि C.I.H.R.E.P. के मुख्य संरक्षक भी हैं, और इनका वट रक्ष की तरह हमारे उपर एक साया है, और जिनके बगेर हम एक कदम भी नहीं उठा पाते हैं, प्रफ़र सुरेश मिश जी और पूरन साइगल जी, निश्यत रूप से C.I.H.R.E.P. को आगी ले जाने में सायक से दूए हैं, काम हमने किया, लेकिन इनका जो मार्डशन रहता था, इनका जो आशिरवात रहता था, उसकी कोई तुलना नहीं हो सकती है, अभी चार-पांच दिन पहले ही जब हम ए समय का अनशाशन की बाट आ रही थी, मैंने एक बेँ्रोट केर साओ य लेकर लेकर पूशिश electro camera करेंगे, एक काम करो आप समय का अंशाशन रखो उसका, पालन करो और जो गलतियां होंगी, वो मैं अपने सर पर और लूगा, और आप से जो भी नाराज होगा उसको मैं मना लोगा यह इनका बड़पन है पुरन साइगल सर हमेशा बड़पन दर्शाते हैं और ऐसा ही आशिरवाद हमें चाहिए सर आप पूरे दो दिन हमारे साथ मुझूद रहे संस्ता के मुख्य समख्चक का दायत आपने पूरी तरह से निवाया है उस से यही मैं प्राटना कर रहा हूँ हमारे साथ आप देखिए कि सुभे से काफी लोग जुड़े हुए हैं कल भी काफी लोग जुड़े थे कई बार मैंने देखा कि इस प्लेट्वाम पर अंडेट का मार्क टच कर रहा था और सतर असी तो हमेशा बने रहे आभी भी करी 50 ल साथ हम उन्हें याद कर रहे हैं हम अपने सारे साथियों को जो सी आई चारिफ के साथ जुड़े हुए हैं या जो सी आई चारिफ के साथ नहीं जुड़े हुए हैं या जिन लोगों को इस वेबिनार में इस्थान नहीं मिल पाया है मैं उन सभी लोगों को यह बताना चाह करेंगे एक memorial lecture करा लेंगे लेकिन हम कुछ और ही करना चाहते थे और जो कुछ और था वह इस तरह से हुआ की memorial lecture को हम एक दिन के webinar में convert करेंगे लेकिन आप देखिये कि वो एक का वेबिनार, दो दिन के वेबिनार में कनवर्ट हुआ और वो क्यों था? क्योंकि मैंने पूरे अकादमिक जो दुनिया थी प्रफ़सर सुरेश मिश्र जी की, उसका विचलेशन किया और उस मिचलेशन में जो चीज़ सामने आई वो यह सामने आई कि इस पूरे अकादमे कारितरम को संचालित करने के लिए हमें कम से कम आठ से दस घंटे चाहिए और आठ से दस घंटे चाहिए तो एक दिन में तो हो नहीं सकता तो वो दो दिन में होगा और आप सभी लोग इस बात के साची हैं कि हमने कलपना की थी आठ से दस घंटे चाहिए और आप लोग देख रहे हैं कि कितने घंटे कम पड़ गए हमें जिन लोगों ने बात्षी की जिन लोगों ने अपने उद्गार व्यक्त किये सभी के सभी यह सोच रहे होंगे कि मैं यह बात करना चाहता था और मेरी बात पूरी नहीं होने दी गई मैं सबका दोशी हूँ उन्हें समय पूरा नहीं मिल पाया समय समय पर हम इस तरह के कारिक्राम आयजित करते रहेंगे और वेल प्लांड हम आयजन करेंगे और मैं आश्वस्ट करता हूँ कि जब भी आगे यह प्रोग्राम होंगे इन सारे प्रोग्राम में हमारे जो साथी मेंबर्स हैं तो CIHRF के जिन्होंने प्रत्यच अप्रत्यच रूप से हमें सहयोग प्रदान किया इस वेबिनार को आयजित करने के लिए मैं उनका तहे दिल से शुक्रियादा करता हूँ धन्यवाद ग्यापित करता हूँ कारे करम का संचालन अभी समापन सत्र का संचालन डक्तर चारोजित अब नहीं किया इतने खुपसूटी के साथ कितने बढ़िया लहिजे में अध्यों के साथ भाव के साथ भाव हवक्ता के साथ इन अपनी बात को उन्हों ने रखा और एक सुट्रधार की तरे करे किया मैं का संचाल्न किया था मैं उनसभी के प्रति भी अपनी कि अंकाई प्राटा करता हूं मैं सोचता हूं कि समय काफी हुगया है जो कुछ भी गलतियां हुई है निश्य दुरुप से विलंब हुआ है और वो नेच्छरल का उसका कुछ नहीं किया जा सकता था प्रफसर सुरेश मिश्य जी समय का अंशाशन बहुत रखते थे समय का अंशाशन का बहुत पालन करते थे और मैं कभी-कभी उनसे जब अकेले में होता थ था उनसे यह कहता था कि सर जबाब राष्टी ये 100 संगुष्वी कराते हैं तो 35 या 40 लोगों के साथ कराते हैं और आप अपना 35-4 लोगों के साथ जो संगुष्वी कराते हैं उसमें राष्टी ay 7.broव क्याय के पालन के संगुष्वादर होते हैं, तो समय का अंशाशन किस पर हम चलें और उसका पालन करें जो कुछ भी गलतियां हुई है उसके लिए मैं जिम्मिदार हूँ और आप सभी लोगों से चमा प्रार्टी रहूंगा और एक बार फिर से आप सभी लोगों के प्रती धन्यवाद ग्यापित करते हुए मुझे अच्छा लग रहा है सुरेश में से जी को यार्ट करने के लिए इस प्लेटफार्म पर बहुत सारे बहुत सारे लोग देश के अनेक अनेक जैसा लगुग है कवार जी बता रहते करीब पच्छीस राज्यों के प्रतिनिदी मौजुद थे अपनी बात कहने के लिए तो उनका दाइरा था विशाल दाइर प्रतिना के लिए तो फिर नाइक था विएल दाइरा बहुत से मिनार वहुत से विए अच्छा वेल मैंने स्विए नगट इस अज्टे मैं अपड़ नगट थे अजै कर आसां आप सब लोगों का सायो के आजियों के विए टाने नहीं हो सका अन्यु का प्रतिनिगा टोगो कुछ नहीं बोलना है अजसे बहुत बढ़िया संजय जी बहुत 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 आप आप सभी लोगों को धन्यवाद आप सब के नाम सब के नाम सब के एक बाते मुझे पता हैं हम लोगों को भी आपको जानने का मौका मिला है है अच्छे बहुत अजा किया आप सभी लोहों के सायोग साही सब सभाव हो सका है थाक्कियो पर आप कुछ बहुत फुराश एंप इस बहुत बहुता सभ्त है बट बीटेड वीर द्निवाद रिए लिग्टी थिवान है करता हूं आप दोनों दिन हमारे साथ मुझूद रहे और देवन चोबे जी भी हमारे साथ मुझूद रहे आज सुबहे अच्छा वक्ता में दिया और उमके सायोग से हम इस वेबिनार को कर पाया है पहुत दन्यवाद आप पर दो नमसकार जे थे धे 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 जे वनेशा जे अब दो नमसकार जे धे धे तो आप बूरण सर्व मैं, हमें आपकी पूरी काहनी पता हुआ है, कि अचारू मैं, नील कौन सी किताब ही लिखी, क्या लिखी, पूरी स्टोरी मेरे दोनों अच्छा को पता है, सब हम मिले भी हैं, रग्या जी, हम मिले तो हैं, लेकिन पापा की मुसे इतना सुनते थे, कि वो नील जी को निकल देखा, बट हमको उनकी बारे में सब बता था, उनकी प्लैन मन रहते हैं, गुमने जाने के, मैं सब को पहचानती हूं नाम से, एक एक को, जी, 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 तो बहुत लेकिन, मैं दो दिन से बड़ी स्ट्रॉंग हो रही थी, लास्ट सेशन में, मुझे नहीं समय में आ रहा था कि मैं कहते, पादमे बड़ा बड़ा हूं, बहुत बुरा हूं, अन्यवाइडेबल, जी, बड़े, बहुत तीजे रह गई प्रग्या जी, बहुत तीजे बहुत बड़ा हूं, जी, बहुत बहुत बादमें, बहुत बहुत बड़ा था था, बड़े, बड़े, बहुत बड़े, तो इसमय मैं नहीं थी, और एक दून बाद मैं भी हो गई, तो मैं, मतलब वह एक रह गया कि, वह शहर दिन सार कर रहा हूंग गे, पहली बात मैंने कहा और दूसरी चीज आज मैं यहां शेयर कर रही हूँ अब कि सर को पता है घर में पता है पूरी राथ मैं एक मिनिट नहीं सुई गी और सुबह इतनी परिशान इसी थी मैं अब अब बैठ गई मैं चेर पे बैठ गई और मैंने किताबें ऐसे करना शुरू कर दियो और सर का जान भी आ रहा था कि मैं उन्हें पॉन नहीं कर पाई करोंगी करोंगी और सुबह जब वाटसेट देखा तो यह न्योंची और उस दिन पूरी रात लेने चाहिए तो मैं सोचती हूं बतानी क्या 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 संबंद होते हैं जरूरी नहीं ब्लड रिलेशन्स ही हो अपनों कर जब कश्च है वो तो समय जी सकते हैं उसका तो कोई भी लिए इस वेडिनार पे जुड़े हुए तो भी लोगों को बहुत बहुत नहीं आजने तो शब्द ही नहीं है मैं दुनिया में इससे बड़े-बड़े प्रोग्राम कर ते हूं पर आभी बोल ही भी पार अनिशा जी समाल लिए अपने आपको हम सब लोगों को मजबूत होना होगा और यह मान के चलिए कि सर हमारे साथ हैं और हमें वो रास्ता दिखाते रहेंगे हमें पूरा विश्वास से शरीर नहीं है लेकर वो हमारे साथ है मुझे लगता है कि विदा ले जाए मैं CIHRF की सनक्षक मंडल की सदस्या डक्टर मंजू दुबे और डक्टर दुर्वास समीर अवस्ती और मुझे लगता है शार कूरन साहिगल सर भी मुझूद है तो उनसे अनमती लेते हुए आज की इस वेब मीटिंग को समात खरका हूँ और विदा लेटे में बहुत बहुत अन्यवाद एक बात नसे अज़ाए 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 एक विचारी मैं बोल रहती है ज़िए बावीम का पता हुए आख अज़ाए अज़ाए उन्यों गहाँ पर श्रुआ कि नहीं चाहिए, ज़्याए एक ये पर बहुत लोग को आप शिए अच्ट रहती है कर दो कर दो कर दू है और ऑख का अट और बोह कर दो प्ल्सक्राव कर दो कर स्थाक अब दो कर दो कर दो, अधिक्र दम्यारा है? जो! आप लापने लाँ इंधे जाउंगी? जाउंगी? करणा में और बाहन करना प armpit को पाश्केंस नहीं मुद्दा को पढ़ हो अज़ के तो जटो है फुर्ट काने को चान वहा हीरेे कि रहां डुकाने को बनवा बनगे है तो जाई आख मैं अठाव में आख हो आख ठम्ट आखनें दो दुकाने का वहां रहा है तो जो दो अखने तो यहीं मिल जाएगा, कहीं मिल जाएगा पारी पर अच्छी दो पांडू लूँगा अल्यां कैसी दो जाएगा पता है हमारा स्पीकर क्यों आएगा क्योंकि मेरा वो मैं कहीं वारा आफ करने कोशिश की वहाँ आओ वहाँ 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 जुशा वहाँ याओिए वहाँ जाएगा झाल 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 झाल